तो दोस्तों कैसे हैं आप सब, आशा करता हूं अच्छे होंगे और आप सबकी पढ़ाई भी बहुत ही बढ़िया चल रही होगी। तो आज इस वीडियो में हम लोग दोस्तों भारतीय अर्थव्यवस्था POLITY के वस्तुनिष्ठ प्रश्नों का अभ्यास करेंगे, जो कि सभी परीक्षा के दृष्टिकोण से बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो दोस्तों अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा यूजफुल होने वाली है। तो वीडियो आप लोग शुरू से अंत तक जरूर देख लीजिएगा और चैनल पर नए हो, वीडियो पहली बार देख रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल दबाना ना भूलिएगा, ताकि आगे आने वाली इंपॉर्टेंट वीडियोज़ आपसे मिस ना हो। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। चलिए दोस्तों भारतीय राजव्यवस्था से पहले टॉपिक भारत का संवैधानिक इतिहास से क्वेश्चंस देखते हैं। भीमराव अंबेडकर और महात्मा गांधी के मध्य सन 1932 में हस्ताक्षरित पूना समझौता में प्रावधान था। तो प्रावधान था हरिजनों के लिए आरक्षण सहित संयुक्त निर्वाचन क्षेत्र का प्रावधान था। वह कौन सा अधिनियम था जिसने भारत में सत्ता ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी से ब्रिटिश क्राउन में स्थानांतरित की थी? तो भारत सरकार अधिनियम अठारह सौ अट्ठावन था। निम्नलिखित में से किस अधिनियम द्वारा भारत के गवर्नर जनरल को अध्यादेश जारी करने की शक्ति प्रदान की गई? तो भारतीय परिषद अधिनियम 1861 के तहत भारत के गवर्नर जनरल को अध्यादेश जारी करने की शक्ति प्रदान की गई। सूची वन को सूची टू से सुमेलित करना है दोस्तों। अगस्त घोषणा दोस्तों लॉर्ड मॉन्टेग्यू के कार्यकाल में हुई थी। अगस्त प्रस्ताव लॉर्ड लिनलिथगो के कार्यकाल में हुई थी और अगस्त संकल्प महात्मा गांधी के द्वारा पारित हुई थी। प्रत्यक्ष कार्रवाई दिवस मोहम्मद अली जिन्ना के द्वारा पारित हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, रेगुलेटिंग एक्ट पारित किया गया तो 1773 ईस्वी में रेगुलेटिंग एक्ट पारित किया गया। भारत के गवर्नर जनरल को किस एक्ट के द्वारा अपनी समिति के निर्णय को अस्वीकार करने का अधिकार मिला? तो 1786 के अमेंडमेंट एक्ट के द्वारा मिला था। महारानी विक्टोरिया को भारत की साम्राज्ञी नियुक्त किया गया था, 1876 में नियुक्त किया गया था। साम्राज्ञी विक्टोरिया ने अठारह सौ अट्ठावन की घोषणा में भारतीयों को बहुत सी चीज़ें दिए जाने का आश्वासन दिया था। निम्न आश्वासनों में से कौन सा ब्रिटिश शासन ने पूरा किया था? तो देसी रजवाड़ों की यथास्थिति बनाए रखी जाएगी, यह आश्वासन पूरा किया गया था ब्रिटिश शासन के द्वारा। मिंटो मार्ले सुधार का उद्देश्य क्या था? तो पृथक निर्वाचन प्रणाली थी। मिंटो मार्ले सुधार का उद्देश्य पृथक निर्वाचन प्रणाली थी। मार्ले मिंटो सुधार बिल किस वर्ष पारित किया गया? तो 1919 में पारित किया गया मार्ले मिंटो सुधार बिल। मुसलमानों के लिए अतिरिक्त निर्वाचक मंडल प्रारंभ में किसके द्वारा लाया गया था? तो मार्ले मिंटो सुधार 1909 के द्वारा लाया गया था। 1909 के इंडियन काउंसिल एक्ट में किस बात की व्यवस्था की गई थी? तो सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व की व्यवस्था की गई थी। मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार में प्रावधानों का सार था तो प्रांतों में दोहरा शासन था। 1946 का कैबिनेट मिशन तीन मंत्रियों से गठित था। निम्नलिखित में से इसका सदस्य नहीं था तो लॉर्ड एमरी इसका सदस्य नहीं था। कैबिनेट मिशन योजना के विषय में कौन सा सही नहीं है? तो पाकिस्तान की स्वीकृति सही नहीं है।
भारत का संविधान लागू होने तक स्वतंत्रता के पश्चात इसका शासन किसके अंतर्गत चलाया गया? तो 1935 के भारत सरकार अधिनियम के अनुसार चलाया गया। भारत भारतीयों को वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस में सार्वभौम सत्ता सौंपने की योजना निम्न में से किस नाम से जानी गई है? तो माउंट माउंटबेटन योजना के नाम से जानी गई है। कौन इसमें सम्मिलित नहीं है? तो साइमन कमीशन भारत विभाजन से सम्मिलित नहीं है। किस भारत सरकार अधिनियम के तहत पहली बार विधायिका में कुछ निर्वाचित प्रतिनिधित्व की मंजूरी दी गई थी? तो दोस्तों भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ उनतीस प्रांतों में द्वैत शासन, भारत सरकार अधिनियम 1935 प्रांतीय स्वायत्तता, मिंटो मार्ले सुधार 1909 ब्रिटिश शासन शक्ति में आया। भारत परिषद अधिनियम अठारह सौ इकसठ, अठारह सौ इकसठ का हो जाएगा दोस्तों सती प्रथा का अंत। भारत परिषद अधिनियम अठारह सौ इकसठ के तहत सती प्रथा का अंत समाप्त हुआ था। भारत सरकार अधिनियम अठारह सौ अठारह सौ अट्ठावन में सांप्रदायिक निर्वाचन गठित हुआ था। अखिल भारतीय महासंघ स्थापित करने में प्रावधान शामिल किया गया था तो भारत सरकार अधिनियम 1935 में शामिल किया गया था। निम्नलिखित में से किस अधिनियम ने केंद्र में द्वैध शासन प्रणाली को स्थापित किया? तो भारत सरकार भारत शासन अधिनियम 1919 में स्थापित किया गया था। संघीय प्रणाली का पहला प्रयास भारत सरकार अधिनियम कब किया गया था? तो 1935 के द्वारा किया गया था। भारत सरकार उन्नीस अधिनियम 1935 के द्वारा संघीय प्रणाली का पहला प्रयास किया गया था। किस अधिनियम की प्रमुख विशेषता प्रांतीय स्वायत्तता थी? तो 1935 थी। भारत सरकार अधिनियम 1935 की प्रमुख विशेषता प्रांतीय स्वायत्तता थी। भारत में सचिव का पद किसके द्वारा निर्मित किया गया था? तो भारत सरकार अधिनियम अठारह सौ अट्ठावन के द्वारा निर्मित किया गया था। किस भारत सरकार अधिनियम के तहत पहली बार विधायिका में कुछ निर्वाचित प्रतिनिधित्व की मंजूरी दी गई? तो भारत सरकार अधिनियम 1909 के तहत दी गई थी। भारत सर, भारत शासन अधिनियम 1935 द्वारा स्थापित संघ में अवशिष्ट शक्तियां किसे दी गई थीं? तो गवर्नर जनरल को दी गई थीं। किस अधिनियम को मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड किस अधिनियम को मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार के नाम से जाना जाता है? तो भारत शासन अधिनियम 1919 को जाना जाता है मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार के नाम से। चलिए दोस्तों संविधान सभा से सारे क्वेश्चंस देखते हैं। 1922 ईस्वी में निम्नलिखित में से किसके द्वारा यह उद्गार व्यक्त किया गया कि भारतीय संविधान भारतीयों की इच्छा अनुसार होगा? तो महात्मा गांधी के द्वारा यह व्यक्त किया गया था कि भारतीय संविधान भारतीयों की इच्छा अनुसार होगा। 1924 में किसके द्वारा ब्रिटिश सरकार की ब्रिटिश सरकार से यह मांग की गई कि भारतीय संविधान के निर्माण के लिए संविधान सभा का गठन किया जाए? तो मोतीलाल नेहरू के द्वारा की गई थी। संविधान सभा के विचार का औपचारिक रूप से प्रतिपादन किसके द्वारा किया गया? तो एम एन रॉय के द्वारा किया गया। संविधान सभा को किसने मूर्त रूप प्रदान किया? तो जवाहरलाल नेहरू को मूर्त रूप प्रदान किया। कांग्रेस ने किस वर्ष किसी भी किसी प्रकार के बाह्य हस्तक्षेप के बिना भारतीय जनता द्वारा संविधान के निर्माण की मांग को लेकर प्रस्ताव पारित किया था? तो 1936 में किया था।
1938 में किस व्यक्ति ने वयस्क मताधिकार के आधार पर संविधान सभा के गठन की मांग की थी? तो जवाहरलाल नेहरू ने की थी। वर्ष 1942 में किस योजना के तहत यह स्वीकार किया गया कि भारत में एक निर्वाचित संविधान सभा का गठन होगा जो युद्धोपरांत संविधान का निर्माण करेगी? तो क्रिप्स योजना के तहत यह स्वीकार किया गया कि भारत में एक निर्वाचित संविधान सभा का गठन होगा जो युद्धोपरांत संविधान का निर्माण करेगी। संविधान सभा के गठन की मांग सर्वप्रथम अठारह सौ पंचानबे में किसके द्वारा प्रस्तुत की गई? तो बाल गंगाधर के द्वारा की गई थी। भारत की संविधान सभा गठित करने का आधार क्या था? तो कैबिनेट मिशन प्लान 1946 था। भारत की संविधान सभा किसके द्वारा अनुसार गठित की गई थी? तो कैबिनेट मिशन योजना के अनुसार गठित की गई थी। सन 1936 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस द्वारा संविधान सभा के गठन की मांग कहां पर हुए अधिवेशन में रखी गई? तो फैजपुर में हुए अधिवेशन में रखी गई। कैबिनेट मिशन योजना के अनुसार संविधान सभा में कुल कितने सदस्य होने थे? तो तीन सौ नवासी सदस्य होने थे। प्रस्तावित मूल संविधान में कुल सदस्यों का विभाजन किस प्रकार होना निश्चित हुआ था? तो ब्रिटिश प्रांतों के दो सौ बानवे प्रतिनिधि, देसी रियासतों के तिरानवे प्रतिनिधि, मुख्य कमिश्नरी क्षेत्र के चार चार प्रतिनिधि, उपयुक्त सभी प्रकार से होना निश्चित हुआ था। संविधान सभा में विभिन्न प्रांतों के लिए दो सौ बानवे सदस्यों का निर्वाचन होना था। इनमें से कांग्रेस के कितने प्रतिनिधि निर्वाचित होकर आए थे? तो 208 प्रतिनिधि निर्वाचित होकर आए थे। पुनर्गठन के फलस्वरूप वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस में संविधान सभा के सदस्यों की संख्या कितनी रह गई? तो दो सौ निन्यानवे रह गई। संविधान सभा पुनर्गठित में देशी रियासतों के लिए कितने प्रतिनिधि थे? तो सत्तर प्रतिनिधि थे। याद रखिएगा, सत्तर प्रतिनिधि थे। पुनर्गठित संविधान सभा में विभिन्न प्रांतों के लिए कितने प्रतिनिधि थे? तो दो सौ उनतीस प्रतिनिधि थे। कैबिनेट मिशन योजना के अंतर्गत संविधान निर्मात्री परिषद में प्रत्येक प्रांत की आवंटित सदस्य संख्या निर्धारित करने के लिए एक प्रतिनिधि कितनी जनसंख्या के अनुपात में था? तो 10 लाख व्यक्ति के अनुपात में था। संविधान सभा के सदस्यों को निम्न में से किसने प्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित किया? तो प्रांतों के विधानसभा ने प्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित किया था। संविधान सभा में किस प्रांत का प्रतिनिधित्व सबसे अधिक था? तो संयुक्त प्रांत का प्रतिनिधित्व सबसे अधिक था। संविधान सभा में किस देशी रियासत के प्रतिनिधि ने भाग नहीं लिया था? तो हैदराबाद के देशी रियासत ने प्रतिनिधि ने भाग नहीं लिया था। भीमराव अंबेडकर का संविधान सभा में निर्वाचन हुआ था तो पश्चिम बंगाल से हुआ था। मुस्लिम लीग ने कई किस कारण संविधान सभा का बहिष्कार किया था? तो मुस्लिम लीग मुस्लिमों के लिए एक अलग संविधान सभा चाहता था। संविधान सभा का चुनाव निम्न में से किस आधार पर हुआ? तो वर्गीय मताधिकार पर हुआ था। संविधान सभा के सदस्य प्रतिनिधि प्रतिनिधि थे तो जनता द्वारा अप्रत्यक्ष निर्वाचित प्रतिनिधि थे। भारतीय कांग्रेस निर्मात्री सॉरी भारतीय संविधान निर्मात्री सभा प्रांतीय विधानसभाओं द्वारा परोक्ष रूप से अनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली द्वारा चुनी गई थी। भारतीय संविधान को किसने बनाया था? तो संविधान सभा ने बनाया था। संविधान सभा के लिए चुनाव कब संपन्न हुए? तो उन्नीस सौ छियालीस में संपन्न हुए।
भारतीय संविधान सभा की स्थापना कब हुई? तो 9 दिसंबर 1946 को हुई। संविधान सभा का प्रथम अधिवेशन कहाँ हुआ था? तो दिल्ली में हुआ था। संविधान सभा के उद्घाटन अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की? सच्चिदानंद सिन्हा ने की थी। संविधान सभा का पहला सत्र हुआ था तो 9 दिसंबर 1946 को पहला सत्र हुआ था। संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष कौन थे? तो सच्चिदानंद सिन्हा थे। संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष कौन थे? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। 11 दिसंबर 1946 को किसे संविधान सभा का स्थायी अध्यक्ष चुना गया था? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को चुना गया था। संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार कौन थे? तो वेनेगल नरसिंह राव थे। संविधान सभा के चुने हुए स्थायी अध्यक्ष कौन थे? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। निम्नलिखित में से कौन संविधान सभा का सदस्य नहीं था? तो एच एच बेग संविधान सभा का सदस्य नहीं था। संविधान के विभिन्न पहलुओं के अध्ययन हेतु संविधान सभा ने कितनी समितियां नियुक्त की थीं? तो तेरह समितियां नियुक्त की थीं। संविधान सभा के प्रारूप समिति की नियुक्ति कब की गई? तो उनतीस अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को की गई। भारतीय संविधान सभा की प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे। संविधान सभा के प्रारूप समिति के सदस्यों की संख्या सात थी। निम्नलिखित में से कौन भारतीय संविधान की प्रारूपण समिति के सदस्य नहीं थे? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद नहीं थे। निम्नलिखित में से कौन प्रारूप समिति का सदस्य नहीं था? तो जवाहरलाल नेहरू नहीं थे। संविधान की प्रारूप समिति के समक्ष प्रस्तावना का प्रस्ताव किसने रखा था? जवाहरलाल नेहरू ने रखा था। संविधान सभा में सभी निर्णय किस आधार पर लिए गए थे? तो सहमति और समायोजना समायोजना के आधार पर लिए गए थे। संविधान सभा में उद्देश्य प्रस्ताव किसने प्रस्तुत किया था? जवाहरलाल नेहरू ने प्रस्तुत किया था। भारतीय संविधान सभा की संघीय समिति शक्ति समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो पंडित जवाहरलाल नेहरू थे। भारतीय संविधान को अपनाया गया तो संविधान सभा के द्वारा अपनाया गया था। भारत को एक संविधान देने का प्रस्ताव संविधान सभा द्वारा पारित किया गया था। जनवरी बाईस दो उन्नीस सौ सैंतालीस को पारित किया गया था। संविधान निर्मात्री सभा में राष्ट्रध्वज संबंधी तदर्थ समिति के अध्यक्ष थे तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। राष्ट्रीय झंडे की अभिकल्पना को भारत की संविधान सभा में ग्रहण किया गया तो जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस में किया गया था। भारतीय संविधान सभा ने भारतीय राष्ट्रीय ध्वज के रूपरेखा को अंगीकार किया, बाईस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को अंगीकार किया। संविधान सभा ने संविधान को अंतिम रूप से किस दिन पारित किया? तो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को पारित किया। संविधान सभा अंतिम रूप से किस दिन आखिरी बार मिली? तो चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को आखिरी बार मिली थी। संविधान सभा के कितने उपस्थित सदस्यों ने संविधान पर हस्ताक्षर किए? तो दो सौ चौरासी सदस्यों ने संविधान पर हस्ताक्षर किए थे संविधान सभा के। संविधान सभा द्वारा अंतिम रूप से पारित संविधान में कुल कितने अनुच्छेद और अनुसूचियां थीं? तो तीन सौ पंचानबे अनुच्छेद और आठ अनुसूचियां थीं। संपूर्ण भारतीय संविधान के निर्माण में संविधान सभा को कितना समय लगा? तो दो वर्ष ग्यारह महीने और अठारह दिन का समय लगा था। किस दिन से संविधान सभा का अंतरकालीन संसद के रूप में आविर्भाव हुआ था? तो छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास में हुआ था। जिस संविधान सभा द्वारा भारत के संविधान का अधिनियम किया गया था उसके सदस्य कौन थे? तो विभिन्न प्रांतों की विधानसभाओं द्वारा नामित सदस्य थे। भारत के सब लिए संविधान सभा की रचना हेतु संविधान सभा का विचार निम्नलिखित में से सर्वप्रथम किसने प्रस्तुत किया था? तो स्वराज पार्टी उन्नीस सौ चौबीस ने प्रस्तुत किया था।
भारतीय संविधान सभा के प्रथम दिन के अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? तो डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा ने की थी। निम्नलिखित कथनों में से कौन सा संविधान सभा के गठन के बारे में सही है? पहला कथन दिया है कि संविधान सभा के सदस्यों का चयन 1946 के प्रांतीय चुनाव के आधार पर किया गया। दूसरा दिया है कि देसी रियासतों, देसी राज्यों के प्रतिनिधियों को संविधान सभा में सम्मिलित नहीं किया गया। तीसरा दिया है कि संविधान सभा के भीतर विचार विमर्श जनता द्वारा व्यक्त की गई रायों से प्रभावित नहीं होता था। चौथा दिया है सामूहिक सहभागिता का भाव उत्पन्न करने के लिए जनता से सुझाव मांगे गए थे। तो दोस्तों पहला सही है और चौथा सही है, बाकी दूसरा और तीसरा गलत है। निम्नलिखित कथनों में से कौन सा एक सही है? तो पहला ही सही है। वर्ष 1946 में प्रांतीय सभाओं द्वारा भारत की संविधान सभा चुनी गई थी। भारत के संविधान का निर्माता किसे माना जाता है? तो भीमराव अंबेडकर को माना जाता है। संविधान पांडुलेखन समिति का निम्नलिखित में से कौन सदस्य नहीं था? तो जवाहरलाल नेहरू सदस्य नहीं थे। भारत का संविधान लागू हुआ था तो 26 जनवरी 1950 को लागू हुआ था। संविधान को 26 जनवरी के दिन लागू करने का निर्णय किस इसलिए किया गया था क्योंकि कांग्रेस ने इस तिथि को 1930 में स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाया था। भारतीय संविधान सभा में महिला सदस्यों की कुल संख्या कितनी थी? तो कुल 15 संख्या थी। इनमें से किसने संविधान सभा में यह कहा था कि 26 जनवरी 1950 को भारत अंतर्विरोधियों के जीवन काल में प्रविष्ट हो रहा है? तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने यह कहा था। चलिए दोस्तों संविधान की प्रस्तावना से क्वेश्चंस देखते हैं। भारतीय संविधान के किस भाग को उसकी आत्मा की आख्या दी गई है? तो प्रस्तावना को उसकी आत्मा की आख्या दी गई है। संविधान निर्माताओं ने किस आ, किस पर विशेष ध्यान दिया? तो प्रस्तावना पर विशेष ध्यान दिया है। भारत में जनप्रिय संप्रभुता है क्योंकि भारत के संविधान की प्रस्तावना शुरू होती है इन शब्दों से, हम भारत के लोग से शुरू होती है। भारत को गणतंत्र क्यों कहा जाता है? तो भारत को गणतंत्र कहा जाता है यहाँ राज्य का प्रमुख निर्धारित अवधि के लिए निर्वाचित होता है। भारत है एक धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र है। भारत धर्मनिरपेक्ष का अर्थ है तो राज्य सरकार द्वारा किसी धर्म को स्वीकार नहीं करना। भारत एक धर्मनिरपेक्ष राज्य है, इसका मतलब है कि भारतीय भारतीय राज्य किसी निश्चित धर्म का समर्थन नहीं करता है। गणतंत्र होता है जहां राज्य राज्य जहां पर अध्यक्ष वंशानुगत रूप से ना हो। निम्नलिखित में से वे दो शब्द कौन से हैं जिनका समावेशन बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा संविधान की उद्देशिका में किया गया था? तो समाजवादी और धर्मनिरपेक्ष वह दो शब्द हैं। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में भारत को किस रूप में घोषित किया गया है? तो एक प्रभुत्व संपन्न समाजवादी धर्मनिरपेक्ष प्रजातांत्रिक गणराज्य के रूप में घोषित किया गया है। भारत एक गणतंत्र है, इसका अर्थ है भारत में वंशानुगत शासक नहीं है। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द भारत के संविधान की उद्देशिका में नहीं है? तो लोक कल्याण भारत की उद्देशिका में नहीं है। कल्याणकारी राज्य का उद्देश्य है कमजोर वर्गों के कल्याण का प्रबंध करना। भारत को गणराज्य मुख्य रूप से माना जाता है क्योंकि राजाध्यक्ष का चुनाव होता है। भारतीय संविधान की प्रस्तावना के सिलसिले में निम्नलिखित में से कौन क्रम सही है? तो सार्वभौम, सत्ता संपन्न, समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष, जनवादी गणतंत्र आदि क्रम सही हैं।
संविधान की प्रस्तावना में प्रयुक्त शब्द सेक्युलर का अर्थ है तो सभी नागरिकों को धर्म एवं उपासना की स्वतंत्रता अर्थ है। धर्मनिरपेक्ष शब्द भारत के संविधान की प्रस्तावना में जोड़ा गया था। इसके विषय में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है? तो पहला और तीसरा सही है। यह वर्ष 1976 में जोड़ा गया था और यह बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा जोड़ा गया था। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में लिखित हम भारत के लोग, we the people of India से क्या अर्थ है? तो संविधान का निर्माण भारत की जनता द्वारा हुआ है। समाजवाद का अर्थ है तो सामाजिक न्याय है समाजवाद का अर्थ। बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा प्रस्तावना में निम्नलिखित में से कौन सा शब्द जोड़ा गया? तो समाजवाद का शब्द जोड़ा गया। भारतीय संविधान की आत्मा किसे कहा जाता है? तो प्रस्तावना को भारतीय भारतीय संविधान की आत्मा कहा जाता है। भारत में लौकिक सार्वभौमिकता है क्योंकि संविधान की प्रस्तावना प्रारंभ होती है हम भारत के लोग शब्दों से प्रारंभ होती है। भारतीय संविधान की प्रस्तावना पर किस क्रांति का प्रभाव नहीं झलकता है? तो चीनी चीन की क्रांति का प्रभाव नहीं झलकता है। मूल भारतीय संविधान के अनुसार भारत एक प्रभुत्व संपन्न लोकतंत्रात्मक गणराज्य है। संविधान के अंतर्गत भारतीय लोकतंत्र के आदर्शों को हम कहाँ देख सकते हैं? तो प्रस्तावना में देख सकते हैं। बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1976 द्वारा प्रस्तावना में किस शब्द को नहीं जोड़ा गया? तो गुट निरपेक्ष शब्द को नहीं जोड़ा गया। भारतीय संविधान की प्रस्तावना के बारे में कौन सा कथन सही है? तो उक्त शब्द 1976 में संशोधन द्वारा जोड़े गए थे। भारतीय संविधान ने किस प्रकार के लोकतंत्र को अपनाया? तो लोकतंत्र लोकतांत्रिक गणतंत्र को अपनाया। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में वर्णित लोकतंत्र को किस रूप से स्वीकारा गया था? तो राजनीतिक राजतंत्र, आर्थिक लोकतंत्र, सामाजिक राजतंत्र के रूप में स्वीकारा गया था। उपयुक्त तो सभी राइट आंसर हो जाएगा। भारतीय संविधान की प्रस्तावना के अनुसार भारत के शासन की सर्वोच्च सत्ता किसमें निहित है? तो जनता में निहित है। भारत की संप्रभुता, एकता और अखंडता को अक्षुण्ण बनाए रखने की तथा उसकी रक्षा करने का प्रावधान किया गया तो प्रस्तावना में किया गया। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में जिन आदर्शों एवं उद्देश्यों की रूपरेखा दी गई उनकी आगे व्याख्या की गई है तो मूल अधिकार राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों एवं मूल कर्तव्यों में की गई है। संविधान सभा में प्रस्तुत उद्देश्य प्रस्ताव में अभिव्यक्ति विचार को भारतीय संविधान के किस भाग में पूर्णतः शामिल किया गया है? तो प्रस्तावना में पूर्णतः शामिल किया गया है। भारतीय संविधान की प्रस्तावना से क्या स्पष्ट नहीं होता? तो संविधान को लागू करने की तिथि स्पष्ट नहीं होती है। निम्नलिखित में से किन उद्देश्यों को भारतीय संविधान उद्घोषित नहीं करता है? तो अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा की अभिवृद्धि उद्घोषित नहीं करता है। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में देश का कौन सा नाम उल्लिखित है? तो भारत और इंडिया उल्लिखित है। भारतीय संविधान किसके द्वारा स्वीकृत है? तो भारत की जनता के द्वारा स्वीकृत है।
भारत की संप्रभुता किसमें निहित है? तो भारत की जनता में निहित है। भारतीय संविधान को संविधान सभा द्वारा अंगीकार किया गया 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को अंगीकार किया गया। भारत का संविधान पूर्ण रूप से तैयार हुआ 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को पूर्ण रूप से तैयार हुआ था। भारतीय संविधान कब अंगीकार किया गया? 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को अंगीकार किया गया। निम्नलिखित में से किस तिथि को भारतीय संविधान द्वारा लागू किया गया था? 26 जनवरी 1950 को लागू किया गया था। किस वर्ष भारत एक प्रभुत्व संपन्न प्रजातांत्रिक गणराज्य बना है? तो 1950 में बना है। संविधान के उद्देशिका का संशोधन कितनी बार किया गया? तो एक बार किया गया। भारत के संविधान की प्रस्तावना में प्रथम संशोधन कब किया गया? तो 1976 में किया गया था। निम्नलिखित अवतरण में हम भारत के लोग भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी पंथ निरपेक्ष लोकतांत्रिक गणराज्य बनाने के लिए तथा उसके समस्त नागरिकों को सामाजिक, आर्थिक और राजनैतिक न्याय, विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता, प्रतिष्ठा और अवसर की समता प्राप्त कराने के लिए तथा उन सब में व्यक्ति की गरिमा और राष्ट्र की एकता और अखंडता सुनिश्चित करने वाली बंधुता बढ़ने के लिए दृढ़ संकल्प होकर अपनी इस संविधान सभा में आज 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास एतद द्वारा इस संविधान को अंगीकृत अधिनियम और आत्मार्पित करते हैं। संविधान की प्रस्तावना सभी भारतीय नागरिकों को निम्न में से कौन सा एक उपलब्ध कराने के लिए वायदा नहीं करती? तो पूजा की समता, समानता उपलब्ध कराने के लिए वायदा नहीं करती। 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को अंगीकृत भारतीय संविधान की प्रस्तावना में शब्द सम्मिलित नहीं थे। तो समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और अखंडता शब्द सम्मिलित नहीं थे। संविधान की उद्देशिका के संबंध में निम्न कथनों पर विचार करिए और दिए गए कूट की सहायता से बताइए कि इनमें से कौन सा सही है। तो इसमें सही है पंडित नेहरू द्वारा प्रस्तुत ऑब्जेक्टिव प्रस्ताव अंततोगत्वा उद्देशिका बना था और इसकी प्रकृति इसकी प्रकृति न्याय योग्य नहीं है और संविधान के विशिष्ट प्रावधानों को यह रद्द नहीं कर सकता। भारतीय संविधान की उद्देशिका में परिवर्तन की संशोधन अधिनियम में किए गए तो बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर में किए गए। प्रस्तावना का वह प्रावधान जो सभी वयस्क नागरिकों को मतदान का अधिकार का प्रदान करता है कहलाता है तो प्रजातंत्र कहलाता है। भारत के संविधान की प्रस्तावना में समाजवादी और धर्मनिरपेक्ष शब्दों को किस संशोधन द्वारा जोड़ा गया? तो बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा जोड़ा गया। भारतीय संविधान लागू हुआ था तो 26 जनवरी 1950 को लागू हुआ था। भारतीय संविधान के किस भाग में स्पष्ट रूप से घोषणा की गई है कि भारत एक धर्मनिरपेक्ष राज्य है? तो संविधान की प्रस्तावना में यह घोषणा की गई है। भारत के संविधान की प्रस्तावना में कितने प्रकार का न्याय, स्वतंत्रता, समानता एवं भ्रातृत्व का सही क्रम में उल्लेख किया गया? तो यह किया गया था तीन, पाँच, दो और एक में किया गया था।
भारतीय संविधान का प्राधिकार प्राधिकार स्रोत कौन है? तो भारत के लोग हैं। संविधान की प्रस्तावना का विधिक स्वरूप क्या है? तो यह लागू नहीं किया जा सकता है। संविधान की विशेषताएं से चलिए दोस्तों क्वेश्चंस देखते हैं। विश्व का सबसे बड़ा लिखित एवं सर्वाधिक व्यापक संविधान किस देश का है? तो भारत का है। भारतीय संविधान कैसा है? तो भारतीय संविधान दोस्तों अंशतः कठोर और अंशतः लचीला है। भारत का संविधान किस प्रकार का है? भारत का संविधान नम्न और अनम्न प्रकार का है। भारत के संविधान में भारत को माना गया है तो भारत को माना गया है दोस्तों राज्यों का एक यूनियन माना गया है। भारत एक धर्मनिरपेक्ष देश है, इसका तात्पर्य है कि उसका राज्य स्तर पर कोई धर्म नहीं है। निम्नलिखित कथनों पर उनमें कौन सा कथन सही है? तो इसमें सही है भारत एक संसदात्मक प्रजातंत्र है। भारतीय संविधान के संबंध में कौन सा कथन सही है? तो यह दूसरे देशों के संविधान से प्रभावित है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो निम्नलिखित में से कथन सही है भारत का संविधान भारत में संसदीय पद्धति की सरकार की व्यवस्था करता है। भारतीय संविधान द्वारा स्वतंत्र न्यायपालिका की स्थापना की गई है। भारतीय संविधान भारत में विधि के शासन की व्यवस्था करता है। उपयुक्त सभी सही है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो इसका दोस्तों सही सही नहीं है। संविधान के प्रवर्तन के समय से ही संविधान में मूल कर्तव्य शामिल है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो निम्नलिखित में से कथन सही हो जाएगा दोस्तों। निम्नलिखित में से सही हो जाएगा कथन दोस्तों। भारतीय संविधान में कई विदेशी संविधानों के तत्वों का समावेश किया गया। भारतीय संविधान एकल नागरिकता का प्रावधान करता है। भारतीय संविधान वयस्क मताधिकार की व्याख्या करता है। ऑप्शन डी क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। भारत का संविधान है तो कठोर, कम लचीला, अधिक है। भारतीय संविधान का स्वरूप भारतीय संविधान का स्वरूप किस प्रकार का है? तो भारतीय संविधान का स्वरूप संरचना के में संघात्मक भावना में एकात्मक का है। भारतीय संविधान भावना में एकात्मक है क्योंकि केवल संसद को संवैधानिक संशोधन प्रक्रिया आरंभ करने का अधिकार है। कुछ स्थितियों में संसद को राज्य के लिए कानून बनाने का अधिकार है। अखिल भारतीय सेवाओं के कारण है। उपयुक्त तो सभी क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। भारतीय संविधान के संदर्भ में कहा जाता है कि यह यह वकीलों का स्वर्ग है। भारतीय संविधान पर सबसे अधिक प्रभाव किस किसका पड़ा है? तो भारत सरकार अधिनियम 1935 का सबसे अधिक प्रभाव पड़ा है भारतीय संविधान पर। निम्नलिखित में से यह किससे निर्धारित होता है कि भारत का संविधान परिसंघीय है? तो यह निर्धारित होता है केंद्र एवं राज्य के बीच शक्तियों के वितरण से। भारत में प्रजातंत्र इस तत्, इस तथ्य पर आधारित है कि यहाँ जनता से सरकारों को चुनने तथा बदलने का अधिकार प्राप्त है।
भारतीय संविधान में है? तो भारतीय भारतीय संविधान में साढ़े तीन सौ से अधिक आर्टिकल्स हैं। भारत में किस प्रकार की शासन व्यवस्था अपनाई गई है? तो भारत में अपनाई गई है ब्रिटिश संसदात्मक प्रणाली अपनाई गई है। भारतीय राजनीतिक व्यवस्था में इनमें से कौन सर्वोच्च है? तो इनमें से सर्वोच्च है संविधान सर्वोच्च है। भारतीय संविधान के वृहद होने का कारण है, तो वृहद होने का कारण है दोस्तों इसमें संघ तथा राज्य दोनों सरकारों का संविधान है। भारतीय संविधान का अभिवाहक कौन है? तो भारतीय संविधान का अभिभावक सर्वोच्च न्यायालय है। भारत में वयस्क मताधिकार की उम्र सीमा क्या है? तो 18 वर्ष है। भारतीय संघीय व्यवस्था की एक है, तो एक संविधान की सर्वोच्चता है। भारत में के संविधान में संघीय शब्द की जगह किन शब्दों का स्थान दिया, किन शब्दों को स्थान दिया गया है? तो स्थान दिया गया है राज्यों का संघ का स्थान दिया गया है। भारतीय संविधान में कितनी सूचियां हैं? तो कुल याद रखिएगा कुल दोस्तों तीन सूचियां हैं। भारत का संविधान अपना प्राधिकार किससे प्राप्त करता है? तो यह प्राप्त करता है भारत की जनता से। भारत में वैध प्रभुसत्ता किसमें निहित है? तो यह निहित है दोस्तों संविधान में। भारतीय संविधान की संरचना किस प्रकार की है? तो यह दोस्तों कुछ एकात्मक और कुछ कठोर प्रकार की है। भारत के संविधान के अधीन निम्नलिखित कथनों में से कौन से सही हैं? तो इसमें से दोस्तों सही हैं संविधान सर्वोच्च है, संघ तथा राज्य सरकारों के बीच शक्तियों का स्पष्ट विभाजन है और संविधान के संशोधनों के लिए विहित प्रक्रिया का अनुसरण करना होता है। यह कथन सत्य है। ऑप्शन डी क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। निम्नलिखित सॉरी लिखित संविधान की अवधारणा ने सर्वप्रथम कहाँ जन्म लिया? तो सर्वप्रथम जन्म लिया फ्रांस में। निम्नलिखित में से कौन सा एक भारतीय संविधान का दर्शन नहीं है? तो भारतीय संविधान का दर्शन नहीं है साम्यवादी राज। क्वेश्चन का कथन है कि भारतीय संविधान अर्ध संघात्मक है। कारण है भारतीय संविधान ना तो संघात्मक है और ना ही एकात्मक। तो दोस्तों क्वेश्चन का कथन और कारण दोनों सही है और कारण कथन की सही व्याख्या भी करता है। ऑप्शन ए राइट आंसर होगा। इनमें से कौन सा भारतीय संघीय व्यवस्था में एकात्मक तत्व है? तो दोस्तों इसमें एकात्मक तत्व है राज्यपालों की नियुक्ति, राज्य राज्यसभा में आसमान असमान प्रतिनिधित्व और अखिल भारतीय सेवाएं इसमें एकात्मक तत्व हैं। तो ऑप्शन बी क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। भारत में राजनीतिक व्यवस्था के मूलभूत लक्षण हैं। तो भारत में राजनीतिक व्यवस्था के मूलभूत लक्षण है दोस्तों, यह एक लोकतांत्रिक गणतंत्र है, इसमें संसदात्मक रूप की सरकार है, यह सर्वोच्च सत्ता भारत की जनता में निहित है। तो ऑप्शन बी क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता भारतीय संघ और अमेरिकी संघ दोनों में साझी है? तो दोनों दोनों में साझी है दोस्तों संविधान की व्याख्या के लिए संघीय उच्चतम न्यायालय। निम्नलिखित में से कौन भारतीय राजव्यवस्था में सर्वोच्च है? तो भारतीय राजव्यवस्था में संविधान सर्वोच्च है। भारतीय संविधान का आप किस प्रकार वर्णन करेंगे? तो वर्णन करेंगे दोस्तों विश्व के सबसे विस्तृत संविधानों में से एक के एक में। भारत का संविधान मान्यता प्रदान करता है, तो भारत का संविधान मान्यता प्राप्त करता है धार्मिक एवं भाषाई अल्पसंख्यकों को। किसने कहा कि भारत एक अर्ध संघात्मक राज्य है? तो केसी वियर ने कहा था भारत एक अर्ध संघात्मक राज्य है। चलिए दोस्तों संविधान के स्रोत से क्वेश्चंस देखते हैं। भारतीय संविधान की कौन सी विशेष व्यवस्था इंग्लैंड से ली गई है? तो इंग्लैंड से ली गई है दोस्तों, संसदीय प्रणाली इंग्लैंड से ली गई है। भारतीय संविधान का कौन सा लक्षण आयरिश संविधान से अनुप्रेरित है? तो नीति निर्देशक सिद्धांत आयरिश संविधान से अनुप्रेरित है। भारतीय संविधान का सबसे बड़ा एकाकी स्रोत है, तो सबसे बड़ा एकाकी स्रोत गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 है। भारत की संघीय व्यवस्था किस देश की संघीय व्यवस्था से अधिक समानता रखती है? तो यह समानता रखती है कनाडा की अधिक, कनाडा की संघीय व्यवस्था से अधिक समानता रखती है। भारतीय संविधान में समवर्ती सूची की अवधारणा ली है, तो समवर्ती सूची की अवधारणा ऑस्ट्रेलिया से ली है। भारतीय संविधान के अंतर्गत संघ और राज्यों के बीच शक्तियों का विभाजन किसकी प्रेरणा पर आधारित है? तो यह आधारित है कनाडा के प्रेरणा पर। भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्य का विचार लिया गया है, तो यह विचार लिया गया है रूस के संविधान से। भारतीय संविधान में शामिल नीति निर्देशक सिद्धांत किसके संविधान से प्रेरित हैं? तो यह प्रेरित है दोस्तों आयरलैंड के संविधान से। भारतीय संविधान में मौलिक अधिकारों का उल्लेख करते हुए निम्नलिखित में से किस देश का अनुसरण किया गया है? यह अनुसरण किया गया है अमेरिका से। भारत में आ, सरकार की संसदीय प्रणाली कहाँ से ग्रहण की गई? संसदीय प्रणाली ग्रहण की गई है दोस्तों ब्रिटिश संविधान से। भारत के संविधान निर्माताओं ने न्यायिक पुनरावलोकन के विचार को कहाँ से ग्रहण किया? तो ग्रहण किया था अमेरिका से ग्रहण किया था। कानून के समान संरक्षण वाक्य कहाँ से लिया गया? तो अमेरिका से लिया गया है। संविधान भारतीय संविधान में आपात संबंधी उपबंध भारत शासन अधिनियम 1935 और कहाँ के संविधान से लिया गया है? तो जर्मनी के वीमन संविधान से, वीमर संविधान से लिया गया है। भारतीय संविधान के में राजनीति के निदेशक सिद्धांतों की संकल्पना कहाँ से अंगीकार की गई है? तो अंगीकार की गई है दोस्तों आयरलैंड व स्पेन से की गई है। राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा के सदस्यों के नामांकन का नियम किस देश के संविधान से लिया गया था? तो यह लिया गया था दोस्तों आयरलैंड के संविधान से। संविधान के संरक्षक के रूप में सर्वोच्च न्यायालय का अधिकार विश्व के किस संविधान से लिया गया था? तो यह लिया गया है अमेरिका के संविधान से। भारतीय संविधान में उल्लिखित स्वतंत्रता, समानता और बंधुता की संकल्पना किससे प्रेरित है? तो फ्रांस के संविधान से प्रेरित है।
भारत में कलेक्टर का पद औपनिवेशिक शासन ने उधार उधार लिया था, तो यह उधार लिया था इंग्लैंड से उधार लिया था। विधि के समक्ष समता लिया गया, विधि के समक्ष समता इंग्लैंड के संविधान से लिया गया। सर्वसत्ता संपन्न संसद की अवधारणा किस देश की देन है? तो यह देन है दोस्तों इंग्लैंड की। भारतीय संविधान में अवशिष्ट शक्तियों का विचार विचार कनाडा के संविधान से लिया गया है, कनाडा के संविधान से लिया गया है। भारतीय संविधान द्वारा प्रदत्त मौलिक अधिकारों के स्थगन संबंधी कार्यपालिका के अधिकारों को किस देश के संविधान से लिया गया? तो जर्मनी के संविधान से लिया गया। संविधान रा, संयुक्त राज्य अमेरिका के संवैधानिक आदर्शों पर भारतीय संविधान में कौन कौन सी व्यवस्था शामिल की गई है? तो शामिल की गई है संघीय शासन व्यवस्था, मौलिक अधिकार, स्वतंत्र एवं निष्पक्ष सर्वोच्च न्याय न्यायालय और न्यायिक पुनरावलोकन ली गई है। तो उपयुक्त सभी क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हो जाएगा। भारतीय संविधान के निर्माण में सर्वाधिक गंभीर प्रभाव निम्नलिखित में से किसने छोड़ा है? तो यह छोड़ा है दोस्तों भारत सरकार अधिनियम 1935 ने। भारतीय संविधान के संघवाद किस देश से लिया गया है? तो यह लिया गया है दोस्तों कनाडा से। सर्वोच्च न्यायालय की व्यवस्था भारतीय संविधान में किस देश से लिया गया है? तो यह लिया गया दोस्तों यूएसए से, याद रखिएगा संयुक्त राज्य अमेरिका से लिया गया है। संघात्मक शासन व्यवस्था को सर्वप्रथम किस देश ने अपनाया? तो अपनाया था दोस्तों कनाडा ने अपनाया था। भारत की संसदीय प्रणाली प्रभावित है, संसदीय प्रणाली दोस्तों प्रभावित है इंग्लैंड से। भारत के संविधान की प्रस्तावना में प्रतिष्ठापित स्वतंत्रता, समानता और भाईचारे के आदर्शों की प्रेरणा कहाँ से मिली थी? तो यह दोस्तों मिली थी फ्रांस की क्रांति से मिली थी। भारतीय संविधान की संशोधन प्रक्रिया किस देश के संविधान से प्रभावित है? तो यह प्रभावित है दक्षिण अफ्रीका से। किस देश के संविधान से भारत की संघीय व्यवस्था प्रभावित नहीं है? प्रभावित नहीं है दोस्तों दक्षिण अफ्रीका से प्रभावित नहीं है। सूची वन को सूची टू से सुमेलित करना है। सूची वन में संवैधानिक प्रावधान और सूची टू में स्रोत है। मौलिक अधिकार का स्रोत दोस्तों अमेरिका अधिकार पात्र से है और रा, राज्य की नीति निदेशक तत्व आयरिश संविधान से, मंत्रिमंडलीय सरकार ब्रिटिश ब्रिटिश संविधान से और केंद्र राज्य संबंध कनाडा के संविधान से है प्रेरित। निम्नलिखित में से कौन सा लक्षण भारतीय परिसंघ और अमेरिकी परिसंघ में समान रूप से पाया जाता है? तो यह पाया जाता है दोस्तों संविधान के निर्वाचन के लिए परिसंघीय उच्चतम न्यायालय। संसदीय शासन प्रणाली सर्वप्रथम किस देश में विकसित हुई थी? तो विकसित हुई थी ब्रिटेन में। निम्नलिखित में से वह संवैधानिक दस्तावेज कौन सा है जिसका भारतीय संविधान तैयार करने में गहरा प्रभाव पड़ा था? तो वह भारत सरकार अधिनियम 1935 है। भारतीय संविधान में मूलभूत अधिकार किस संविधान से लिए गए थे? तो लिए गए थे दोस्तों संयुक्त राज्य अमेरिका से।
भारत के राष्ट्रपति की आपातकालीन शक्तियां निम्नलिखित में से किस देश की देन है? तो यह देन है दोस्तों जर्मनी के वीमर संविधान की। भारत के संविधान के निर्माताओं ने मौलिक अधिकारों की अवधारणा को उधार लिया था, उधार या उधार लिया था दोस्तों यूएसए के संविधान से लिया था। संविधान निर्माताओं ने कौन सा लक्षण अमेरिका के संविधान से ग्रहण किया? तो अमेरिका के संविधान से न्यायिक समीक्षा, मौलिक अधिकार, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को पद से हटाने की विधि, तीनों याद रखिएगा, तीनों लक्षण अमेरिका के संविधान से ग्रहण किए थे। हमारे संविधान में मूल अधिकार किस संविधान से प्रेरित है? तो अमेरिका के संविधान से प्रेरित है। निम्नलिखित में से कौन सी एक वह मूल आधि आधारिका है जिससे भारतीय संविधान विकसित हुआ है? तो वह है भारत सरकार अधिनियम 1935। चलिए दोस्तों संविधान के भाग से क्वेश्चंस देखते हैं। भारतीय संविधान कितने अध्याय में विभाजित किया गया? तो यह विभाजित किया गया था दोस्तों बाईस बाईस भाग में। संविधान के किस भाग में संविधान संशोधन की प्रक्रिया का उल्लेख है? तो उल्लेख है दोस्तों भाग बीस में। संविधान के कौन से भाग में पंचायती राज से संबंधित प्रावधान सम्मिलित किए गए हैं? सम्मिलित किए गए हैं भाग नौ में। संविधान के किस भाग में अस्थायी संक्रमणकालीन और विशेष उपबंधों के प्रावधान हैं? तो विशेष उपबंधों के प्रावधान है दोस्तों भाग 21 में। हमारे संविधान के किस भाग में तीन सोपानों में पंचायतें बनाने की परिकल्पना की गई है? तो यह परिकल्पना की गई है भाग नौ में। निम्नलिखित में से संविधान का कौन सा भाग नगर पालिकाओं से संबंधित है? तो नगर पालिकाओं से भाग नौ ए संबंधित है। संविधान के किस भाग में नीति निर्देशक तत्वों का उल्लेख किया गया है? उल्लेख किया गया है भाग चार में। संविधान के भाग एक में निम्न में से किसका वर्णन है? तो भाग एक में दोस्तों वर्णन है संघ और उसके राज्य क्षेत्र में। भारतीय संविधान के निम्नलिखित में से किस अध्याय में जनता को गारंटी मूल अधिकार दिए गए हैं? तो यह दिए गए हैं भाग तीन में। भारतीय नागरिकों के मूल कर्तव्यों का विवरण संविधान के किस भाग में दिया गया है? तो ये दिया गया है भाग चार का में। भारत के संविधान का भाग आठ किससे संबंधित है? भाग आठ का संबंधित है केंद्र शासित प्रदेशों से। संघीय कार्यपालिका की व्याख्या संविधान के किस भाग में की गई है? तो भाई आप की गई है भाग पाँच में। संविधान के किस भाग में नागरिकता का उल्लेख है? नागरिकता का उल्लेख है दोस्तों भाग दो में नागरिकता का उल्लेख है। सूची वन को सूची टू से सुमेलित करना है। भारतीय संविधान भाग नौ, भारतीय संविधान भाग नौ में दोस्तों पंचायत व्यवस्था दी गई है। भारतीय संविधान भाग आठ में संघ क्षेत्र, भारतीय संविधान भाग चार ए में भाग चार ए में दिया गया है मूल कर्तव्य। भारतीय संविधान भाग नौ ए में नगर पालिका दी गई है। ऑप्शन ए क्वेश्चन का राइट आंसर होगा।
चलिए दोस्तों, संविधान की अनुसूचियों से क्वेश्चंस देखते हैं। वर्तमान में भारतीय संविधान में कुल कितनी अनुसूचियां हैं? तो कुल बारह अनुसूचियां हैं। संविधान सभा की प्रारूप समिति द्वारा प्रस्तुत प्रारूप संविधान में कितनी अनुसूचियां थीं? तो अनुसूचियां थीं आठ। संविधान सभा द्वारा अंतिम रूप से पारित संविधान में कुल कितनी अनुसूचियां थीं? तो कुल आठ अनुसूचियां थीं। मूल संविधान में कुल कितनी अनुसूचियां थीं? तो कुल आठ अनुसूचियां थीं। किस संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा भारतीय संविधान में नौवीं अनुसूची जोड़ी गई थी? तो यह जोड़ी गई थी दोस्तों पहले संविधान संशोधन में। बावनवें संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा उन्नीस सौ पचासी ईस्वी में कौन सी अनुसूची को भारतीय संविधान में शामिल किया गया था? शामिल किया गया था दसवीं अनुसूची में, दसवीं अनुसूची को शामिल किया गया था। तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा भारतीय संविधान में कौन सी अनुसूची जोड़ी गई थी? तो जोड़ी गई थी ग्यारहवीं अनुसूची तिहत्तरवें संविधान संशोधन में। चौहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा भारतीय संविधान में कौन सी अनुसूची जोड़ी गई है? तो जोड़ी गई है बारहवीं अनुसूची। याद रखिएगा, बारहवीं अनुसूची जोड़ी गई है। संविधान की द्वितीय अनुसूची का संबंध किससे है? द्वितीय अनुसूची का संबंध है महत्वपूर्ण पदाधिकारियों के वेतन से। भारत संघ में शामिल राज्यों और संघ शासित क्षेत्रों का उल्लेख भारतीय संविधान की किस अनुसूची में है? तो यह है दोस्तों प्रथम अनुसूची में। राष्ट्रपति राज्यों के राज्यपालों, सर्वोच्च न्यायालय तथा उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों, संसद तथा राज्य विधानमंडलों के अधिकारियों, भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक आदि के वेतन के संबंध में प्रावधान संविधान की किस अनुसूची में अनुसूची में किया गया है? तो यह किया गया है द्वितीय अनुसूची में। भारतीय संविधान की तीसरी अनुसूची का संबंध है तो यह संबंध है शपथ तथा प्रतिज्ञान से संबंध है। संविधान की किस अनुसूची में प्रत्येक राज्यों तथा संघ राज्य क्षेत्रों के लिए राज्यसभा में स्थानों के आवंटन की सूची है? तो यह है दोस्तों चौथी अनुसूची में। निम्नलिखित में से भारत के संविधान के किस एक अनुच्छेद या अनुसूची का संबंध स्वशासी जिला परिषदों से है? तो यह दोस्तों है छठी अनुसूची में। भारतीय संविधान में बाईस भाषाओं भाषाओं का राजभाषा का दर्जा प्रदान किया गया है। इन राजभाषाओं का उल्लेख किस अनुसूची में है? तो यह है आठवीं अनुसूची में। भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची का संबंध है, आठवीं अनुसूची का संबंध भाषाओं के साथ है। किसी अधिनियम को संविधान की किस अनुसूचित में अनुसूची में शामिल कर, करने पर उसकी वैधता को किसी न्यायालय में चुनौती नहीं दी जा सकती है? तो नौवीं अनुसूची में शामिल नौवीं अनुसूची को सम्मिलित करने पर उसकी वैधता को किसी न्यायालय में चुनौती नहीं दी जा सकती है। किस राज्य के आरक्षण विधेयक को नौवीं अनुसूची में सम्मिलित किया गया है? तो यह सम्मिलित किया गया है तमिलनाडु राज्य के आरक्षण विधेयक को। हाल में आंध्र प्रदेश से अलग कर एक नए राज्य तेलंगाना का गठन हुआ है। इससे भारतीय संविधान के किस अनुसूची में किस सूची में परिवर्तन होता है? तो यह परिवर्तन होता है अनुसूची एक में। दल बदल के आधार पर निर्वाचित सदस्यों की अयोग्यता संबंधी विवरण संविधान की किस अनुसूची में दिया गया है? तो दिया गया है दोस्तों दसवीं अनुसूची में। भारतीय संविधान की दसवीं अनुसूची किससे संबंधित है? तो दल बदल कानून से संबंधित है।
संविधान की छठी अनुसूची इनमें से किस राज्य में लागू नहीं होती है? तो यह लागू नहीं होती है मणिपुर में। सूची वन को सूची टू से सम्मिलित करना है। सूची वन में अनुसूचियां हैं और सूची टू में संबंधित विषय है। तो इसका इसका सही सही सुमिलित इसका हो जाएगा दोस्तों। अच्छा, चौथी अनुसूची, चौथी अनुसूची में है दोस्तों राज्यसभा संबंधित विषय है। और षष्ठ अनुसूची, षष्ठ अनुसूची में है दोस्तों जनजातीय क्षेत्र। अष्टम अनुसूची में है दोस्तों भाषा और नवम अनुसूची में है नई नौवीं अनुसूची में भूमि सुधार है। सूची वन में अनुसूचियां हैं और सूची टू में संबंधित विषय हैं। तो इसका सही सम्मेलन हो जाएगा दोस्तों। आठवीं अनुसूची में है राष्ट्रीय भाषाओं की राष्ट्रीय भाषाओं की सूची और नौवीं अनुसूची में है दोस्तों इस अधिनियम में सम्मिलित अधिनियम न्यायालय के अधिक न्यायालय के अधिकार क्षेत्र के बाहर है। दसवीं अनुसूची में है दल बदल विरोध कानून। ग्यारहवीं अनुसूची में पंचायत राज व्यवस्था का प्रावधान है। सूची वन में प्रशासनिक उपबंध हैं और सूची टू में प्रशासनिक अनुसूचियां हैं। तो असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम के जनजातीय क्षेत्र छठी अनुसूची के अंतर्गत हैं। अखिल भारतीय सेवाएं दोस्तों, अखिल भारतीय सेवाएं हैं सातवीं अनुसूची में। भारत का नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक है दूसरी अनुसूची में। और भारत का सॉरी अनुसूचित क्षेत्रों तथा अनुसूचित जनजातियों का नियंत्रण पांचवीं अनुसूची में दिया गया है। भारत के संविधान की अनुसूची तथा उसके विषय के निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा एक सही सुमेलित है, सही सुमेलित नहीं है? तो सही सही सुमेलित नहीं है दोस्तों। दूसरी अनुसूची शपथ या प्रतिज्ञान के प्रारूप में सही सही सुमेलित नहीं है। भारतीय संविधान की किस अनुसूची में पंचायती राज संस्थाओं का प्रावधान है? तो प्रावधान है ग्यारहवीं अनुसूची में। भारतीय संविधान की निम्न दी गई अनुसूचियों में से कौन सी सूची राज्यों के नामों की सूची तथा राज्य क्षेत्रों का ब्यौरा देती है? तो यह देती है दूसरी सूची में। सूची वन को सूची टू से सम्मिलित करना है। सूची वन में है प्रशासनिक उपबंध और सूची टू में है संबंधित उपबंध। राज्य व केंद्र शासित प्रदेश का उल्लेख प्रथम अनुसूची में है। महत्वपूर्ण पदाधिकारियों के वेतन एवं भत्ते दूसरी अनुसूची में, विभिन्न पदों के लिए पद और गोपनीयता की शपथ तीसरी अनुसूची में, राज्यसभा में राज्यों व केंद्र शासित प्रदेशों के स्थानों का आवंटन चतुर्थ या चौथी अनुसूची में। निम्नलिखित में से कौन सा एक कथन भारत के संविधान की चौथी अनुसूची का सही वर्णन करता है? तो सही वर्णन करता है इसमें राज्यसभा के स्थानों का आवंटन के से संबंधित उपबंध अंतर्विष्ट हैं। भारतीय संविधान की छठी अनुसूची के प्रावधान निम्नलिखित में से किस राज्य में लागू होते हैं? तो निम्नलिखित में से त्रिपुरा में ही लागू होते हैं। यदि भारत संघ को एक नए राज्य का सृजन करना हो तो वह संविधान की निम्नलिखित अनुसूचियों में से किस एक को अवश्य संशोधन किया जाना चाहिए? तो पहली अनुसूची को अवश्य संशोधन किया जाना चाहिए।
निम्नलिखित में से कौन सा कथन संविधान की चौथी अनुसूची को सही सही वर्णित करता है? तो चौथी अनुसूची को सही सही वर्णित करता है, यह राज्यों के परिषद में सीटों का बंटवारा करता है। सूची वन और सूची टू को सुमिलित करना है। सूची वन में प्रशासनिक उपबंध और सूची टू में संबंधित अनुसूची दी गई है। केंद्र केंद्र व राज्यों के मध्य विधायी शक्तियों का वितरण, विधायी शक, विधायी शक्तियों का वितरण सातवीं अनुसूची में है। भाषाओं का उल्लेख आठवीं अनुसूची में। सुधार एवं अधिग्रहण असंबंधी अधिनियम नौवीं अनुसूची में। दल बदल निरोधक निरोधक अधिनियम दसवीं अनुसूची में दिया गया है। ऑप्शन डी क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। भारत के संविधान की किस अनुसूची में विभिन्न राज्यों के में अनुसूचित क्षेत्रों के प्रशासन और नियंत्रण के लिए विशेष उपबंध नहीं है? तो पांचवी अनुसूची में नहीं है। निम्नलिखित में से कौन नई जोड़ी गई अनुसूची नहीं है? तो आठवीं अनुसूची दोस्तों नई जोड़ी गई अनुसूची नहीं है। ऑप्शन ए राइट आंसर होगा। चलिए दोस्तों संविधान के अनुच्छेद से क्वेश्चंस देखते हैं। संविधान सभा द्वारा अंतिम रूप से पारित संविधान में कुल कितने अनुच्छेद तथा सूची अनुसूचियां हैं? तो यह है दोस्तों तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद और आठ अनुसूचियां। वर्तमान में भारतीय संविधान में गणना की दृष्टि से कुल कितने अनुच्छेद और अनुसूचियां हैं? तो तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद और बारह अनुसूचियां हैं। वर्तमान में भारतीय संविधान में धाराओं की कुल संख्या है, तो धाराओं की कुल संख्या है तीन सौ पंचानवे। संविधान के किस अनुच्छेद में यह अंकित है कि इंडिया अर्थात भारत राज्यों का एक संघ होगा? तो यह अनुच्छेद वन में अंकित है। भारत संविधान के अनुच्छेद एक में भारत को क्या कहा गया है? तो, तो राज्यों का संघ कहा गया है। भारतीय संविधान के किन अनुच्छेदों में नागरिकता संबंधी प्रावधान है? नागरिकता संबंधी प्रावधान अनुच्छेद पाँच से ग्यारह में है। निम्नलिखित में से किस अनुच्छेदों द्वारा किन अनुच्छेदों द्वारा भारतीय संविधान नागरिकों को मूल अधिकार निश्चितता प्रदान करता है? प्रदान करता अनुच्छेद बारह से पैंतीस तक के द्वारा। नौकरियों तथा शैक्षणिक संस्थाओं में समाज के कमजोर वर्ग के लिए आरक्षण उपलब्ध कराने के लिए केंद्र सरकार को संविधान का कौन सा अनुच्छेद अधिकार प्रदान करता है? प्रदान करता है अनुच्छेद सोलह। भारत के संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद अस्पृश्यता का उन्मूलन करता है तथा किसी भी रूप में इसके आचरण का निषेध करता है? तो अनुच्छेद सत्रह करता है। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राष्ट्रपति के पद के लिए पुनः निर्वाचन की योग्यताएं निर्धारित करता है? निर्धारित करता है अनुच्छेद सत्तावन। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत भाषण एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के अधिकार की गारंटी दी गई है? अनुच्छेद 19 के अंतर्गत दी गई है। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में प्रेस की स्वतंत्रता दी गई है? तो प्रेस की स्वतंत्रता दी गई है अनुच्छेद उन्नीस वन में। मौलिक अधिकार के अंतर्गत कौन सा अनुच्छेद बच्चों के शोषण से संबंधित है? तो बच्चों के शोषण से संबंधित है अनुच्छेद 24, याद रखिएगा अनुच्छेद 24 है। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में अल्पसंख्यकों के हितों के संरक्षण की व्यवस्था की गई है? तो यह व्यवस्था की गई है अनुच्छेद उनतीस में। कौन से अनुच्छेद के अंतर्गत भारत का सर्वोच्च न्यायालय नागरिकों के मौलिक अधिकारों की रक्षा करता है? तो रक्षा करता है अनुच्छेद बत्तीस। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेदों में राज्य के नीति निर्देशक तत्वों का उल्लेख है? तो राज्य के नीति निर्देशक तत्वों का उल्लेख अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन में है।
भारतीय संविधान के अंतर्गत कल्याणकारी राज्य की अवधारणा निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद में वर्णित है? तो वर्णित है अनुच्छेद उनतालीस में। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राज्य सरकारों को ग्राम पंचायत के गठन का निर्देश देता है? तो यह देता है दोस्तों अनुच्छेद चालीस। बयालीसवें बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा के किस अनुच्छेद में मौलिक कर्तव्यों को जोड़ा गया है? तो यह जोड़ा गया है दोस्तों अनुच्छेद इक्यावन ए में। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में मौलिक कर्तव्यों की चर्चा की गई है? तो चर्चा की गई है अनुच्छेद इक्यावन ए में। संघ की कार्यपालिका शक्ति राष्ट्रपति में निहित होगी, जिनका प्रयोग वह स्वयं या अपने अधीनस्थ अधिकारियों के द्वारा करेगा। तो यह है दोस्तों अनुच्छेद तिरपन में है। भारत के संविधान के कौन से अनुच्छेद में भारत के राष्ट्रपति के महाभियोग के प्रावधानों के बारे में उल्लेख किया गया है? तो उल्लेख किया गया है अनुच्छेद इकसठ में। संविधान के किस अनुच्छेद में उपराष्ट्रपति पद का प्रावधान किया गया है? तो अनुच्छेद तिरसठ में किया गया है। संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत मंत्रीगण सामूहिक रूप से लोकसभा के प्रति उत्तरदायी हैं? तो उत्तरदायी हैं अनुच्छेद पचहत्तर के अंतर्गत। संविधान का कौन सा अनुच्छेद मंत्रिपरिषद के गठन के बारे में आधारभूत नियम निर्धारित करता है? तो आधारभूत नियम निर्धारित करता है अनुच्छेद पचहत्तर। भारत के महान्यायवादी की नियुक्ति से संबंधित अनुच्छेद कौन सा है? तो अनुच्छेद है अनुच्छेद छिहत्तर। कौन सा अनुच्छेद संसद के दो अधिवेशनों में के बीच छः महीने के अंतराल की अनिवार्यता का उल्लेख करता है? तो यह उल्लेख करता है अनुच्छेद पिचासी। राष्ट्रपति संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत लोकसभा को भंग कर सकता है? तो लोकसभा को भंग कर सकता है अनुच्छेद पचासी के अंतर्गत। संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा संसद की संयुक्त बैठक का प्रावधान किया गया है? प्रावधान किया गया है अनुच्छेद 108 के अंतर्गत। लोकसभा एवं राज्यसभा के संयुक्त अधिवेशन के विषय में प्रावधान संविधान के किस अनुच्छेद में किया गया है? यह किया गया है अनुच्छेद 108 में। धन विधेयक भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में परिभाषित किया गया? तो धन विधेयक परिभाषित किया गया अनुच्छेद 110 में। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद भारत के संचित कोष से संबंधित है? तो अनुच्छेद एक सौ बारह उनतीस, अनुच्छेद एक सौ छियालीस तीन, अनुच्छेद एक सौ छियासी छः तीनों संचित कोष से संबंधित हैं। भारतीय संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद भारत के राष्ट्रपति द्वारा में अध्यादेश जारी करने की शक्ति प्रदान करता है? प्रदान करता है अनुच्छेद 123। संविधान के किस अनुच्छेद में सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश पर महाभियोग चलाए जाने का प्रावधान है? तो प्रावधान है अनुच्छेद 124 में। राष्ट्रपति सर्वोच्च न्यायालय से संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत परामर्श ले सकता है? तो परामर्श ले सकता है अनुच्छेद 143 के अंतर्गत। सर्वोच्च न्यायालय अपने द्वारा सुनाए गए किसी निर्णय आदेश का पुनरावलोकन कर सकता है। यह व्यवस्था संविधान के किस अनुच्छेद में उपबंधित है? तो यह व्यवस्था उपबंधित है दोस्तों अनुच्छेद एक सौ सैंतीस में।
संविधान के निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद में यह व्यवस्था की गई है कि उच्चतम न्यायालय द्वारा विनिश्चित विधि भारत के राज्य क्षेत्र के भीतर सभी न्यायालयों पर आबद्धकार होगी? तो यह आबद्धकार होगी अनुच्छेद 141 में। भारतीय संविधान में सर्वोच्च न्यायालय तथा उच्च न्यायालय को न्यायिक पुनरावलोकन की शक्ति प्रदान की गई है, जिसका आधार है तो जिसका आधार है दोस्तों अनुच्छेद बत्तीस। संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत अधीनस्थ न्यायालय या जिला न्यायालय का प्रावधान किया गया है? तो यह प्रावधान किया गया है अनुच्छेद 233 के अंतर्गत। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद संवैधानिक प्रावधानों की संघीय संसद या राज्य विधान पालिकाओं द्वारा बनाए गए नियमों कानूनों पर प्राथमिकता प्रदान करता है? तो प्राथमिकता प्रदान करता है अनुच्छेद 245। किस अनुच्छेद के तहत अवशिष्ट शक्तियां केंद्र के पास हैं? तो केंद्र के पास हैं दोस्तों अनुच्छेद दो सौ अड़तालीस, दो सौ अड़तालीस के तहत अवशिष्ट शक्तियां केंद्र के पास हैं। राज्यों द्वारा प्रार्थना करने पर भारत की संसद उन राज्यों के लिए किस अनुच्छेद के अंतर्गत कानून बना सकती है? तो बना सकती है अनुच्छेद दो सौ बावन के अंतर्गत। भारतीय संविधान के अंतर्गत निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद संसद को राज्य सूची के विषय में संबंध में विधि बनाने की शक्ति प्रदान करता है? तो यह प्रदान करता है दोस्तों अनुच्छेद दो सौ उनचास। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत राष्ट्रीय समझौतों को प्रभावी बनाने हेतु संसद राज्य सूची के विषय पर कानून बना सकती है? तो अनुच्छेद दो सौ तिरपन के अंतर्गत बना सकती है। देश सॉरी केंद्र राज्य के प्रशासनिक संबंध भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में वर्णित है? तो यह वर्णित है दोस्तों अनुच्छेद दो सौ छप्पन से दो सौ तिरसठ में। संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत केंद्र राज्य सरकार सरकारों को निर्देश निर्देश दे सकती है? तो यह निर्देश दे सकती है अनुच्छेद दो सौ छप्पन के अंतर्गत। अंतर्राष्ट्रीय अंतर्राज्यीय परिषद के गठन का प्रावधान संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत किया गया है? तो यह किया गया है अनुच्छेद दो सौ तिरसठ के अंतर्गत। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत वित्त आयोग के गठन का प्रावधान है? तो वित्त आयोग के गठन का प्रावधान अनुच्छेद दो सौ अस्सी में है। संपत्ति का अधिकार संवैधानिक अधिकार है, यह बताया गया है तो अनुच्छेद तीन सौ का में बताया गया है। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में नैसर्गिक न्याय के प्रसिद्ध सिद्धांत सुनवाई के अधिकार का समावेश किया गया है? अनुच्छेद तीन सौ ग्यारह में किया गया है। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद नई अखिल भारतीय सेवा की स्थापना का प्रावधान करता है? तो यह प्रावधान करता है अनुच्छेद तीन सौ बारह। संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा लोक सेवाओं का को संरक्षण प्रदान किया गया है? तो लोक सेवाओं को संरक्षण प्रदान किया गया है तीन सौ अनुच्छेद तीन सौ ग्यारह में। संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा संघ और राज्यों के लिए लोक सेवा आयोग का प्रावधान किया गया? लोक सेवा आयोग का प्रावधान अनुच्छेद तीन सौ पंद्रह में किया गया। संविधान का अनुच्छेद तीन सौ बारह संबंधित है तो तीन सौ बारह संबंधित है अखिल भारतीय सेवाओं से। संघ लोक सेवा आयोग के कार्यों का उल्लेख किस अनुच्छेद के अंतर्गत है? तो यह है दोस्तों अनुच्छेद तीन सौ बीस के अंतर्गत। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में निर्वाचन आयोग के लिए प्रावधान है? तो यह प्रावधान है अनुच्छेद तीन सौ चौबीस में।
भारत के संविधान के किस के किस अनुच्छेद के तहत राष्ट्रपति द्वारा एंग्लो इंडियन समुदाय के सदस्यों को लोकसभा में नामित किया जा सकता है? तो नामित किया जा सकता है अनुच्छेद 331 के तहत। अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जनजातियों के लिए एक राष्ट्रीय आयोग गठित करने का प्रावधान संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत किया गया? यह किया गया अनुच्छेद 338 और 338 ए के अंतर्गत। संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत हिंदी को राजभाषा का दर्जा प्रदान किया गया? तो यह किया गया दोस्तों 343 वन के तहत। किस संविधान किस अनुच्छेद में यह प्रावधान किया गया है कि संघ की राजभाषा हिंदी तथा लिपि देवनागरी होगी? तो यह किया गया है अनुच्छेद 343 में। संविधान के किस अनुच्छेद में हिंदी भाषा के विकास के लिए निर्देश दिए गए हैं? तो निर्देश दिए गए हैं अनुच्छेद 343 में। भारत में बाहरी आक्रमण अथवा सशस्त्र विद्रोह के कारण भारत के राष्ट्रपति द्वारा राष्ट्रपति राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा किसके अंतर्गत की गई है? तो यह यह की गई है दोस्तों अनुच्छेद तीन सौ बावन के अंतर्गत। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राज्यों में संवैधानिक तंत्र के असफल होने की स्थिति में राष्ट्रीय राष्ट्रपति शासन का प्रावधान करता है? तो अनुच्छेद तीन सौ छप्पन प्रावधान करता है। संविधान के किस अनुच्छेद के आधार पर वित्तीय आपातकाल की उद्घोषणा राष्ट्रपति करता है? तो तो यह करता है दोस्तों अनुच्छेद 360 के अंतर्गत। संविधान में मंत्रिमंडल शब्द का एक बार प्रयोग हुआ है और यह हुआ है अनुच्छेद तीन सौ बावन में है। भारत के संविधान के अनुच्छेद 350 ए में के अधीन उपबंध किससे संबंधित हैं? यह संबंधित है प्राथमिक स्तर पर मातृभाषा में शिक्षा की सुविधाओं की व्यवस्था करने के उपबंध में। किस अनुच्छेद के अंतर्गत संसद संविधान संविधान में संशोधन कर सकती है? तो यह कर सकती है अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के अंतर्गत। भारत के संविधान का अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ किससे संबंध है? सम, किससे, किसके संबंध में है? तो यह संबंध में है दोस्तों संविधान के संशोधन करने की भारत की संसद की शक्ति में। संविधान का वह कौन सा अनुच्छेद है जिसके दुरुपयोग की शिकायत संसद के भीतर तथा बाहर सर्वाधिक हुई है और जिसका प्रयोग केंद्र में सत्तारूढ़ दल ने अनेक बार अपने स्वार्थ में किया है? तो यह किया है अनुच्छेद तीन सौ छप्पन का प्रयोग। हाल ही में हटाया गया अनुच्छेद 370 भारत के किस राज्य से संबंध है? तो यह संबंधित है तो यह संबंधित है जम्मू और कश्मीर से। भारत के संविधान का अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर ए किसे असाधारण विशेषाधिकार प्रदान करता है? तो यह प्रदान करता है नागालैंड को। भारतीय संविधान का अनुच्छेद कौन सा अनुच्छेद विभिन्न आधारों पर किसी भी भारतीय नागरिक के साथ भेदभाव से संबंधित है? संबंधित है अनुच्छेद पंद्रह।
अनुच्छेद तीन सौ संबंध तीन सौ छप्पन का संबंध है। अनुच्छेद तीन सौ छप्पन का संबंध है राष्ट्रपति शासन से। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में विभिन्न राज्यों से संबंधित विशिष्ट प्रावधान का उल्लेख है? तो यह उल्लेख है दोस्तों अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर में। भारत के संविधान के किस के अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर जी में दिए गए विशिष्ट उपबंध किस राज्य से संबंधित है? तो यह संबंधित है मिजोरम से। संविधान के किस अनुच्छेद के प्रावधानों के अंतर्गत भारत सरकार द्वारा भारत रत्न, पद्म विभूषण आदि अलंकरण प्रदान किए जाते हैं? तो यह प्रदान किए जाते हैं अनुच्छेद 18 में। संविधान के किन अनुच्छेदों के अंतर्गत अल्पसंख्यकों को अपनी संस्कृति के संरक्षण तथा अपनी पसंद की शिक्षा संस्थाओं की स्थापना व संचालन के अधिकार को मान्यता प्रदान की गई है? प्रदान यह प्रदान की गई है अनुच्छेद उनतीस व तीस में। संविधान के किस अनुच्छेद में यह व्यवस्था की गई है कि प्रत्येक राज्य शिक्षा के प्राथमिक स्तर पर मातृभाषा में शिक्षा की पर्याप्त सुविधाओं की व्यवस्था करने का प्रयास करेगा? तो यह की गई है दोस्तों अनुच्छेद 350 में। सूची वन में दोस्तों संविधान का अनुच्छेद है और सूची टू में उसके अंतर्वस्तु दिए हैं। चलिए सही सम्मिलित करना है। अनुच्छेद चौवन में दोस्तों भारत के राष्ट्रपति का निर्वाचन, अनुच्छेद पचहत्तर में प्रधानमंत्री और मंत्रिपरिषद की नियुक्ति, अनुच्छेद 155 में दोस्तों राज्य के राज्यपाल की नियुक्ति, अनुच्छेद एक में मुख्यमंत्री और मंत्रिपरिषद की नियुक्ति है। नीति निर, नीति निर्देशक सिद्धांतों के निम्नलिखित अनुच्छेदों में से कौन सा अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा के संवर्धन से संबंधित है? तो यह संबंधित है अनुच्छेद इक्यावन। भारत के संविधान के निम्नलिखित अनुच्छेदों में से किसके अनुसार प्रत्येक राज्य की कार्यपालिका शक्ति का इस प्रकार प्रयोग किया जाएगा जिससे कोई प्रतिकूल प्रभाव न पड़े? तो यह किया जाएगा अनुच्छेद दो सौ अट्ठावन में। भारत के संविधान के निम्नलिखित कौन निम्नलिखित कौन से अनुच्छेद में उपबंध है कि चौदह वर्ष से कम उम्र के किसी भी बालक को किसी कारखाने या खान में काम करने के लिए नियोजित नहीं किया जाएगा, किसी अन्य परिसंकटमय नियोजन में नहीं लगा लगाया जाएगा? तो यह दोस्तों है तो यह है अनुच्छेद चौबीस में। भारतीय संविधान में समानता का अधिकार पांच अनुच्छेदों द्वारा प्रदान किया गया है और यह है दोस्तों अनुच्छेद चौदह से अनुच्छेद अठारह में। सूची वन को सूची टू से सम्मिलित करना है। सूची वन में संस्थान है और सूची टू में अनुच्छेद है। भारत का नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक अनुच्छेद 148 में, वित्त आयोग वित्त आयोग है अनुच्छेद 280 में, प्रशासनिक अधिकरण है दोस्तों अनुच्छेद 323 ए में, संघ लोक सेवा आयोग अनुच्छेद 315 में है। भारत भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत भारत सरकार का दायित्व है कि वह बाह्य आक्रमण एवं आंतरिक अशांति से राज्यों की रक्षा करे? तो यह है दोस्तों अनुच्छेद 355 में। भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन के अनुसार संसद विधि द्वारा नीचे दिए गए कूट का सही उत्तर करना है, तो चारों में से कौन सा सही हो जाएगा? तो संसद विधि के द्वारा आ, किसी भी राज्य की सीमाओं में परिवर्तन कर सकेगी और किसी भी राज्य का क्षेत्रफल बढ़ा सकेगी। ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा।
भारत के संविधान का वह कौन सा अनुच्छेद है जिसमें भारत के नियंत्रक और महालेखा परिषद का उल्लेख है? तो उल्लेख है दोस्तों अनुच्छेद 148 में। भारत के प्रत्येक नागरिक का कर्तव्य होगा प्राकृतिक पर्यावरण का संरक्षण एवं सुधार। यह कथन भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद से संदर्भित है? तो यह संदर्भित है अनुच्छेद अड़तालीस ए में। राज्य विधानसभाओं में आंग्ल भारतीय समुदाय के लिए प्रतिनिधित्व का प्रावधान भारत के संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा किया गया है? तो यह किया गया है अनुच्छेद तीन सौ तैंतालीस, तीन, सॉरी, तीन सौ तैंतीस में। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद भारत की विदेश नीति से संबंधित है? भारत की विदेश नीति से संबंधित है अनुच्छेद इक्यावन। भारत निम्नलिखित में से भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद का उपयोग अभी तक नहीं किया गया? अनुच्छेद 360 का उपयोग अभी तक नहीं किया गया है। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में नए राज्य के प्रवेश या स्थापना का प्रावधान किया गया है? तो यह किया गया है अनुच्छेद दो में। डॉक्टर अंबेडकर के अनुसार कौन सा अनुच्छेद भारतीय संविधान की सबसे महत्वपूर्ण अनुच्छेद है? तो यह है अनुच्छेद बत्तीस। किसी राज्य में विधान परिषद की स्थापना और समाप्ति का प्रावधान है भारतीय संविधान के, तो यह है अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर में। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जनजातियों के लिए आरक्षण का प्रावधान किया गया? अनुच्छेद 335 में किया गया है। निम्नलिखित में से कौन सा सही सम्मिलित नहीं है? तो इसमें से सही सम्मिलित नहीं है दोस्तों सी तीन सौ इकहत्तर का मेघालय संबंधित राज्य, यह गलत है। नीति आयोग भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के तहत संगठित किया गया है? तो यह संगठित किया गया है किसी भी अनुच्छेद के तहत संगठित नहीं किया गया है। भारत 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 के संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद समान नागरिक संहिता से संबंधित है? तो अनुच्छेद चौवालीस समान नागरिक संहिता से संबंधित है। संपूर्ण भारत के भूभाग में मुफ्त सॉरी मुक्त रूप से आवागमन करने का अधिकार भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत मौलिक अधिकार है? तो यह है दोस्तों अनुच्छेद 19 के अंतर्गत। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद सभी नागरिकों के लिए समान न्याय और मुक्त मुफ्त कानूनी सहायता को प्रोत्साहित करता है? या करता है अनुच्छेद उनतालीस ए। भारत के संविधान का कौन सा अनुच्छेद भारत में एक नए राज्य के गठन के लिए की दिया गया है? दिया गया है अनुच्छेद सॉरी अनुच्छेद अनुच्छेद दो दिया गया है। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद धर्म, वंश, जाति, लिंग, जन्म स्थान के आधार पर भेदभाव पर रोक लगाता है? तो अनुच्छेद पंद्रह लगाता है। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में जनसंख्या के किसी समूह में बोले जाने वाली भाषा को लेकर विशेष प्रावधान किए गए हैं? तो विशेष प्रावधान किए गए हैं अनुच्छेद तीन सौ सैंतालीस में। भारत के संविधान के निम्नलिखित अनुच्छेदों में से कौन सा अनुच्छेद धार्मिक स्वतंत्रता के अधिकार की गारंटी देता है? तो यह देता है दोस्तों अनुच्छेद 25 और से 28 देता है। संविधान का कौन सा अनुच्छेद भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक के कर्तव्य को निर्धारित करता है? तो यह करता है अनुच्छेद एक सौ भारत के संविधान के निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद के अधीन प्रत्येक वित्तीय वर्ष के लिए भारत सरकार की प्राक्कलित प्राप्तियों और व्ययों का एक विवरण संसद के समक्ष रखा जाता है? तो यह रखा जाता है अनुच्छेद 112 के अंतर्गत। भारत के संविधान का कौन सा उपबंध या व्याख्या या व्यवस्था देता है कि भारत के राष्ट्रपति अपने पद की शक्तियों के प्रयोग के लिए भारत के किसी भी न्यायालय के प्रति जवाबदेह नहीं होंगे? तो यह है अनुच्छेद 300 अंतर्गत के तहत यह उपबंध है। चलिए दोस्तों, संघ और उसके राज्य क्षेत्र से क्वेश्चन देखते हैं। पहला है भारत एक है, तो भारत एक राज्यों का संघ है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद एक में यह घोषणा की गई है कि इंडिया अर्थात भारत है, तो राज्यों का संघ है भारत। भारत का संविधान भारत को कैसे वर्णित करता है? तो राज्यों का संघ वर्णित करता है। भारत आंध्र प्रदेश एक भाषाई राज्य के रूप में गठित किया गया, तो एक राज्य भाषाई आधार पर एक राज्य के रूप में आंध्र प्रदेश गठित किया गया उन्नीस सौ तिरपन में। भारतीय संघ में किस किसी राज्य को सम्मिलित करने का अधिकार किसे है? तो संसद को है। किसी राज्य के नाम में परिवर्तन करने का अधिकार निम्नलिखित में से किसको प्राप्त है? तो प्राप्त है संसद को प्राप्त है। राज्यों में पुनर्गठन संबंधी विधेयक को संसद में प्रस्तुत करने से पूर्व किसकी सहमति प्राप्त करना आवश्यक होता है? तो राष्ट्रपति की सहमति प्राप्त करना आवश्यक होता है। नए राज्य के गठन अथवा सीमा में परिवर्तन करने का अधिकार किसको है? तो संसद को है। निम्नलिखित में से कौन किसी राज्य का क्षेत्र घटा या बढ़ा सकता है? तो संसद किसी राज्य का क्षेत्र घटा या बढ़ा सकता है। अन्य रजवाड़ों के भारत में विलय के बाद भी किन तीन राज्यों में भारत में शामिल होना विलंबित विलंबित किया गया? तो दोस्तों जूनागढ़, हैदराबाद एवं जम्मू कश्मीर को किया गया। 500 से अधिक रजवाड़ों के भारत में विलय के लिए कौन उत्तरदायी था? तो उत्तरदायी था सरदार वल्लभ भाई पटेल उत्तरदायी थे। सर निम्नलिखित जोड़ों में से किसने देसी रियासतों को भारतीय संघ का अंग बनाने में महत्वपूर्ण भूमिका अदा की है? तो सरदार वल्लभ भाई पटेल और वीपी मेनन ने महत्वपूर्ण भूमिका अदा की है। मूल संविधान में राज्यों को कितने वर्गों में रखा गया? तो चार वर्गों में रखा गया। भारत संघ में वर्तमान कितने राज्य हैं? तो वर्तमान में 28 राज्य हैं, याद रखिएगा वर्तमान में 28 राज्य हैं। संविधान के प्रवर्तन के समय राज्यों को चार श्रेणियों आ, बा, सा और दा में बांटा गया था। इन श्रेणियों को किस वर्ष समाप्त किया गया? इन समाप्त किया गया था 1956 में। भाषा के आधार पर राज्यों का पुनर्गठन किस वर्ष में किया गया था? किया गया था 1956 में। प्रथम भाषाई राज्य किसे बनाया गया था? बनाया गया था दोस्तों तम आंध्र प्रदेश को। सर्वप्रथम भाषा के आधार पर आंध्र प्रदेश राज्य का गठन उन्नीस सौ तिरपन में हुआ। इसके पूर्व वहाँ एक आंदोलन हुआ था। इस आंदोलन में किसकी मृत्यु हो गई थी? तो पोत्ती श्री राम श्री रामुलु की मृत्यु हो गई थी। मूल संविधान में राज्यों को चार अलग अलग प्रवर्गों को समाप्त करने के लिए किसकी अध्यक्षता में राज्य पुनर्गठन आयोग का गठन किया गया? तो यह किया गया फजल अली की अध्यक्षता में।
राज्य पुनर्गठन आयोग का गठन किस वर्ष किया गया? तो यह किया गया दोस्तों उन्नीस सौ तिरपन में किया गया था। भाषागत आधार पर राज्यों के पुनर्गठन के लिए भारत सरकार ने दिसंबर उन्नीस सौ तिरपन में राज्य पुनर्गठन आयोग की नियुक्ति की थी, जिसकी रिपोर्ट के आधार पर उन्नीस सौ छप्पन में राज्य पुनर्गठन अधिनियम संसद में पारित किया गया था। इस आयोग के अध्यक्ष थे तो इस आयोग के अध्यक्ष जस्टिस फजल अली थे। राज्य पुनर्गठन अधिनियम कब पारित किया गया? पारित किया गया था उन्नीस सौ छप्पन में। उन्नीस सौ छप्पन में राज्यों का पुनर्गठन करने से चौदह राज्य व छः संघ राज्य बने थे। वर्तमान में भारतीय संघ में राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों की संख्या क्रमशः कितनी है? तो 28 राज्य और 8 केंद्र शासित प्रदेश हैं। भारत में इस समय शामिल हैं तो भारत में इस समय 28 राज्य एवं 8 केंद्र शासित प्रदेश शामिल हैं। भारत में कितने आ, कितने राज्य एवं संघीय प्रदेश हैं? तो आठ राज्य, अट्ठाईस राज्य एवं आठ संघीय प्रदेश हैं, जिसमें राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली क्षेत्र दिल्ली भी एक सम्मिलित है। निम्नलिखित में से क्या संघ राज्य क्षेत्र में क्षेत्र नहीं हुआ है? तो या नहीं हुआ है नागालैंड राज्य संघ राज्य क्षेत्र नहीं हुआ है। निम्नलिखित में कौन भारत का एक केंद्र शासित प्रदेश नहीं है? तो भारत का केंद्र शासित प्रदेश त्रिपुरा नहीं है। निम्नलिखित में से कौन केंद्र शासित प्रदेश नहीं है? तो केंद्र शासित प्रदेश मिजोरम नहीं है। कराईकल, माहे या नाम सहित पुडुचेरी की फ्रांसीसी बस्ती को फ्रांसीसी सरकार ने किस वर्ष भारत का अध्यर् भारत को अध्यार्पित किया था? तो यह किया था दोस्तों उन्नीस सौ चौवन में। पुडुचेरी को किस वर्ष भारतीय संघ में सम्मिलित किया गया? किया गया था उन्नीस सौ बासठ में। किस वर्ष गोवा सहित अन्य पुर्तगाली बस्तियों को भारतीय संघ का राज्य क्षेत्र बनाया गया था? बनाया गया था दोस्तों उन्नीस सौ इकसठ में। संविधान लागू होने के पश्चात निम्न में से कौन भारतीय संघ का एक आरक्षित राज्य बना था? तो आरक्षित राज्य सिक्किम बना था। सिक्किम को किस वर्ष भारतीय संघ में संयुक्त राज्य के रूप में शामिल किया गया? तो यह शामिल किया गया था उन्नीस सौ चौहत्तर में। किस संवैधानिक संशोधन के अंतर्गत सिक्किम को भारत का एक सह राज्य बनाया गया? तो बनाया गया था पैंतीसवां संघ राज्य बनाया गया था। हिमाचल प्रदेश को राज्य का दर्जा प्रदान किया गया। हिमाचल प्रदेश को राज्य का दर्जा 1970 में प्रदान किया गया। संविधान के छप्पनवें, पचपनवें, तिरपनवें एवं छत्तीसवें संविधान संशोधन द्वारा क्रमशः क्या हुआ था? तो क्रमशः गोवा, अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम तथा सिक्किम को राज्य का दर्जा प्रदान किया गया था। किस आयोग की अनुशंसा के आधार पर पंजाब पुनर्गठन अधिनियम द्वारा पंजाब और हरियाणा राज्य गठित किए गए? तो धर आयोग के द्वारा किए गए थे। निम्नलिखित में से किस वर्ष सिक्किम को राज्य का दर्जा दिया गया था? तो सिक्किम को राज्य का दर्जा 1975 में दिया गया था। लगभग 280 साल के फ्रांसीसी शासन के बाद उन्नीस सौ चौवन में निम्नलिखित में से कौन भारत का एक केंद्र शासित प्रदेश बन गया था? तो पुडुचेरी बन गया।
झारखंड राज्य का गठन कब हुआ? तो झारखंड राज्य का गठन हुआ था 15 नवंबर 2000 को। सिक्किम भारत का बाईसवां राज्य बना, तो सिक्किम भारत का बाईसवां राज्य छत्तीसवें संविधान संशोधन के द्वारा बना था। उत्तराखंड राज्य के सृजन के समय ग्यारहवें वित्त आयोग ने इसे निम्नांकित राज्य का दर्जा दिया था, तो इसे निम्नांकित राज्य का विशेष वर्ग का राज्य का दर्जा दिया था। किसी राज्य के कोई क्षेत्र पृथक कर या दो आ, दो या अधिक राज्यों को मिलाकर या किसी राज्य क्षेत्र को किसी राज्य के साथ मिलाकर नए राज्य का निर्माण कौन कर सकता है? तो संसद कर सकता है। भारत में एक नया राज्य सृजित करने वाले विधेयक को पारित होना अनिवार्य है, तो संसद में साधारण बहुमत के द्वारा। निम्नलिखित में से किस केंद्र शासित प्रदेश को आंशिक राज्य का दर्जा दिया गया? तो आंशिक राज्य का दर्जा दिया गया था दोस्तों पुडुचेरी को। नीचे दिए गए राज्यों को भारत संघ के संपूर्ण राज्य का दर्जा प्राप्त होने का सही कालानुक्रम कौन सा है? तो है नागालैंड, फिर हरियाणा, फिर सिक्किम, फिर अरुणाचल प्रदेश है। संसद की नई राज्य नई राज्यों को बनाने की प्रक्रिया के बारे में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो सही नहीं है दोस्तों। इस प्रकार की विधि अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के कार्यक्षेत्र में आएगी, गलत है यह। एक भारतीय राज्य के रूप में बिहार बना, तो एक भारतीय राज्य के रूप में बिहार 1912 में बना था। मध्य प्रदेश राज्य का गठन कब हुआ था? तो उन एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को हुआ था। हरियाणा राज्य कब बना? तो हरियाणा बना था एक नवंबर उन्नीस सौ छाछठ को। मणिपुर, मेघालय और त्रिपुरा डैश के अंतर्गत राज्य कब बन गए? तो दोस्तों उत्तर पूर्वी क्षेत्र पुनर्गठन अधिनियम उन्नीस सौ इकहत्तर के अंतर्गत राज्य बन गए। संवैधानिक प्रावधानों के अनुसार राज्यों की सीमाओं को बदलने के लिए सहमति किसकी सहमति की आवश्यकता है? तो आवश्यकता है राज्य की नहीं है, राज्य की सहमति की आवश्यकता नहीं है। चलिए दोस्तों नागरिकता से क्वेश्चंस देखते हैं। भारतीय संविधान के किन अनुच्छेदों में नागरिकता संबंधी प्रावधान किए गए हैं? तो अनुच्छेद पाँच से ग्यारह में किए गए हैं। भारतीय संविधान निम्नलिखित में से कौन सी नागरिकता प्रदान करता है? तो प्रदान करता है एकल नागरिकता। किस अनुच्छेद के तहत संसद को नागरिकता के संबंध में कानून बनाने का अधिकार प्रदान किया गया? तो अनुच्छेद ग्यारह के तहत प्रदान किया गया। भारतीय नागरिकता नहीं प्राप्त की जा सकती है तो भारतीय बैंक में धन जमा करके नहीं बनाई जा सकती है। देशीयकरण द्वारा नागरिकता प्राप्ति का एक तरीका क्या है? तो एक तरीका विदेशी पुरुष से विवाह करने पर है। नागरिक बनने के निम्नलिखित शर्तों में से एक आवश्यक शर्त क्या है? तो है राज्य की सदस्यता है एक आवश्यक शर्त। पाकिस्तान से आकर भारत में नागरिकता प्राप्त करने के संबंध प्रावधान का वर्णन निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद में वर्णित है? तो अनुच्छेद छः में वर्णित है। नागरिकता के लोप होने का एक नियम है, तो एक नियम है देशद्रोह का अपराध सिद्ध होने पर। एक व्यक्ति नागरिकता के अधिकार कैसे खो सकता है? एक कारण निम्न में से कौन सा हो सकता है? तो एक कारण है एक व्यक्ति दूसरे राज्य की नागरिकता ले ले तब। निम्नलिखित में से कौन सी शर्त भारत की नागरिकता प्राप्त करने के लिए नहीं है?
तो संपत्ति स्वामित्व नागरिकता प्राप्त करने के लिए नहीं है। भारत की नागरिकता निम्नलिखित में से किस प्रकार से प्राप्त की जा सकती है? तो प्राप्त की जा सकती है जन्म से, वंशानुक्रम से, देशीयकरण से, उपयुक्त सभी से प्राप्त की जा सकती है। नागरिकता प्राप्त करने व खोने के विषय में विस्तार से चर्चा कहाँ की गई है? तो चर्चा की गई है 1955 के नागरिकता कानून में। किसी व्यक्ति की भारतीय नागरिकता निलंबित की जा सकती है तो यह निलंबित की जा सकती है यदि कोई व्यक्ति स्वेच्छा से दूसरे देश की नागरिकता ग्रहण कर लेता है। यदि भारत सरकार को यह विश्वास हो जाए कि नागरिकता छलपूर्वक प्राप्त की गई है, और यदि कोई व्यक्ति जन्म से देश का नागरिक है किंतु किसी विदेशी राष्ट्र से युद्ध के दौरान वह शत्रु की सहायता पहुंचाने की गतिविधियों में लिप्त पाया जाता है। ऑप्शन सी क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नागरिकता संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानबे के अनुसार भारत के बाहर पैदा होने वाले बच्चों को यदि उसकी माँ भारतीय है तो उसे भारतीय नागरिकता प्राप्त होगी। कितने वर्षों तक लगातार बाहर रहने पर नागरिकता समाप्त हो जाती है? तो सात वर्षों तक लगातार बाहर रहने पर नागरिकता समाप्त हो जाती है। ऐसे सभी व्यक्ति जो ऐसे सभी व्यक्ति जो 26 जनवरी 1950 या उसके बाद भारत में जन्म ग्रहण किया हो उन्हें जन्मजात भारतीय नागरिक समझा जाएगा। निम्न में से किस स्थिति में किसी भारतीय व्यक्ति की भारतीय नागरिकता समाप्त हो सकती है? तो त्यागने पर, पर्यावसन पर, वंचित किए जाने पर, उपयुक्त सभी से उसकी नागरिकता समाप्त हो सकती है। निम्नलिखित में से किस स्थिति में किसी व्यक्ति को भारतीय नागरिकता से वंचित नहीं किया जा सकता है? तो निर्वाचन के दौरान, आपातकाल के दौरान, युद्ध के दौरान, उपयुक्त सभी के दौरान वंचित नहीं किया जा सकता। भारतीय संविधान में नागरिकता का प्रावधान कब लागू हुआ? तो यह लागू हुआ था उन्नीस सौ उनचास में। भारतीय संविधान के अंतर्गत भारत के नागरिकों को वे कौन से अधिकार प्राप्त हैं जो गैर नागरिकों को नहीं हैं? तो वे हैं कुछ सार्वजनिक पदों की पात्रता, संसद व विधानमंडल के सदस्य होने का अधिकार, अनुच्छेद 15, 16 व 19 द्वारा प्रदत्त मौलिक अधिकार, उपयुक्त सभी हैं। संविधान द्वारा प्रदत्त नागरिकता के संबंध में संसद ने एक व्यापक नागरिकता अधिनियम कब बनाया था? तो उन्नीस सौ पंचानबे में बनाया था। भारत में एकल नागरिकता की अवधारणा अपनाई गई तो यह अपनाई गई दोस्तों इंग्लैंड से अपनाई गई थी। भारत में रहने वाला ब्रिटिश नागरिक दावा नहीं कर सकता, व्यापार और व्यवसाय की स्वतंत्रता का अधिकार दावा नहीं कर सकता है। किस देश में दोहरी नागरिकता का सिद्धांत स्वीकार किया गया है? तो यह स्वीकार किया गया है संयुक्त राज्य अमेरिका में। नागरिकता निम्नलिखित में से किन विधियों द्वारा प्राप्त की जा सकती है? तो यह प्राप्त की जा सकती है दोस्तों जन्म द्वारा, आनुवांशिकता के द्वारा और पंजीयन के द्वारा। ऑप्शन बी क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नागरिकता प्राप्त करने के लिए शर्तें निर्धारित करने वाला सक्षम निकाय कौन सा है? सक्षम निकाय है संसद। भारत को, भारत का एक नागरिक अपनी नागरिकता खो देगा यदि वह भारतीय नागरिकता का परित्याग करता है अगर यदि वह स्वेच्छा से अन्य देश की नागरिकता प्राप्त करता है। ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। चलिए दोस्तों मूल अधिकार से क्वेश्चंस देखते हैं। मौलिक अधिकार संविधान के किस भाग में वर्णित है? तो भाग तीन में वर्णित है। भारत के संविधान का भाग तीन संबंध है, तो यह संबद्ध है मूल अधिकारों से। मूल अधिकारों को सर्वप्रथम किस देश में संवैधानिक मान्यता प्रदान की गई? तो संयुक्त राज्य अमेरिका के में संवैधानिक मान्यता प्राप्त की गई। भारतीय नागरिकों को मौलिक अधिकारों का वर्णन है तो संविधान के अनुच्छेद 12 से 35 तक में है। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने भारतीय संविधान के किस भाग को सर्वाधिक आलोकित भाग कहा है? तो यह कहा है भाग तीन को। मूल अधिकार मूल कहलाते हैं क्योंकि मानव के प्राकृतिक और अप्रतिदेय अधिकार हैं। भारतीय संविधान के भाग तीन में कुल कितने अनुच्छेदों में मूल अधिकारों का वर्णन है? तो कुल चौबीस अनुच्छेदों में मूल अधिकारों का वर्णन है। प्रारंभ में कितने मौलिक अधिकार दिए गए थे? तो प्रारंभ में सात मौलिक अधिकार दिए गए थे। वर्तमान में भारतीय नागरिकों को कितने मौलिक अधिकार प्राप्त हैं? तो कुल छः मौलिक अधिकार प्राप्त हैं। भारत के संविधान में मौलिक अधिकार मौलिक अधिकार मूल संविधान का हिस्सा था। भारतीय संविधान में न्यायालय में कौन प्रवर्तनीय है? तो न्यायालय में मूल अधिकार प्रवर्तनीय है। मौलिक अधिकारों को लागू करने का दायित्व तो है, तो यह दायित्व उच्चतम न्यायालय पर है और उच्च न्यायालय पर है, उपयुक्त दोनों पर है। मौलिक अधिकारों का निलंबन कौन कर सकता है? तो यह निलंबन राष्ट्रपति कर सकता है। मौलिक अधिकारों के बारे में सुनवाई करने पर अधिक अधिकार निम्न को प्रदान किया जाता है, तो यह अधिकार सर्वोच्च न्यायालय को प्रदान किया जाता है। संविधान में उद्घोषित मौलिक अधिकारों में संशोधन किया जा सकता है, केवल संसद के द्वारा किया जा सकता है। भारतीय नागरिकों को प्रदान किए गए मूल अधिकारों को निलंबित किया जा सकता है। निम्नलिखित में से कौन से मामले उच्च न्यायालय तथा उच्चतम न्यायालय की अधिकारिता में आते हैं? तो मूल अधिकार का प्रवर्तन आता है। भारतीय संविधान के अंतर्गत मूल अधिकारों का संरक्षक कौन है? तो न्यायपालिका है। मौलिक अधिकारों के निलंबन का आदेश कौन दे सकता है? तो आदेश राष्ट्रपति दे सकता है। मूल अधिकारों को पर आवश्यक प्रतिबंध लगाने का अधिकार किसको है? तो यह अधिकार संसद को है। मौलिक अधिकारों का प्रमुख उद्देश्य है कि वंशा व्यक्तिगत स्वतंत्रता को सुनिश्चित करना। मूल अधिकारों को प्रवर्तित करने की शक्ति प्राप्त है तो उच्चतम व उच्च न्यायालय को प्राप्त है। भारतीय संविधान में प्रदत्त मूलभूत अधिकारों को निलंबित करने वाली सत्ता है तो राष्ट्रपति है। भारत में मौलिक अधिकारों के संबंध में निम्न वक्तव्यों पर विचार कीजिए। तो यह राज्य कृति के विरुद्ध एक गारंटी है और यह संविधान के भाग तीन में सूचित है। ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। समानता का अधिकार भारतीय संविधान के किन पांच अनुच्छेदों में दिया गया है? तो दिया गया है अनुच्छेद 14 से 18 में। भारतीय संविधान के निम्नलिखित अनुच्छेदों में से कौन विधायन सत्ता पर पूर्ण नियंत्रण लगाता है? तो अनुच्छेद 14 लगाता है। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में प्रयुक्त समाजवाद शब्द को निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद से के साथ मिलाकर पढ़ने से सर्वोच्च न्यायालय को समान कार्य के लिए समान वेतन का मौलिक अधिकार परिभाषित करने की शक्ति प्राप्त हुई है? तो अनुच्छेद 14, 15 व 16 को है।
को एक साथ मिलाकर पढ़ने से हुई है। संविधान के किस अनुच्छेद में कानून का समान संरक्षण प्रावधानित है? तो यह प्रावधानित है अनुच्छेद चौदह में। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद छुआछूत उन्मूलन से संबंधित है? तो यह संबंधित है अनुच्छेद सत्रह। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद अस्पृश्यता का उन्मूलन करता है और किसी भी रूप से इसके व्यवहार का निषेध करता है? तो यह है अनुच्छेद सत्रह। समानता का अधिकार भारतीयों के लिए सुनिश्चित करता है तो धार्मिक समानता, आर्थिक समानता, सामाजिक समानता करता है, उपयुक्त सभी करते हैं। संविधान के किस अनुच्छेद के प्रावधानों के अंतर्गत भारत सरकार द्वारा भारत रत्न, पद्म विभूषण आदि अलंकरण प्रदान किए जाते हैं? तो अनुच्छेद अट्ठारह के अंतर्गत किए जाते हैं। उन्नीस सौ पंचानवे में पारित अस्पृश्यता अपराध अधिनियम को वर्तमान में किस नाम से जाना जाता है? तो सिविल अधिकार संरक्षण अधिनियम के नाम से जाना जाता है। धर्म आदि के आधार पर विभेद का प्रतिषेध भारत के संविधान का अनुच्छेद पंद्रह एक मूल अधिकार है। किसे अधि किसे किस जिसे किसके अधीन वर्गीकृत किया जाएगा? तो इसको समानता के आधार के अधीन वर्गीकृत किया जाएगा। निम्नलिखित अनुच्छेदों में कौन भिन्न वर्ग में आता है? तो भिन्न वर्ग में अनुच्छेद 19 आता है। संविधान के अनुच्छेद 26 में धार्मिक कार्यों के प्रबंध की स्वतंत्रता पर क्या प्रतिबंध लगाया गया? तो प्रतिबंध लगाया गया लोक व्यवस्था, सदाचार और स्वास्थ्य पर प्रतिबंध लगाया गया। ऑप्शन डी क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। चेन्नई राज्य बनाम चंपकम दोराय राजन मुकदमे में भारतीय सर्वोच्च न्यायालय के निर्णय के परिणाम स्वरूप निम्नलिखित में से किस मौलिक अधिकार को संशोधित किया गया था? या संशोधित किया गया था दोस्तों भेदभाव के विरुद्ध अधिकार को। भारत में समाचार पत्रों का स्वातंत्र है, तो स्वातंत्र है दोस्तों संविधान के अनुच्छेद उन्नीस एक का में विशेष रूप से उपबंधित है। भारत का संविधान स्पष्टतः प्रेस की आज़ादी की व्यवस्था नहीं करता, किंतु यह आज़ादी अंतर्निहित है, तो अनुच्छेद अनुच्छेद उन्नीस ए वन का में है, वन आ में अंतर्निहित है। स्वतंत्रता के मूल अधिकार से संबंधी संविधान के अनुच्छेद 19 के अंतर्गत कितने प्रकार की स्वतंत्रताएं प्रत्याभूत हैं? तो छह प्रकार की स्वतंत्रताएं प्रत्याभूत हैं। स्वतंत्रता का अधिकार संविधान के किस अनुच्छेदों में वर्णित है? तो यह वर्णित है दोस्तों अनुच्छेद 19 से 22 तक में। अनुच्छेद 19 में वर्णित स्वतंत्रताएं निम्नलिखित में से किसको प्राप्त हैं? तो प्राप्त हैं केवल भारतीय नागरिकों को। भारतीय संविधान का अनुच्छेद 21 निम्नलिखित में से किसके विरुद्ध संरक्षण प्रदान करता है? तो कार्यपालिका तथा विधायिका दोनों के विरुद्ध प्रदान करता है। भारत के संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद प्रेस की स्वतंत्रता से संबंधित है? तो अनुच्छेद 19 संबंधित है। निम्नलिखित में नागरिकों का स्वतंत्रता संबंधी सही अधिकार कौन है? तो सही अधिकार है भाषण तथा विचार व्यक्त करने की स्वतंत्रता। प्रेस की स्वतंत्रता किस अधिकार में निहित है? तो यह निहित है भाषण स्वातंत्र में। निम्नलिखित में से कौन मौलिक अधिकार नहीं है? तो हड़ताल पर जाने का अधिकार मौलिक अधिकार नहीं है। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद व्यक्ति के विदेश यात्रा के अधिकार को संरक्षण प्रदान करता है? तो यह प्रदान करता है अनुच्छेद 21। निम्नलिखित वक्तव्यों पर ध्यान दीजिए। किसी राष्ट्र किसी को राष्ट्रगीत गाने के लिए बाध्य नहीं किया जा सकता है क्योंकि इसके वाक स्वतंत्र एवं अभिव्यक्ति के अधिकार का उल्लंघन होगा। इससे अंतःकरण और धर्म के अबाध रूप से आचार, आचरण और प्रचार करने की स्वतंत्रता के अधिकार का उल्लंघन होगा। तो ऑप्शन ए क्वेश्चन का सही है। निम्नलिखित में से किन्हें सर्वोच्च न्यायालय के ने मौलिक अधिकार के रूप में मान्यता दी है? तो सर्वोच्च न्यायालय ने मौलिक अधिकार के रूप में मान्यता दी है आवास का अधिकार, विदेश यात्रा का अधिकार और सामान का अधिकार। ऑप्शन डी क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। भारतीय संविधान में प्रदत्त स्वतंत्रता का अधिकार के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा सत्य नहीं है? तो भाषण व अभिव्यक्ति की आबादी स्वतंत्रता सत्य नहीं है। संविधान के किन अनुच्छेदों में शोषण के विरुद्ध अधिकार वर्णित है? तो शोषण के विरुद्ध अधिकार अनुच्छेद तेईस से चौबीस में वर्णित है। मौलिक अधिकारों के अंतर्गत कौन सा अनुच्छेद बच्चों के शोषण से संबंधित है? तो अनुच्छेद चौबीस संबंधित है। भारत के संविधान के अंतर्गत किस आयु के बालक को किसी खान अथवा अन्य संकटमय सेवा में लगाए जाने का प्रतिषेध किया गया है? तो यह किया गया है चौदह वर्ष से कम में बच्चों को। कारखानों अथवा खानों में कोई व्यक्ति नियुक्त नहीं किया जा सकता जब तक उसकी आयु जब तक जब तक उसकी आयु चौदह वर्ष हो। भारतीय संविधान के अनुसार किसी किसी भी व्यक्ति को जिसे गिरफ्तार अथवा बंदी किया जाता है, सबसे नज़दीकी मजिस्ट्रेट के समक्ष उपस्थित करना होगा तो 24 घंटे के अंदर उपस्थित करना होगा। 14 वर्ष से कम आयु के से के बहुत से गरीब बच्चे पटाखे बनाने वाले कारखाने में काम करते हैं। इन कारखानों में बच्चों को काम देने से किस मौलिक अधिकार का उल्लंघन होगा? तो यह उल्लंघन होगा दोस्तों शोषण के विरुद्ध अधिकार का। निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद में कहा गया है कि किसी भी व्यक्ति को एक ही अपराध के लिए एक बार से अधिक अभियोजित एवं दंडित नहीं किया जाएगा? तो यह किया गया है अनुच्छेद 20 में। भारतीय संविधान कोई अपराध किए जाने के लिए किसी सामान्य व्यक्ति को जिसे आ, किसी सामान्य विधि के अंतर्गत गिरफ्तार किया गया हो, निम्नलिखित में से कौन सा अधिकार प्रदान करता है? तो यह प्रदान करता है गिरफ्तारी का कारण शीघ्रता से जानने का अधिकार, अपनी रुचि के अनुरूप वकील से परामर्श लेने एवं बचाव करने का अधिकार, गिरफ्तारी के 24 घंटे के अंदर मजिस्ट्रेट के समक्ष प्रस्तुत किए जाने का अधिकार। ऑप्शन डी क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार संविधान के किन अनुच्छेदों में वर्णित है? तो यह वर्णित है दोस्तों अनुच्छेद 25 से 30 में। भारतीय अनु संविधान के अनुच्छेद 25 का संबंध है, तो यह संबंध है दोस्तों धर्म की स्वतंत्रता से। धार्मिक स्वतंत्रता के अधिकार में संविधान के अंतर्गत अंतर्गत सम्मिलित है, तो संविधान के अंतर्गत सम्मिलित है दोस्तों धर्म प्रचार करने का अधिकार, सिखों को कृपाण धारण एवं रखने का अधिकार, राज्यों का समाज सुधारक विधि निर्माण का अधिकार। ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा सिखों द्वारा कृपाण धारण करना धार्मिक स्वतंत्रता का अंग माना गया है? तो यह माना गया है दोस्तों अनुच्छेद 25 के अंतर्गत। संविधान द्वारा प्रदत्त धार्मिक अधिकारों पर राज्य किन आधारों पर प्रतिबंध लगा सकता है? तो प्रतिबंध लगा सकता है दोस्तों स्वास्थ्य, सदाचार और लोक व्यवस्था पर। ऑप्शन डी राइट हो जाएगा।
संविधान के किन अनुच्छेदों के अंतर्गत अल्पसंख्यकों को अपनी संस्कृति के संरक्षण तथा अपनी पसंद की शिक्षा संस्थाओं की स्थापना व संचालन के अधिकार को मान्यता प्रदान की गई है? तो यह प्रदान की गई है अनुच्छेद उनतीस व तीस के अंतर्गत। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद अल्पसंख्यकों को अपनी मनपसंद शिक्षा संस्थाओं को स्थापित तथा संचालित करने का अधिकार को संरक्षण प्रदान करती है? तो यह प्रदान करती है दोस्तों अनुच्छेद तीस प्रदान करती है। धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार किस अनुच्छेद के द्वारा दिया गया है? तो दिया गया है अनुच्छेद 25 के द्वारा। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में संवैधानिक उपचारों का अधिकार दिया गया है? तो अनुच्छेद 32 में दिया गया है। निम्नलिखित मौलिक अधिकारों में से किसे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने संविधान का हृदय एवं आत्मा की संज्ञा दी है? तो यह दी है दोस्तों संवैधानिक उपचारों के अधिकार को। संवैधानिक उपचारों का अधिकार किन परिस्थितियों में निलंबित हो जाता है? तो ये निलंबित हो जाता है आपात स्थिति की घोषणा के दौरान, सेना सदस्यों के संबंध में जब सैनिक विधि लागू हो तब, उपयुक्त सभी परिस्थितियों में निलंबित हो जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा अधिकार भारतीय संविधान के अनुच्छेद बत्तीस के अंतर्गत प्रवर्तित किए जा सकते हैं? तो मौलिक अधिकार को प्रवर्तित किए जा सकते हैं। मौलिक अधिकारों को लागू करने के लिए निम्नोक्त में से किस किसी न्यायालय द्वारा जारी किया जा सकता है? तो किसी न्यायालय द्वारा रिट जारी किया जा सकता है, समादेश जारी किया जा सकता है। व्यक्तिगत स्वतंत्रता के लिए निम्नलिखित में से कौन सी रिट याचिका दायर की जा सकती है? तो यह दायर की जा सकती है बंदी प्रत्यक्षीकरण रिट जारी की जा सकती है। कौन व्यक्तिगत स्वतंत्रता से संबंधित है? व्यक्तिगत स्वतंत्रता से बंदी प्रत्यक्षीकरण संबंधित है। विभिन्न प्रकार के समादेश जारी करने का अधिकार सर्वोच्च न्यायालय के अतिरिक्त निम्नांकित में से किस या किन न्यायालय न्यायालयों को प्राप्त है? तो यह प्राप्त है दोस्तों राज्य के उच्च न्यायालयों को। बंदी प्रत्यक्षीकरण के अतिरिक्त निम्नलिखित में से किस याचिका को उच्च न्यायालय जारी कर सकता है? तो जारी कर सकता है उत्प्रेषण, परमादेश, अधिकार परीक्षा, प्रतिषेध, उपयुक्त सभी जारी कर सकता है। बंदी प्रत्यक्षीकरण याचिका बंद, बंदी प्रत्यक्षीकरण याचिका निरुद्ध व्यक्ति या हितबद्ध व्यक्ति दोनों द्वारा दाखिल की जा सकती है। निम्नलिखित में से किस स्थिति में बंदी प्रत्यक्षीकरण याचिका जारी किया जाता है? तो यह जारी किया जाता है दोस्तों दोषपूर्ण पुलिस नज़रबंदी पर। किसी व्यक्ति का अवैध निरोध के मामले में न्यायालय द्वारा जारीकृत परामादेश निम्न में से कौन है? तो बंदी प्रत्यक्षीकरण है। निम्नलिखित में से किस याचिका का शाब्दिक अर्थ होता है हम आदेश देते हैं? तो यह होता है परमादेश का। उन निम्नोक्त में समादेशों में से कौन सा समादेश किसी अवैध व्यक्ति से सरकारी पद को बचाने के लिए जारी किया जा सकता है? तो यह अधिकार परीक्षा जारी किया जा सकता है। व्यक्ति, निगम अथवा अधीनस्थ अधिकरण जिस कार्य को करने के लिए आबद्ध हैं उस कार्य को करने के लिए जारी करने वाले रिट को कहते हैं, तो उसको कहते हैं परामादेश। वह रिट जो भारत में उच्चतम न्यायालय अथवा सर्वोच्च न्यायालय द्वारा किसी व्यक्ति या सार्वजनिक संस्था को आदेश देती है कि वह अपना अपने कर्तव्य का पालन करे, क्या कहलाती है? तो परमादेश कहलाती है।
निम्नलिखित में से किस लेख के द्वारा किसी सक्षम न्यायालय द्वारा किसी व्यक्ति, निगम या निचली अदालत को कोई ऐसा कार्य करने के लिए आदेश दिया जाता है जो उसकी कर्तव्य सीमा में आता है और जिसको उन्हें पूरा करना चाहिए? तो यह आता है परमादेश के अंतर्गत। एक ऐसी याचिका जो न्यायपालिका द्वारा जारी की जाती है तथा जिसमें कार्यपालिका को कहा जाता है कि वह कि वह यह कार्य करे जो उसे प्राप्त शक्तियों के अंतर्गत करना चाहिए था, रिट को कहा जाता है। तो यह कहा जाता है दोस्तों मे, मेंडेमस कहा जाता है। उत्प्रेषण रिट निम्न में से किस आधार पर जारी किए जाते हैं? तो जारी किए जाते हैं आधिकारिता का अभाव या अधिकारिता के बाहर किए गए कार्य के लिए, नैसर्गिक न्याय के सिद्धांतों का अतिक्रमण होने पर, अभिलेख में प्रत्यक्षतः प्रकट विधिक त्रुटि के आधार पर, उपयुक्त सभी आधार पर किए जाते हैं। निम्नलिखित में से किस याचिका के अधीन किसी कर्मचारी को ऐसी कार्यवाही करने से रोका जा सकता है जिसके लिए सरकारी तौर पर वह हकदार नहीं है? तो उसको रोका जा सकता है अधिकार परीक्षा के तहत। न्यायालय द्वारा जारी किए गए परमादेश के माध्यम से न्यायालय परमादेश से न्यायालय किसी व्यक्ति या संस्था को उनके सार्वजनिक दायित्वों तथा कर्तव्यों का पालन करने के लिए जारी किया जाता है। मूल अधिकार कौन मूल अधिकार के अंतर्गत नहीं आता है? तो मूल अधिकार के अंतर्गत संपत्ति का अधिकार नहीं आता। भारत के संविधान के तहत निम्नलिखित में से कौन सा एक मौलिक अधिकार नहीं है? तो नागरिकता का अधिकार मौलिक अधिकार नहीं है। संपत्ति के मौलिक अधिकार को कब समाप्त किया गया? तो यह समाप्त किया गया था दोस्तों उन्नीस सौ अठहत्तर में संविधान के चौवालीसवें संशोधन के द्वारा। संपत्ति का अधिकार है तो संपत्ति का अधिकार कानूनी अधिकार है। चौवालीसवें संविधान संशोधन विधेयक द्वारा किस मौलिक अधिकार को सामान्य वैधानिक अधिकार बना दिया गया है? तो बना दिया गया है संपत्ति के अधिकार को। संपत्ति के मूल अधिकार को किस संवैधानिक संशोधन अधिनियम द्वारा समाप्त किया गया? तो यह किया गया चौवालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा। निम्नलिखित में से कौन सा मौलिक अधिकार नहीं है? तो संपत्ति का अधिकार एक मौलिक अधिकार नहीं है। भारतीय संविधान के अनुसार संपत्ति का अधिकार क्या है? तो संपत्ति का अधिकार है दोस्तों विधिक अधिकार। संपत्ति का अधिकार विधिक अधिकार है। संपत्ति के अधिकार को मूल अधिकारों की श्रेणी से हटाकर किस अनुच्छेद के अंतर्गत रखा गया? तो यह रखा गया दोस्तों अनुच्छेद 300 का के अंतर्गत। भारत के संविधान के अनुसार जो संवैधानिक अधिकार हैं किंतु मूलभूत अधिकार नहीं हैं तो वह है दोस्तों संपत्ति का अधिकार वह है। भारतीय संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद यह निर्धारित करता है कि राज्य कोष से संपोषित कुओं, तालाबों एवं स्नान घाटों का प्रयोग करने से किसी भी नागरिक को वंचित नहीं किया जा सकता है? तो यह अनुच्छेद पंद्रह करता है। सूची वन में दिया है दोस्तों मौलिक अधिकार, सूची टू में अनुच्छेद। चलिए सम्मिलित करते हैं। तो इसका हो जाएगा दोस्तों समता का अधिकार, समता का अधिकार हो जाएगा अनु, अनुच्छेद चौदह से अनुच्छेद अट्ठारह के अंतर, अंतर्गत है। वाक वाक स्वातंत्र का अधिकार, वाक स्वातंत्र का अधिकार है दोस्तों वाक स्वातंत्र का अधिकार अनुच्छेद 19 के अंतर्गत है और धर्म का स्वतंत्रता का अधिकार, धर्म का स्वतंत्रता का अधिकार अनुच्छेद 25 के अंतर्गत है। संवैधानिक उपचारों का अधिकार अनुच्छेद 32 में है। ऑप्शन सी क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। मौलिक अधिकार का में कौन सी बात की स्वतंत्रता नहीं है? तो मौलिक अधिकार में हड़ताल करने की आज़ादी नहीं है। किस वाद वाद ने संसद को मौलिक अधिकारों में संशोधन का अधिकार दिया था? तो केशवानंद भारती वाद ने दिया था। किसी न्यायालय अथवा न्यायाधिकरण के आदेश को रद्द करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी रिट जारी की जाती है? तो जारी की जाती है उत्प्रेषण। निम्नलिखित में से कौन कौन सा मूल अधिकार विदेशी नागरिकों को प्राप्त नहीं है? तो विदेशी नागरिकों को अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का अधिकार प्राप्त नहीं है। छः वर्ष की आयु से चौदह वर्ष की आयु के बीच सभी बच्चों को शिक्षा का अधिकार, ये शिक्षा का अधिकार एक मूल अधिकार है। समानता का अधिकार संविधान के किस निम्न में से किस अनुच्छेद में किसके अंतर्गत हुआ है? तो यह हुआ है दोस्तों अनुच्छेद चौदह, अनुच्छेद पंद्रह और अनुच्छेद सोलह के अंतर्गत। ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। संविधान के अंतर्गत बंदी प्रत्यक्षीकरण समादेश जारी करने का अधिकार किसमें निहित है? तो यह निहित है उच्च तथा उच्चतम न्यायालय दोनों को निहित है। परमादेश याचिका, रिट ऑफ मैंडमस का अर्थ क्या है? तो इसका अर्थ है दोस्तों हम आदेश देते हैं। अनु अनुच्छेद बत्तीस के अधीन सर्वोच्च न्यायालय में किस आधार पर राहत के लिए मना कर सकता है? तो यह मना कर सकता है दोस्तों कि किसी भी मूल अधिकार का उल्लंघन नहीं हुआ हो तब। किसी अर्ध न्यायिक सार्वजनिक अधिकारी को अपनी अनिवार्य कर्तव्य के लिए मजबूर करने के उद्देश्य से उच्चतम न्यायालय द्वारा जारी की गई रिट होती है तो परमादेश होती है। संविधान के अनुच्छेद सत्रह और अनुच्छेद अट्ठारह में व्यवस्था है तो व्यवस्था है सामाजिक समता की व्यवस्था है। भारत में उच्चतम न्यायालय ने निम्नलिखित मामलों में से किस में माना था कि मौलिक अधिकार मौलिक अधिकारों में संशोधन नहीं किया जा सकता? तो गोलकनाथ के मामले में माना था। निम्नलिखित में से कौन सा भारत के संविधान के मूल अधिकारों का अंश नहीं है? तो है उद्योगों के प्रबंधन प्रबंधन में श्रमिकों की सहभागिता नहीं है। भारतीय नागरिकों के मौलिक अधिकारों के युक्तियुक्त प्रतिबंधों को आरोपित करने की शक्ति किसके पास है? तो संसद के पास है। किसी कैदी को न्यायालय के समक्ष प्रस्तुत करवाने के लिए किस रिट की आवश्यकता होती है? तो बंदी प्रत्यक्षीकरण की आवश्यकता होती है। चलिए दोस्तों राज्य के नीति निर्देशक तत्व से क्वेश्चन देखते हैं। भारतीय संविधान में राज्य के नीति निर्देशक तत्व ग्रहण किए गए तो आयरलैंड से ग्रहण किए गए। राज्य के नीति निर्देशक तत्वों का उल्लेख भारतीय संविधान के किस भाग में है? तो भाग चार में है। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में राज्य के नीति निर्देशक तत्वों का उल्लेख है? तो यह है अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन में। संविधान का कौन सा भाग है जो संविधान के निर्माताओं के मस्तिष्क और उद्देश्यों को प्रतिबंधित प्रतिबिंबित करता है? तो यह है दोस्तों राज्य के नीति निर्देशक तत्व। राज्य के नीति निर्देशक तत्व है। राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में निम्नलिखित में से किन किन प्रकार के सिद्धांत अंतर्निहित हैं? तो है दोस्तों आर्थिक सिद्धांत, सामाजिक सिद्धांत, प्रशासनिक सिद्धांत, उपयुक्त सभी सिद्धांत अंतर्निहित हैं। भारतीय संविधान में राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों को शामिल करने के पीछे मुख्य उद्देश्य क्या था? कल्याणकारी राज्य की स्थापना करना था। संविधान के राज्य के नीति निर्देशक तत्वों को शामिल करने के पीछे क्या उद्देश्य है? सामाजिक सामाजिक आर्थिक लोकतंत्र की स्थापना है। निम्नलिखित में से किसने नीति निर्देशक सिद्धांतों को बैंक की सुविधानुसार देय उत्तर दिनांकित चेक कहा है? तो यह कहा है दोस्तों ए के अय्यर ने, यह कहा है, सॉरी के टी शाह ने कहा, सॉरी के टी शाह ने कहा है। किस संवैधानिक संशोधन अधिनियम ने राज्य के नीति निर्देशक तत्वों को मौलिक अधिकारों की अपेक्षा अधिकार प्रभावशाली बनाया? तो बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर ने बनाया। भारतीय संविधान का कौन सा अंग समाजवादी व्यवस्था स्थापित करने की प्रेरणा देता है? तो नीति निर्देशक तत्व देता है। संविधान में कल्याणकारी राज्य का आदेश दिया जाता है तो यह दिया जाता है दोस्तों नीति निर्देशक तत्वों में। नीति निर्देशक तत्व सिद्धांत हैं तो नीति निर्देशक सिद्धांत वाद योग्य नहीं है, वाद योग्य नहीं है। नीति निर्देशक तत्वों का क्रियान्वयन निम्नलिखित में से किस पर निर्भर करता है? तो सरकार के पास उपलब्ध संसाधनों पर निर्भर करता है। मूल अधिकार और राज्य के नीति निर्देशक तत्व में क्या अंतर है? तो मूल अधिकार वाद योग्य है जबकि राज्य के नीति निर्देशक तत्व नहीं है। मौलिक अधिकार एवं राज्य के नीति निर्देशक तत्वों के विषय में कौन सा कथन सही है? तो वे एक दूसरे के पूरक हैं। एक कल्याणकारी राज्य के निर्देश आदर्श वर्णित है तो वर्णित है दोस्तों राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में। नीति निर्देशक तत्वों को कार्यान्वित करने के लिए क्या मूल अधिकारों का हनन हो सकता है? तो, तो हाँ, कुछ का हो सकता है। तो भारत के संविधान में अंतर अंतर्राष्ट्रीय सुरक्षा का को प्रोत्साहन देना सन्निहित है, तो यह सन्निहित है राज्य के नीति निर्देशक तत्व में। समान कार्य के लिए समान वेतन भारत में संविधान भारत के संविधान में सुनिश्चित किया गया, तो यह किया गया एक राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत का अंग है। यह एक भारतीय संविधान के के निम्नोक्त भागों में से किस एक न्यायपालिका तथा कार्यपालिका का पार्थक्य का प्रावधान है? तो प्रावधान है दोस्तों राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत का। भारतीय संविधान में राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत को किस मुख्य कारण से सम्मिलित किया गया है? तो किया गया है कल्याणकारी राज्य की स्थापना के लिए। मूलभूत संविधान में कौन से भाग में राज्य लोक कल्याण की संकल्पना सम्मिलित की गई है? तो यह की गई है दोस्तों राज्य के नीति निर्देशक तत्व में। संविधान का कौन सा अंश भारत के नागरिकों को आर्थिक न्याय प्रदान करने का संकेत संकेत करता है? तो करता है राज्य के नीति निर्देशक तत्व। निम्नांकित में से कौन सा राज्य नीति का नी, नीति का निर, नीति निर्देशक सिद्धांत नहीं है? तो यह नहीं है दोस्तों निजी संपत्ति की समाप्ति, यह नहीं है। राज्य के नीति निर्देशक तत्व नहीं है नहीं है, वैज्ञानिक मनोभाव के विकास का नहीं है। राज्य के नीति निर्देशक तत्व में क्या शामिल है जो मूल अधिकार में नहीं है? तो कुटीर उद्योग को प्रोत्साहन है। किसी नीति निर्देशक सिद्धांत को प्रायः समाजवादी माना जाता है ग्राम पंचायतों की स्थापना के लिए। निम्नलिखित निर्देशक सिद्धांतों में से वह सिद्धांत कौन सा है जिसे गांधीवादी सिद्धांत कहा गया है? तो है स्वशासन के प्रभावी एकलों के रूप में ग्राम पंचायतों का संगठन। नीति निर्देशक तत्व का महत्व किसके लिए है? तो है राज्य के लिए। नीति निर्देशक तत्व का महत्व राज्य के लिए है। भारत के किस राज्य में समान नागरिक संहिता लागू है? तो लागू है गोवा में। राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों के अनुसार किस आयु तक के बच्चों को निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा देने की आशा की जाती है? तो यह की जाती है चौदह वर्ष तक के बच्चों को। राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत किस किस प्रकार मौलिक अधिकारों से भिन्न है? तो राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत प्रवर्तनीय नहीं है, जबकि मूल अधिकार प्रवर्तनीय है। भारतीय संविधान के कौन से संशोधन अधिनियम द्वारा टकराव की दशा में राष्ट्र की राज्य की नीति निर्देशक तत्वों को मूल अधिकारों पर वरीयता प्रदान की गई है? तो बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम के द्वारा की गई है। भारतीय संविधान के अंतर्गत कल्याणकारी राज्य की अवधारणा निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद में वर्णित है? तो दोस्तों वर्णित है अनुच्छेद अड़तीस में। समान न्याय और निःशुल्क विधि सहायता का प्रावधान संविधान के किस अनुच्छेद में है? तो है अनुच्छेद उनतालीस ए में। भारतीय संविधान के निम्नलिखित अनुच्छेदों में से कौन सा अनुच्छेद राज्य सरकारों को ग्राम पंचायतों को संगठित करने का निर्देश देता है? तो देता है अनुच्छेद चालीस। भारतीय नागरिकों के लिए एक समान सिविल संहिता प्राप्त करने की बात कही गई है तो अनुच्छेद चौवालीस में कही गई है। संविधान के किस अनुच्छेद में न्यायपालिका का कार्यपालिका से पृथक्करण का उल्लेख किया गया है? तो अनुच्छेद 50 में किया गया है। राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों में से किस अनुच्छेद का संबंध अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा के संवर्धन से है? तो यह है दोस्तों अनुच्छेद इक्यावन में। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा निम्न दुर्बल वर्गों को शिक्षा संबंधी सुरक्षा प्रदान की गई? तो यह प्रदान की गई अनुच्छेद छियालीस में। काम करने के अधिकार को राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद के अंतर्गत रखा गया है? तो अनुच्छेद इकतालीस के अंतर्गत रखा गया है। से सूची को चलिए सूची वन को सूची टू से सुमेलित करना है। सूची वन में है संविधान का अनुच्छेद और सूची टू में है उसके विषय। तो इसका हो जाएगा दोस्तों अनु अनुच्छेद चालीस ग्राम पंचायत का गठन है विषय। अनुच्छेद इकतालीस में काम करने का अधिकार, अनुच्छेद चौवालीस में समान नागरिकता नागरिक संहिता है और अनुच्छेद अड़तालीस में कृषि एवं पशुपालन है। ऑप्शन ए क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। निम्नलिखित में से कौन सा या राज्य राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में शामिल हैं? तो शामिल है मादक पेयों और स्वास्थ्य के लिए हानिकारक औषधियों के लिए औषधि प्रयोजन के प्रयोजनों से भिन्न उपयोग का प्रतिषेध है।
ऑप्शन बी राइट होगा। निम्नलिखित में से कौन सा एक राज्य के नीति निर्देशक तत्वों का उद्देश्य नहीं है? तो उद्देश्य नहीं है एक धार्मिक राज्य की स्थापना करना। इनमें से कौन राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों में सम्मिलित नहीं है? तो यह सम्मिलित नहीं है दोस्तों, सूचना का अधिकार में सम्मिलित नहीं है नीति निर्देशक सिद्धांतों में। निम्नलिखित में से कौन सा एक संविधान के बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा नीति निर्देशक तत्वों में नहीं जोड़ा गया था? तो सभी नागरिकों के लिए समान आचार संहिता यह जोड़ यहीं से नहीं जोड़ा गया था बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा। भारत के कल्याणकारी राज्य होने का विचार पाया जाता है तो पाया जाता है दोस्तों संविधान की प्रस्तावना में और मौलिक अधिकारों में, सॉरी संविधान की प्रस्तावना में और नीति निर्देशक तत्वों में पाया जाता है। ऑप्शन डी क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, ए और सी दोनों सही हैं। भारतीय संविधान में प्रतिष्ठापित राज्य की नीति निर्देशक तत्वों के अंतर्गत निम्नलिखित प्रावधानों पर विचार कीजिए। तो ये हो जाएगा दोस्तों भारतीय पंचायतों का संगठित करना और ग्रामीण क्षेत्रों में कुटीर उद्योगों को प्रोत्साहित करना। ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। राज्य के नीति निर्देशक तत्व सहज अध्ययन के लिए निम्न में से कौन से भागों में विभाजित किए जा सकते हैं? तो यह विभाजित किए जा सकते हैं समाजवादी, उदार बौद्धिकतावादी और गांधीवादी, तीनों में। उपयुक्त तो सभी राइट आंसर होगा। निम्नलिखित में से कौन सा एक भारत के संविधान में यथा प्रतिष्ठापित राज्य की नीति निर्देशक तत्व का भाग नहीं है? तो स्वीय विधि पर्सनल लॉ का संरक्षण नहीं, भाग नहीं है नीति निर्देशक तत्व का। चलिए दोस्तों मूल कर्तव्य से क्वेश्चंस देखते हैं। भारतीय संविधान में मूल कर्तव्यों को शामिल करने का विचार किस देश के संविधान से लिया गया है? तो पूर्व सोवियत संघ से लिया गया है। निम्नलिखित में से किस समिति ने मौलिक कर्तव्यों को शामिल करने की अनुशंसा की थी? तो यह की थी स्वर्ण सिंह समिति ने। निम्नलिखित में से किस वर्ष संविधान में मूल कर्तव्यों को अंतः स्थापित किया गया था? यह किया गया था दोस्तों याद रखिएगा 1976 में। मौलिक कर्तव्यों को निर्धारित किया गया तो बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा किया गया था। बयालीसवें संविधान संशोधन के उप आचार आदर्शों को किस नाम से जाना जाता है? तो जाना जाता है मौलिक कर्तव्य के नाम से। 1976 के बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा संविधान में नागरिकों के लिए कितने मौलिक कर्तव्य निश्चित किए गए थे? किए गए थे दोस्तों 10 मौलिक कर्तव्य निश्चित किए गए थे। संविधान के किस भाग में मूल कर्तव्यों के अध्याय को जोड़ा गया? जोड़ा गया था भाग चार का में जोड़ा गया था। संविधान, भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्यों की सूची निम्नलिखित में से किस भाग के रूप में जोड़ी गई थी? तो जोड़ी गई थी चार, भाग चार के रूप में। भारत के संविधान के किस अनुच्छेद में मौलिक कर्तव्य की चर्चा की गई है? तो अनुच्छेद इक्यावन ए में की गई है। वर्तमान में संविधान में कुल कितने मूल कर्तव्यों का उल्लेख है? तो उल्लेख है दोस्तों ग्यारह मूल कर्तव्यों का। किस संविधान संशोधन संशोधन अधिनियम द्वारा संविधान में मूल कर्तव्यों का सम्मिलित किया गया है? तो बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम के द्वारा किया गया है। मौलिक कर्तव्यों को संविधान में सम्मिलित किए जाने का प्रायोजन है तो विनाशक एवं असंवैधानिक गतिविधियों को नियंत्रित करना। संविधान में उल्लिखित मौलिक कर्तव्य किसके लिए हैं?
सभी नागरिकों के लिए हैं। मौलिक कर्तव्यों की अवहेलना करने वालों को दंड देने की व्यवस्था नहीं है। भारत के प्रत्येक नागरिक का कर्तव्य होगा प्राकृतिक पर्यावरण का संरक्षण एवं सुधार। उपरोक्त कथन भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में संदर्भित हैं? तो अनुच्छेद इक्यावन ए में संदर्भित हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक मौलिक कर्तव्य नहीं है? तो मौलिक कर्तव्य नहीं है दोस्तों, करों की अदायगी एक मौलिक कर्तव्य नहीं है। निम्नलिखित में से कौन सा एक मौलिक कर्तव्य नहीं है? तो मौलिक कर्तव्य निम्न में से नहीं है। धर्मनिरपेक्षता का पालन करना मौलिक कर्तव्य नहीं है। निम्नलिखित में से भारत में मौलिक कर्तव्य कौन सा है? तो हमारी मिलीजुली संस्कृति की समृद्ध विरासत को संरक्षित करना व महत्व प्रदान करना मौलिक कर्तव्य है। निम्नलिखित में से कौन सा मौलिक कर्तव्य नहीं है? तो मौलिक कर्तव्य नहीं है दोस्तों, राष्ट्रीय उद्यमों का संरक्षण करना मौलिक कर्तव्य नहीं है। भारतीय संविधान में नागरिकों के मूल कर्तव्य के अंतर्गत सम्मिलित नहीं है। तो धर्मनिरपेक्षता को बढ़ावा देना सम्मिलित नहीं है। भारत के संविधान के अनुसार भारतीय नागरिकों के मूल कर्तव्य निम्नलिखित में से क्या हैं? तो राष्ट्रगान, ध्वज आदि का सम्मान, वैज्ञानिक प्रवृत्ति का विकास, राष्ट्रीय एवं सांस्कृतिक विरासत का संरक्षण, परीक्षण उपयुक्त सभी हैं। भारत के संविधान में भारत के नागरिकों के मूल कर्तव्यों के रूप में निम्नलिखित में से किसकी गणना नहीं की गई है? तो अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा को बढ़ावा देना की गणना नहीं की गई है। छियासीवां संविधान संशोधन अधिनियम 2002 के माध्यम से निम्नलिखित में से किस एक को मूल कर्तव्य के रूप में सम्मिलित किया गया है? तो किया गया है दोस्तों 6 से 14 वर्ष की आयु के बीच के बच्चों को शिक्षा के अवसर प्रदान करना। चलिए दोस्तों भारतीय संसद से क्वेश्चंस देखते हैं। भारत की संघीय व्यवस्थापिका को किस नाम से जाना जाता है? तो जाना जाता है दोस्तों संसद के नाम से। भारतीय संसद के कितने सदन होते हैं? तो दो सदन होते हैं। संसद के किस सदन को प्रतिनिधि सभा भी कहा जाता है? तो यह कहा जाता है लोकसभा को। लो संसद का लोकप्रिय सदन है तो संसद का लोकप्रिय सदन लोकसभा है। संसद का स्थायी सदन है तो संसद का स्थायी सदन राज्यसभा है। भारत भारत की संसद में निम्नलिखित शामिल हैं तो भारत की संसद में राष्ट्रपति, राज्यसभा व लोकसभा शामिल हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रावधान भारतीय संविधान के अंतर्गत संसद के सदस्यों के विशेषाधिकारों तथा उन्मुक्तियों को निर्धारित करता है? तो अनुच्छेद 105 निर्धारित करता है। निम्नलिखित में से कौन संसद का अनन्य भाग नहीं है? तो संसद का अनन्य भाग उपराष्ट्रपति नहीं है। भारत के संविधान में कहा गया है कि भारत की संसद के तीन अंग होते हैं। इनमें से एक अंग है लोकसभा, दूसरा अंग है राज्यसभा और जबकि तीसरा अंग है तो तीसरा अंग है दोस्तों राष्ट्रपति। भारतीय संसद के कितने अंग हैं? तो तीन अंग हैं भारतीय संसद के, याद रखिएगा। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में कहा गया है कि संघ के लिए एक संसद होगी जो राष्ट्रपति और दोनों सदनों से मिलकर बनेगी? तो अनुच्छेद उन्यासी में कहा गया है। निम्नलिखित कथनों में कौन असत्य है? तो राज्यसभा एक अस्थायी सदन है, यह असत्य है, जबकि राज्यसभा स्थायी सदस्य सदन है। निम्नलिखित कथनों में से कौन सही है? तो इसमें से सही है लोकसभा भारतीय जनता की प्रतिनिधि सभा है, सही है। राज्यसभा संसद का उच्च सदन है। राज्यसभा राज्यों का प्रतिनिधित्व करता है। उपयुक्त सभी सही हैं। संसद का निम्न सदन एवं उच्च सदन क्रमशः हैं, तो क्रमशः लोकसभा एवं राज्यसभा हैं। संसद को भंग करने के लिए कौन सक्षम है? तो राष्ट्रपति सक्षम है संसद को भंग करने के लिए। भारतीय संसद की संप्रभुता प्रति, प्रतिबंध, प्रतिबंधित है, तो न्यायिक न्यायिक समीक्षा से प्रतिबंधित है। संसद के कितने सत्र होते हैं? तो संसद के बजट सत्र, मानसून सत्र, शीतकालीन सत्र, उपयुक्त सभी सत्र होते हैं। संसद के दो क्षेत्रों के बीच अधिकतम कितना अंतराल दिया जा सकता है? तो दोस्तों छः महीने का अंतराल दिया जा सकता है। संसद के दोनों सदनों का संयुक्त अधिवेशन आयोजित होता है, तो दोनों सदनों का संयुक्त अधिवेशन एक ऐसे विधेयक पर विचार करने और उसे पारित करने के लिए जिस पर दोनों सदनों में मतभेद हो। निम्नलिखित कूटों में सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ऑप्शन डी सही हो जाएगा, केवल चौथा सही है। भारतीय संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक किस संबंध में होती है? तो यह होती है साधारण विधेयक में। साधारण विधेयक से संबंधित गतिरोध को दूर करने के लिए संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक कौन बुलाता है? तो यह बुलाता है दोस्तों राष्ट्रपति। लोकसभा व राज्यसभा की संयुक्त बैठक कब होती है? तो संयुक्त बैठक होती है लोकसभा एवं राज्यसभा में मतभेद होने पर। संसद के दोनों सदनों के साथ साथ बैठने पर निम्न होता है, तो होता है कि एक बिल जिस पर दोनों सदन सहमत ना हो उस पर विचार करना और पास होना होता है। यदि किसी सामान्य विधेयक पर राज्यसभा और लोकसभा के बीच गतिरोध आता है तो उसका समाधान कौन करेगा? तो उसका समाधान संसद का संयुक्त सत्र करेगा। स्वतंत्र भारत के संसदीय इतिहास में अभी तक कितनी बार संयुक्त बैठक बुलाई गई है? तो अभी तक तीन बार संयुक्त बैठक बुलाई गई है। क्या राष्ट्रपति या उपराष्ट्रपति कभी संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता करते हैं? तो जी कभी नहीं करते हैं। संसद के दोनों सदनों के संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता कौन करता है? तो इसकी अध्यक्षता लोकसभा अध्यक्ष करते हैं। संसद के संयुक्त बैठक को कौन संबोधित करता है? तो संबोधित करता है राष्ट्रपति। भारत की संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक बैठकें किसके किस लिए आयोजित की जाती हैं? तो उस विधेयक पर विचार करने तथा उसे पारित करने के लिए जिस पर दोनों में मतभेद होता है। संसद के संयुक्त अधिवेशन में विधेयक पारित होता है तो पारित होता है जब दोनों सदनों के कुल उपस्थित तथा मतदाता सदस्यों के सामान्य बहुमत के द्वारा पारित होता है। संविधान संशोधन प्रस्ताव के संबंध में दोनों सदनों में मतभेद होने की स्थिति में प्रस्ताव गिर जाएगा। संसद की कार्यवाही सूची में प्रथम विषय होता है, तो प्रथम विषय होता है दोस्तों प्रश्नकाल का। कौन सी प्रथा संसदीय प्रणाली को भारत की देन है? तो शून्यकाल भारत की देन है। संसद के किसी सदस्य की सदस्यता तब समाप्त समझी जाती है जब वह बिना सदन को सूचित किए अनुपस्थित रहता है, तो साठ दिन तक बिना सूचित किए अनुपस्थित रहता है तब उसकी सदस्यता समाप्त समझी जाती है। एक वर्ष से कम से कम एक वर्ष में कम से कम कितनी बार संसद की बैठक होना आवश्यक है? तो कम से कम चार बार बैठक होना आवश्यक है।
सॉरी कम से कम कम से कम दो बार बैठक होना आवश्यक है। नीचे दिए हुई सारणी पर ध्यान दीजिए। संसद भारत की दी है, फिर पहला दिया है राज्यसभा और दूसरा लोकसभा। राज्यसभा के अंतर्गत ढाई सौ से अनधिक सदस्य और ढाई सौ से अनधिक सदस्य बारह नाम निर्देशित होते हैं और दो सौ अड़तीस से अनधिक राज्यों और संघ राज्य का क्षेत्रों के प्रतिनिधि। और लोकसभा के अंतर्गत पाँच सौ बावन से अनधिक सदस्य, जिसमें कि 530 से अनधिक राज्यों के प्रतिनिधि और दो से अनधिक नाम निर्देशित एंग्लो इंडियन होते हैं। और एक्स में क्या होगा, क्वेश्चन हमसे पूछा है। तो एक्स में, तो दोस्तों एक्स में हो जाएगा संघ राज्य क्षेत्र के 20 से अनाधिक प्रतिनिधित्व एक्स में हो जाएगा, ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। भारत के संविधान में निम्नलिखित में से क्या कथित है? तो भारत के संविधान में कथित है संसद राष्ट्रपति और दो सदनों से मिलकर बनेगी। निम्न विधेयकों में से किसका एक भारतीय संसद के दोनों सदनों द्वारा अलग अलग विशेष बहुमत से पारित होना आवश्यक है? तो संविधान संशोधन विधेयक अलग अलग बहु विशेष बहुमत से पारित होना आवश्यक है। सांसदों के वेतन का निर्णय कौन करता है? तो यह करता है दोस्तों संसद करता है। संसद के कुल सदस्यों का कितना भाग वैधानिक चैम्बर की मीटिंग बुलाने के लिए आवश्यक गणपूर्ति कोरम है? तो यह है दोस्तों एक बटा दस है। संसदीय प्रणाली वाली सरकार को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो यह जाना जाता है संघीय सरकार के नाम से। भारत की संसद के बारे में निम्नलिखित में से क्या सही नहीं है? तो लोकसभा में मनोनीत सदस्य नहीं होते, या गलत है या सही नहीं है। संविधान लागू होने के बाद सर्वप्रथम त्रिशंकु संसद हंग पार्लियामेंट का गठन कब हुआ था? तो हुआ था उन्नीस सौ नवासी में। अस्थायी संसद भारत में कब तक अस्तित्व में रही थी? तो 17 अप्रैल उन्नीस सौ बावन तक अस्तित्व में रही थी। भारत में पार्लियामेंट का उद्घाटन कब हुआ था? तो हुआ था 1927 में। संसद के दोनों सदनों का सत्रावसान कौन करता है? तो यह करता है राष्ट्रपति। संसद के किन सदस्यों को गैर सरकारी सदस्य कहा जाता है? तो मंत्री के अलावे अन्य प्रत्येक सांसद को कहा जाता है। भारत सरकार के निर्णय अनुसार संसद का एक सदस्य अपने क्षेत्र का विकासात्मक कार्यक्रम हेतु कितनी राशि खर्च कर सकता है? तो पाँच करोड़ रुपए खर्च कर सकता है। संसद, किसी संसद सदस्य की अयोग्यता के संदर्भ में निर्णय कौन करता है? तो राष्ट्रपति करता है। भारत की संचित निधि से धन निर्गम का पर किसका नियंत्रण होता है? तो संसद का नियंत्रण होता है। चलिए दोस्तों राष्ट्रपति से क्वेश्चंस देखते हैं। भारतीय संविधान के अनुसार देश का प्रथम नागरिक कौन होता है? तो राष्ट्रपति होता है देश का प्रथम नागरिक। भारतीय संविधान के अनुसार संघ की कार्यपालिका शक्तियां किसमें निहित होती हैं? तो राष्ट्रपति में निहित होती हैं। भारतीय संविधान के अनुसार देश की तीनों सेनाओं का अध्यक्ष कौन होता है? तो राष्ट्रपति होता है। भारत का राष्ट्रपति होता है तो राज्य का संवैधानिक अध्यक्ष होता है भारत का राष्ट्रपति। भारतीय सशस्त्र सेनाओं का सर्वोच्च कमांडर कौन होता है? तो सर्वोच्च कमांडर राष्ट्रपति होता है। भारत के राष्ट्रपति के लिए आवश्यक योग्यता नहीं है।
तो वह संसद के किसी सदन का सदन का सदस्य हो, यह आवश्यक नहीं है। भारत के राष्ट्रपति निर्वाचित होने के पात्र बनने के लिए किसी व्यक्ति की आयु पूर्ण होनी चाहिए तो 35 वर्ष पूर्ण होनी चाहिए। राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार के लिए अधिकतम आयु कितनी होनी चाहिए? अधिकतम आयु की कोई सीमा नहीं है। एक व्यक्ति राष्ट्रपति पद के लिए अधिकतम कितनी बार निर्वाचित हो सकता है? तो कोई सीमा नहीं है। राष्ट्रपति का निर्वाचन किस प्रकार से होता है? तो अप्रत्यक्ष रूप से होता है राष्ट्रपति का निर्वाचन। राष्ट्रपति पद से के निर्वाचन हेतु कौन सी पद्धति अपनाई जाती है? तो अपनाई जाती है समानुपातिक प्रतिनिधित्व एवं एकल संक्रमणीय मत पद्धति अपनाई जाती है। राष्ट्रपति पद के चुनाव संबंधी विवाद को किसे निर्देशित किया जाता है? तो उच्चतम न्यायालय को निर्देशित किया जाता है। राष्ट्रपति के चुनाव के लिए प्रस्तावक एवं अनुमोदकों की कम से कम कितनी संख्या होनी चाहिए? तो कम से कम पचास पचास की संख्या होनी चाहिए। भारत का राष्ट्रपति निर्वाचित होने के लिए निम्न में से कौन सी बात अयोग्यता मानी जाती है? तो अयोग्यता मानी जाती है कि कोई लाभ का पद ग्रहण किए हुए हो। भारत में राष्ट्रपति का चुनाव किया जाता है तो राष्ट्रपति का चुनाव एकल हस्तांतरीय मत पद्धति के द्वारा किया जाता है। राष्ट्रपति पद का चुनाव संचालित किया जाता है तो निर्वाचन आयोग के द्वारा किया जाता है। भारत में किसके चुनाव में आनुपातिक प्रतिनिधित्व चुनाव प्रणाली अपनाई जाती है? तो राष्ट्रपति के द्वारा अपनाई जाती है। राष्ट्रपति चुनाव संबंधी मामले किसके पास भेजे जाते हैं? तो यह भेजे जाते हैं उच्चतम न्यायालय के पास। किस अनुच्छेद के तहत राष्ट्रपति तथा उपराष्ट्रपति के निर्वाचन से संबंधित विवाद का निर्णय उच्चतम न्यायालय द्वारा करने का प्रावधान संविधान में किया गया है? तो यह किया गया है अनुच्छेद इकहत्तर में। राष्ट्रपति पद के उम्मीदवारों को चुनाव प्रचार हेतु कितना समय मिलता है? तो दो सप्ताह का समय मिलता है। भारत के राष्ट्रपति का चुनाव कितने वर्षों के लिए होता है? तो पाँच वर्षों के लिए होता है, पाँच वर्ष के लिए होता है। और किस अनुच्छेद के तहत राष्ट्रपति अपने पद ग्रहण करने की तिथि से पाँच वर्ष की अवधि तक अपने पद पर बना रह सकता है? तो यह है अनुच्छेद छप्पन के तहत। राष्ट्रपति के चुनाव के निर, निर्वाचक मंडल में होते हैं। तो निर्वाचक मंडल में दोस्तों संसद के दोनों सदनों तथा विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य होते हैं। भारत के राष्ट्रपति के निर्वाचन के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो सही नहीं है सभी राज्य विधानसभाओं के सदस्य निर्वाचक मंडल के सदस्य होते हैं, इसलिए उस विधान उस समय राष्ट्रपति का निर्वाचन नहीं हो सकता जब एक या दो विधानसभाएं भंग हों। यह भी गलत है। और संसद के दोनों सदनों के सदस्यों का मत मूल्य सभी राज्य विधानसभाओं के संयुक्त मत मूल्य से कहीं अधिक होता है, ये भी गलत है। और कोई उम्मीदवार यदि मतों का बहुमत प्राप्त कर लेता है तो वह स्वतः ही निर्वाचित नहीं हो जाता, यह भी गलत है। राष्ट्रपति के निर्वाचन के संबंध में यदि कोई विवाद हो तो सर्व सर्वोच्च न्यायालय के क्षेत्राधिकार में नहीं आता, यह भी गलत है। उपयुक्त सभी क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। भारत के राष्ट्रपति को उसके पद से हटाया जा सकता है, तो उसके पद से हटाया जा सकता है दोस्तों संसद के द्वारा। भारत के राष्ट्रपति को पद से हटाने की प्रक्रिया है, तो प्रक्रिया है दोस्तों संसद द्वारा महाभियोग। संविधान के उल्लंघन के लिए राष्ट्रपति के विरुद्ध अभियोग कार्यवाही किसमें शुरू की जा सकती है? तो संसद संसद के किसी भी सदन में शुरू की जा सकती है। राष्ट्रपति को हटाया जा सकता है तो महाभियोग के द्वारा हटाया जा सकता है राष्ट्रपति को। राष्ट्रपति पर महाभियोग किस आधार पर लगाया जा सकता है? तो संविधान के अतिक्रमण करने पर लगाया जा सकता है। राष्ट्रपति पर महाभियोग की प्रक्रिया किस देश के संविधान से ली गई है? तो ली गई है अमेरिका के संविधान से। भारत भारतीय राष्ट्रपति को किस परिस्थिति में अपने पद से त्याग पत्र देना पड़ता है? तो यह देना पड़ता है दोस्तों महाभियोग लगने पर, कार्यकाल पूरे होने पर। पहले भारत के राष्ट्रपति को उनके पद से कौन हटा सकता है? तो यह हटा सकता है दोस्तों संसद द्वारा महाभियोग लगाकर। राष्ट्रपति पर महाभियोग का आरोप एक संकल्प के रूप में संसद के किसी भी सदन में लाया जा सकता है। यह कम से कम कितने दिन की लिखित सूचना के बाद प्रस्तुत किया जाना चाहिए? तो यह चौदह दिन की लिखित सूचना के बाद प्रस्तुत किया जाना चाहिए। सदन में राष्ट्रपति के विरुद्ध महाभियोग प्रस्ताव पास करने के लिए कितने सदस्यों का समर्थन चाहिए? तो आ, सदन के कुल सदस्यों में से कम से कम दो तिहाई सदस्यों का बहुमत चाहिए। भारत के राष्ट्रपति का कार्य अवधि की समाप्ति के पूर्व भी पद, पद से हटाया जा सकता है। तो हटाया जा सकता है दोस्तों महाअभियोग के द्वारा हटाया जा सकता है। किसी व्यक्ति के राष्ट्रपति के रूप में चुनाव को अवैध घोषित किए जाने की स्थिति में उसके द्वारा अपना चुनाव अवैध घोषित किए जाने के पूर्व के कृत्यों की संवैधानिकता होगी। तो यह होगी दोस्तों यह कृत्य विधि मान्य होंगे। भारत के राष्ट्रपति को महाभियोग द्वारा हटाया जा सकता है, किंतु महाभियोग की प्रक्रिया को दोषपूर्ण कहकर आलोचना की जाती है। प्रक्रिया में कौन सा दोष नहीं है? तो प्रक्रिया में दोष नहीं है दोस्तों की राष्ट्रपति राज्यसभा के रिक्त स्थानों पर अपने समर्थकों को मनोनीत करके दो तिहाई बहुमत से अपने विरुद्ध महाभियोग पारित करने को असंभव बना सकता है। राष्ट्रपति को निम्नलिखित में से कौन पद और गोपनीयता की शपथ दिलाता है? तो यह दिलाता है दोस्तों, याद रखिएगा, भारत का मुख्य न्यायाधीश। राष्ट्रपति संविधान के किस अनुच्छेद के तहत भारत के मुख्य न्यायाधीश के समक्ष शपथ ग्रहण करता है? तो शपथ ग्रहण करता है दोस्तों अनुच्छेद साठ के तहत। मुख्य न्यायाधीश की अनुपस्थिति में राष्ट्रपति किसके समक्ष शपथ लेता है? तो यह शपथ लेता है दोस्तों सर्वोच्च न्यायालय के वरिष्ठ न्यायाधीश के समक्ष। यदि राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति दोनों देश के बाहर हैं तो उस स्थिति में उनके कार्यभार का को कौन ग्रहण करेगा? तो उनके कार्यभार को ग्रहण करेगा सर्वोच्च न्यायालय के सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश करेंगे। यदि भारत के राष्ट्रपति त्याग पत्र देना चाहते हैं तो वह अपना त्याग पत्र किसको देंगे? तो वो भारत के उपराष्ट्रपति को देंगे।
राष्ट्रपति के त्याग पत्र की सूचना उपराष्ट्रपति किसको देता है? तो लोकसभा अध्यक्ष को देता है। भारत के राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति की मृत्यु की स्थिति में भारत के राष्ट्रपति के रूप में कौन कार्य करेगा? तो कार्य करेगा दोस्तों भारत के मुख्य न्यायाधीश कार्य करेंगे। यदि मृत्यु, त्यागपत्र अथवा हटाए जाने की स्थिति में भारत के राष्ट्रपति का पद रिक्त हो जाए तो उस पद का कार्यभार कौन संभालेगा? तो उस पद का कार्यभार संभालेंगे उपराष्ट्रपति। जब राष्ट्रपति मृत्यु, त्यागपत्र, पदच्युत या अन्य कारणों से अपने कर्तव्य को नहीं निभा सकते तो उपराष्ट्रपति कितने समय तक राष्ट्रपति के रूप में कार्य कर सकते हैं? तो कर सकते हैं छः महीने तक। निम्नलिखित में से कौन से राष्ट्रपति पूर्व में केंद्रीय गृह मंत्री थे? तो पूर्व में केंद्रीय गृह मंत्री थे ज्ञानी जैल सिंह, पूर्व में गृह मंत्री थे, फिर राष्ट्रपति बने। भारत के राष्ट्रपति निर्वाचित होने से पूर्व निम्न में से कौन उपराष्ट्रपति नहीं थे? तो निम्न में से दोस्तों याद रखिएगा, निम्न में से उपराष्ट्रपति नहीं थे ज्ञानी जैल सिंह। भारत के चौथे राष्ट्रपति थे तो भारत के चौथे भारत के चौथे राष्ट्रपति थे दोस्तों वीवी गिरी भारत के चौथे राष्ट्रपति थे। सबसे लंबे समय तक भारत के राष्ट्रपति रहे हैं तो सबसे लंबे समय तक रहे हैं डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। भारत का राष्ट्रपति चुने जाने वाले प्रथम गैर कांग्रेसी उम्मीदवार कौन थे? तो प्रथम गैर कांग्रेसी उम्मीदवार थे वीवी गिरी थे प्रथम गैर कांग्रेसी उम्मीदवार। भारतीय राष्ट्रपति के सर्वसम्मति के से चुने जाने का अभी तक एकमात्र उदाहरण है तो एकमात्र उदाहरण है नीलम संजीव रेड्डी। निम्नलिखित में से कौन कभी भारत का राष्ट्रपति नहीं रहा है? तो सी राजगोपालचारी कभी राष्ट्रपति नहीं रहे हैं। स्वतंत्र भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? तो यह थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। निम्नलिखित में से कौन लगातार दो बार राष्ट्रपति रहे थे? तो दो बार राष्ट्रपति रहे थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। भारतीय संविधान की कौन भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राष्ट्रपति के पद के लिए पुनः निर्वाचन की योग्यताएं निर्धारित करता है? तो यह निर्धारित करता है दोस्तों अनु अनुच्छेद सत्तावन निर्धारित करता है। जनता पार्टी के शासन के दौरान भारत के राष्ट्रपति थे तो भारत के राष्ट्रपति थे एन संजीव रेड्डी थे उस टाइम पे जनता पार्टी के शासन के दौरान। भारत के किस राष्ट्रपति की मृत्यु कार्यकाल पूरा करने से पूर्व हो गई थी? तो कार्यकाल पूरा करने से पूर्व मृत्यु हो गई थी डॉक्टर जाकिर हुसैन की। भारतीय संघ के प्रतिरक्षा बलों का सर्वोच्च समादेश निम्नलिखित में से किसमें निहित होता है? तो यह निहित होता है राष्ट्रपति में निहित होता है। निम्नलिखित में से कौन भारत का राष्ट्रपति किसकी नियुक्ति नहीं करता? भारत का राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति का नियुक्ति नहीं करता है। निम्नलिखित में से किसकी नियुक्ति भारत का राष्ट्रपति करता है? तो भारत का राष्ट्रपति नियुक्ति करता है दोस्तों भारत का महान्यायवादी का, नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक का और एक राज्य के राज्यपाल का नियुक्ति करता है भारत का राष्ट्रपति। उपरोक्त तो सभी राइट आंसर होगा। केंद्रीय मंत्रिमंडल के मंत्रियों की नियुक्ति कौन करता है? तो यह नियुक्ति करता है दोस्तों प्रधानमंत्री की सलाह पर राष्ट्रपति। निम्नलिखित में से किसकी नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति के द्वारा नहीं होती है? तो भारत के राष्ट्रपति के द्वारा लोकसभा अध्यक्ष की नियुक्ति नहीं होती है। भारत के सर्व राष्ट्रपति की मर्जी निम्न तक निम्नलिखित में से कौन अपने पद पर रह सकता है? तो अपने पद पर रह सकता है दोस्तों, राज्यपाल रह सकता है। निम्नलिखित में से किसे राष्ट्रपति नियुक्त नहीं, नहीं करता है? तो राष्ट्रपति दोस्तों योजना आयोग को नियुक्त नहीं करता है। वित्त बिल के के लिए किसकी पूर्व स्वीकृति आवश्यक है? तो भारत के राष्ट्रपति की स्वीकृति आवश्यक है। किसी भी अभियुक्ति की फांसी की सज़ा को बदलने या कम करने का अधिकार किसे दिया जाता है? किसे दिया गया है? तो राष्ट्रपति को ही दिया गया है। राष्ट्रपति द्वारा लोकसभा और राज्यसभा में मनोनीत सदस्यों की कुल संख्या कितनी होती है? तो चौदह होती है। भारत के राष्ट्रपति को यह अधिकार प्राप्त नहीं है कि वह न्यायालय के न्यायाधीश को हटाएं। किसी विधि के प्रश्न पर सर्वोच्च न्यायालय से परामर्श लेने का अधिकार किसको है? तो यह अधिकार राष्ट्रपति को है। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राष्ट्रपति को उच्चतम न्यायालय से परामर्श लेने की शक्ति प्रदान करता है? तो अनुच्छेद 143 143 प्रदान करता है। संसद के सदनों को बुलाने की शक्ति किसके पास है? तो यह शक्ति है दोस्तों राष्ट्रपति के पास। राष्ट्रपति को कौन सहाय एवं मंत्रणा देता है? तो राष्ट्रपति को संघीय मंत्रिपरिषद सहाय एवं मंत्रणा देते हैं। भारत के राष्ट्रपति ने आर्थिक संकट की घोषणा कब की थी? तो भारत के राष्ट्रपति ने आर्थिक संकट की घोषणा कभी नहीं की है। विदेशों में को भेजे जाने वाले विभिन्न संसदीय प्रतिनिधि मंडलों के लिए व्यक्तियों का नामांकन निम्नलिखित में से कौन करता है? तो राष्ट्रपति करता है। भारत के राष्ट्रपति, भारत के निम्नलिखित में से किस मुख्य न्यायाधीश ने कुछ समय तक भारत के राष्ट्रपति के रूप में कार्य किया था? तो एम हिदायतुल्ला ने कार्य किया था। निम्नलिखित में से कौन राष्ट्रपति का कार्य नहीं है? तो निम्नलिखित में से कौन सा कार्य राष्ट्रपति नहीं है? किसी सत्र के अंतर्गत लोकसभा की बैठकें आहूत करना। विदेशी देशों के सभी राजदूतों का कमिश्नरों के प्रत्यय पत्र किसके द्वारा प्राप्त किए जा सकते हैं? तो प्राप्त किए जा सकते हैं राष्ट्रपति के द्वारा। राष्ट्रपति किस विधेयक को पुनर्विचार के लिए नहीं लौटा सकता है? तो नहीं लौटा सकता धन विधेयक को। यदि राष्ट्रपति द्वारा किसी विधेयक को पुनर्विचार के लिए लौटाया जाता है तो यह किस वीटो का प्रयोग करता है? तो यह प्रयोग करता है निलंब का, निलंबनकारी वीटो का प्रयोग करता है। राष्ट्रपति निम्न में से किस सूची के विषय में विषय पर अध्यादेश जारी कर सकता है? तो संघ व समवर्ती सूची पर अध्यादेश जारी कर सकता है। राष्ट्रपति किस सूची के विषयों पर अध्यादेश जारी नहीं कर सकता? तो राज्य सूची पर अध्यादेश जारी नहीं कर सकता। निम्नलिखित में से किस परिस्थिति में राष्ट्रपति अध्यादेश जारी नहीं कर सकता है? तो जब दोनों सत्र में हो तब अध्यादेश नहीं जारी कर सकता। जब कोई विधेयक संसद द्वारा पारित हो जाता है तो राष्ट्रपति को अधिकार है कि वह उसे वह उसे पुनर्विचार के लिए वापस भेज सकता है। भारत के राष्ट्रपति संसद के दोनों सदनों को प्रथम सत्र के प्रारंभ में कब संबोधित करते हैं? तो प्रतिवर्ष करते हैं और लोकसभा के लिए प्रत्येक आम चुनाव के बाद करते हैं। ऑप्शन सी सही हो जाएगा। संविधान के किस अनुच्छेद अनुच्छेद 124 के अंतर्गत राष्ट्रपति निम्नलिखित में से क्या कर सकता है? तो सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति कर सकता है। किसी मृत्युदंड पाए गए अपराधी को क्षमादान करने की शक्ति निम्नलिखित में से किसको किसको प्राप्त है? तो केवल राष्ट्रपति को प्राप्त है। अप्रत्याशित व्ययों की पूर्ति के लिए निम्नलिखित में से कौन भारत की आकस्मिक निधि से धन निकाल सकता है? तो राष्ट्रपति निकाल सकता है। निम्नलिखित में से कौन सा अधिकार भारत के राष्ट्रपति को प्राप्त नहीं है? तो उच्चतम न्यायालय तथा उच्च न्यायालय के अधिकारों को हस्तगत करने का अधिकार नहीं है। किन किन परिस्थितियों में राष्ट्रपति संसद का संयुक्त अधिवेशन आहूत कर सकते हैं? तो एक सदन द्वारा पारित विधेयक को दूसरे सदन द्वारा रद्द कर देना, एक सदन द्वारा विधेयक में प्रस्तावित संशोधन दूसरे सदन द्वारा स्वीकार न किया जाना, एक सदन द्वारा विधेयक की प्राप्ति के छह माह तक कोई कार्रवाई न करना, उपयुक्त सभी परिस्थितियों में आहूत कर सकते हैं। किसी संस्तुति के आधार पर भारत का राष्ट्रपति भारत की आकस्मिक निधि से धन व्यय कर सकता है तो किसी भी संस्तुति की जरूरत नहीं होती है। संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत राष्ट्रपति संघीय मंत्रिपरिषद की सलाह मानने के लिए बाध्य है? तो अनुच्छेद चौहत्तर के अंतर्गत बाध्य है। युद्ध अथवा भारत पर आक्रमण होने की स्थिति में निम्नलिखित में से कौन से अंतिम रूप से आक्रमणकारी के विरुद्ध युद्ध की घोषणा कर सकता है? तो राष्ट्रपति अंतिम रूप से युद्ध की घोषणा कर सकता है। भारतीय संविधान के अनुसार भारत के राष्ट्रपति का यह कर्तव्य है कि वे निम्नलिखित में से किसको या किनको संसद के पटल पर रखवाएं? तो संघ वित्त आयोग की सिफारिशों को और नियंत्रक महालेखा परीक्षक के प्रतिवेदन को, राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग के प्रतिवेदन को। ऑप्शन सी क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। लोकसभा निम्नलिखित में से किसके द्वारा भंग की जाती है? तो लोकसभा भंग की जाती है प्रधानमंत्री के परामर्श के रा, से राष्ट्रपति द्वारा। राष्ट्रपति निम्नलिखित में से किस परिस्थिति में आपातकाल की उद्घोषणा कर सकता है? तो यह कर सकता है प्रधानमंत्री और मंत्री मंत्रिमंडल के लिखित परामर्श पर। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 123 के तहत अध्यादेशों को जारी करने की शक्ति निम्नलिखित में से किसके पास है? तो राष्ट्रपति के पास है। राष्ट्रपति किस स्थिति में अध्यादेश जारी कर सकता है? तो सदन के अधिवेशन न रहने की स्थिति में। राष्ट्रपति द्वारा जारी एक अध्यादेश सत्र के संसद के सत्र शुरू होने के बाद कितने समय तक रखा जाना आवश्यक है? तो यह आवश्यक है दोस्तों छः सप्ताह तक।
राष्ट्रपति अपनी क्षमादान शक्ति का प्रयोग निम्न में से किस प्रकार के दंड के मामले में कर सकता है? तो मृत्युदंड के मामले में कर सकता है, सैनिक अदालत द्वारा दिए गए दंड के मामले में भी कर सकता है। ऐसे मामलों में दिए गए दंड पर जो संघीय कार्यपालिका के क्षेत्राधिकार के अंतर्गत आते हों। उपरोक्त तो सभी क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। भारत के राष्ट्रपति के पास कौन सी वीटो शक्ति होती है? तो भारत के राष्ट्रपति के पास पूर्ण निषेध की शक्ति होती है, निलंबित निषेध की होती है, पॉकेट निषेध की होती है। उपरोक्त सभी वीटो शक्ति होती है। भारत के राष्ट्रपति ने जिस एकमात्र मामले में वीटो शक्ति का प्रयोग किया था, वीटो शक्ति, पॉकेट वीटो का प्रयोग किया था, वह था तो वह था दोस्तों भारतीय डाकघर संशोधन अधिनियम था। राष्ट्रपति को लोकसभा में किन दो सदस्यों को मनोनीत करना करने का अधिकार है? तो यह अधिकार है एंग्लो एंग्लो इंडियन को मनोनीत करने का। राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति की अनुपस्थिति में कौन कार्यभार ग्रहण करेगा? तो सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश करेगा। लोकसभा द्वारा पारित विधेयक यदि राष्ट्रपति लोकसभा को पुनर्विचार के लिए लौटाता है और लोकसभा उसे पूर्ववत पास करके राष्ट्रपति के पास भेज देती है तो राष्ट्रपति उस विधेयक को उस विधेयक को अनुमति देगा। अध्यादेश जारी करने का अधिकार राष्ट्र अध्यादेश जारी करने का अधिकार राष्ट्रपति का कौन सा अधिकार है? तो यह अधिकार है विधायी अधिकार। निम्नलिखित में से किसकी नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है? तो की जाती है दोस्तों वित्त आयोग के अध्यक्ष की नियुक्ति और संघ संघ राज्य क्षेत्र के मुख्यमंत्री की। ऑप्शन सी राइट आंसर होगा। निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्रपति के निर्वाचन का भाग है परंतु उसके महाभियोग अधिकरण का भाग नहीं है? तो यह नहीं है दोस्तों राज्यों की विधानसभाओं का। राष्ट्रपति के उम्मीदवार के लिए क्या आवश्यक नहीं है? तो पढ़ा लिखा होना आवश्यक नहीं है। राष्ट्रपति के निर्वाचन में राज्य का मुख्यमंत्री मतदान के लिए पात्र नहीं होता है यदि यदि वह राज्य विधानमंडल में उच्च सदन का सदस्य हो। भारत के राष्ट्रपति के पद से संबंधित निम्नलिखित में से कौन से कथन सही हैं? तो राष्ट्र राष्ट्रपति अध्यादेश प्रख्यापित तब भी कर सकता है जब संसद सत्र में हो और राष्ट्रीय को आंग्ल आंग्ल भारतीय समुदाय से दो सदस्य लोकसभा में नाम निर्देशित करने की शक्ति है। ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। भारत के एक गणतंत्र भारत एक गणतंत्र है, इसका अर्थ है, तो इसका अर्थ है दोस्तों भारत में वंशानुगत शासन नहीं है। भारत में राष्ट्रपति चुना जाता है तो निर्वाचित सांसदों व विधानसभा सदस्यों के द्वारा चुना जाता है। भारत के राष्ट्रपति के निर्वाचन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो दोस्तों प्रत्येक एमएलए के वोट का मूल्य अलग अलग राज्यों अलग अलग राज्य में अलग अलग होता है। उपयुक्त में से कथन सही केवल एक ही है। ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। राष्ट्रपति के चुनाव में विवाद होने की पर किसकी सलाह ली जाती है? तो सलाह ली जाती है दोस्तों सर्वोच्च न्यायालय की। भारत का राष्ट्रपति का प्रति माह वेतन कितना है? तो प्रति माह का वेतन है पाँच लाख रुपए।
नामांकन के समय राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार को जमानत के तौर पर कितना रुपया जमा करना पड़ता है? तो पंद्रह हज़ार रुपया जमा करना पड़ता है। राष्ट्रपति को पेंशन के रूप में आजीवन कितना रुपया प्रतिवर्ष मिलता है? तो आजीवन मिलता है दोस्तों तीस लाख रुपया प्रतिवर्ष मिलता है पेंशन के रूप में राष्ट्रपति को। भारत का राष्ट्रपति किसका एक अभिन्न अंग है? तो भारत का राष्ट्रपति संसद का एक अभिन्न अंग है। एक विधेयक जो संसद में प्रस्तुत किया जाता है कौन सी प्रक्रिया के बाद अधिनियम बन जाता है? तो जब राष्ट्रपति अपनी सहमति दे देता है तो वह अधिनियम बन जाता है। जब राष्ट्रपति एवं उपराष्ट्रपति पर का पद खाली हो तब भारत के राष्ट्रपति के पद पर कौन होता है? तो भारत के राष्ट्रपति के पद पर भारत का मुख्य न्यायाधीश होता है। भारत के निम्नलिखित राष्ट्रपतियों में से कौन एक कुछ समय के लिए गुटनिरपेक्ष आंदोलन के महासचिव भी थे? तो ये थे ज्ञानी जैल सिंह। भारत के प्रथम मुस्लिम राष्ट्रपति कौन थे? तो भारत के प्रथम मुस्लिम राष्ट्रपति डॉक्टर जाकिर हुसैन थे। भारत के राष्ट्रपति का निर्वाचन एक निर्वाचक मंडल द्वारा किया जाता है। यह निर्वाचक मंडल निम्नलिखित में से किनके निर्वाचित का सदस्यों से मिलकर बना होता है? तो यह बना होता है संसद के दोनों सदनों के द्वारा, राज्यों की विधानसभा के द्वारा, दिल्ली तथा पुदुचेरी की विधानसभा से मिलकर बना होता है। लाभ के पद पर का निर्णय कौन करेगा? तो यह करेगा दोस्तों संघीय संसद करेगा। निम्नलिखित में से किसी भौगोलिक क्षेत्र को अनुसूचित क्षेत्र घोषित करने का संवैधानिक अधिकार किसको है? तो अधिकार राष्ट्रपति को है। भारतीय संविधान के सत्तरवें संशोधन द्वारा भारत के राष्ट्रपति के चुनाव में जिन दो केंद्र शासित प्रदेशों को भाग लेने का अधिकार दिया गया है वे हैं, तो वे हैं दोस्तों दिल्ली और पुडुचेरी हैं। भारतीय गणतंत्र का वह कौन सा राष्ट्रपति था जो सदा भारतीय धर्मनिरपेक्षता को सर्वधर्म समभाव कहता रहा है? तो वह था दोस्तों डॉक्टर एस राधाकृष्णन। भारत सरकार का संवैधानिक अध्यक्ष कौन है? तो भारत सरकार का संवैधानिक अध्यक्ष राष्ट्रपति है। भारत के पहले राष्ट्रपति के रूप में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को चुना चुनाव किया का चुनाव किया गया था, तो इनका चुनाव किया गया था संविधान सभा के द्वारा। यदि भारतीय उपराष्ट्रपति अपना त्याग पद त्याग करने का निर्णय लेते हैं तो वे अपना त्यागपत्र किसे संबोध किसे संबोधित करके लिखेंगे? तो वह लिखेंगे दोस्तों राष्ट्रपति को। याद रखिएगा राष्ट्रपति को। भारत के राष्ट्र प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे भारत के प्रथम राष्ट्रपति। भारत का राष्ट्रपति अनुपातिक प्रतिनिधित्व पद्धति के अनुसार एकल संक्रमणीय मत द्वारा निर्वाचित होता है। इसका निहितार्थ है कि निर्वाचित संसद सदस्यों और राज्य के विधानसभा सदस्यों के मतों की संख्या भिन्न भिन्न होती है। भारत के राष्ट्रपति पर महाभियोग लगाने का अधिकार है तो संसद के दोनों सदनों को है। भारत में राष्ट्रपति राज्यसभा के कितने सदस्यों को मनोनीत कर सकता है? तो यह कर सकता है दोस्तों छः सॉरी बारह बारह सदस्यों को मनोनीत कर सकता है। निम्नलिखित में से कौन हमारे देश के दोनों सदनों, दोनों में से किसी भी सदन का सदस्य नहीं होता है? तो राष्ट्रपति किसी सदन का हिस्सा नहीं होता है। युद्ध की घोषणा या शांति का फैसला करने के में कानूनी रूप से सक्षम है तो राष्ट्रपति कानूनी रूप से सक्षम है। भारत में केंद्रीय मंत्रियों की गोपनीयता की शपथ किसके द्वारा दिलवाई जाती है? भारत के राष्ट्रपति के द्वारा दिलवाई जाती है। संविधान के अनुसार निम्नांकित में से क्या शब्दशः भारत के राष्ट्रपति की शक्ति नहीं है? तो संसद के सदनों के को संदेश भेजना नहीं है। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद कितने वर्ष तक राष्ट्रपति रहे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद 12 वर्ष तक राष्ट्रपति रहे। इनमें से किसने भारतीय गणतंत्र के बारहवें राष्ट्रपति के रूप में कार्य किया था? तो प्रतिभा देवी सिंह पाटिल ने कार्य किया था बारहवें राष्ट्रपति के रूप में। निम्नलिखित में से कौन भारत के राष्ट्रपति के चुनाव में भाग नहीं लेता है? तो विधान परिषद नहीं लेता भाग। निम्नलिखित राष्ट्रपतियों में जिस क्रम में सेवा की उसमें निम्नलिखित में से कौन सा क्रम सही है? तो उसमें सही है एन एस रेड्डी, फिर ज्ञानी जैल सिंह, फिर आर वेंकट रमण, फिर डॉक्टर शंकर दयाल शर्मा। भारतीय संविधान के अनुसार कार्यपालिका का प्रमुख कौन होता है? तो राष्ट्रपति होता है। दोस्तों उपराष्ट्रपति से क्वेश्चंस देखते हैं। राज्यसभा की बैठकों को का सभापतित्व कौन करता है? तो यह करते हैं उपराष्ट्रपति। उपराष्ट्रपति का चुनाव करने वाली निर्वाचन संस्था के सदस्य कौन होते हैं? तो होते हैं दोस्तों संसद के दोनों सदनों के सदस्य। उपराष्ट्रपति के पद पर निर्वाचन हेतु उम्मीदवार की अधिकतम आयु कितनी होती है? तो इसकी कोई सीमा नहीं है। उपराष्ट्रपति का निर्वाचन कैसे होता है? तो इसका निर्वाचन अप्रत्यक्ष रूप से होता है। उपराष्ट्रपति पद के निर्वाचन हेतु कौन सी पद्धति अपनाई जाती है? तो समानुपातिक प्रतिनिधित्व एवं एकल संक्रमणीय पद्धति अपनाई जाती है। उपराष्ट्रपति पद के उम्मीदवार के नामांकन को निर्वाचक मंडल के कम से कम कितने सदस्यों के द्वारा प्रस्तावित करना आवश्यक है? तो 20 20 उम्मीदवारों के नामांकन को निर्वाचक मंडल में कम से कम 20 सदस्यों के निर्वाचन प्रस्तावित करना आवश्यक है। उपराष्ट्रपति पद के उम्मीदवार के नामांकन की निर्वाचक मंडल के कम से कम कितने सदस्य को अनुमोदन प्राप्त करना हो, होना आवश्यक है? तो यह है दोस्तों याद रखिएगा 20 सदस्यों को कम से कम 20 सदस्यों का अनुमोदन प्राप्त होना आवश्यक है। नामांकन के समय उपराष्ट्रपति पद के उम्मीदवार को जमानत के तौर पर कितना रुपया जमा करना पड़ता है? तो पंद्रह हजार रुपया जमा करना पड़ता है। संविधान में उपराष्ट्रपति के पुनर्निर्वाचन के संबंध में क्या प्रावधान है? तो कोई भी प्रावधान नहीं है, कुछ भी नहीं है। भारत के उपराष्ट्रपति के निर्वाचन से संबंधित विवाद को कौन तय करता है? तो यह तय करता है दोस्तों सर्वोच्च न्यायालय तय करता है। उपराष्ट्रपति के चुनाव में कौन कौन मतदान करता है? तो लोकसभा एवं राज्यसभा के सदस्य करते हैं। भारत के उपराष्ट्रपति का निर्वाचन होता है तो उपराष्ट्रपति का निर्वाचन संसद के दोनों सदनों के द्वारा होता है। उपराष्ट्रपति को कौन चुनता है? तो संसद के सदस्यों द्वारा बना निर्वाचक मंडल करता है। जो सदस्य भारत के उपराष्ट्रपति का चुनाव करते हैं वे होते हैं, तो वे संसद के होते हैं। मूल संविधान में यह उपबंध था कि उपराष्ट्रपति का निर्वाचन संयुक्त संयुक्त अधिवेशन में समवेत संसद के दोनों सदनों द्वारा होगा। किस संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा इस संयुक्त अधिवेशन की प्रक्रिया को समाप्त किया गया? तो यह समाप्त किया गया था ग्यारहवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ इकसठ के द्वारा। उपराष्ट्रपति के कार्यकाल की अवधि कितने वर्ष की होती है? यह अवधि होती है पाँच वर्ष की। उपराष्ट्रपति को पद की गोपनीयता की शपथ कौन दिलाता है? तो गोपनीयता की शपथ राष्ट्रपति दिलाता है। उपराष्ट्रपति अपना त्याग पत्र किससे सम, किसे संबोधित करता है? तो राष्ट्रपति को संबोधित करता है। उपराष्ट्रपति को राज्यपाल के सभापति के रूप में अन्य भत्तों के अलावा कितना वेतन प्राप्त होता है? तो प्राप्त होता है चार लाख रुपया। उपराष्ट्रपति को निम्नलिखित में से किसके समतुल्य वेतन मिलता है? तो उपराष्ट्रपति को लोकसभा अध्यक्ष के समतुल्य वेतन मिलता है, जो कि राष्ट्रपति का, राज्यसभा का सभापति होता है, सभापति के रूप में उसको वेतन मिलता है। भारत के उपराष्ट्रपति को चार लाख रुपए प्रति माह वेतन मिलता है। उन्हें निम्न में से किसके समान भत्ता मिलता है? उन्हें उन्हें भत्ता मिलता है दोस्तों संसद सदस्य के समान। उपराष्ट्रपति को उसके कार्यकाल की समाप्ति के पूर्व पद से हटाने का अधिकार किसको है? तो उस, उसका हटाने का अधिकार संसद को है। भारत के उपराष्ट्रपति को पदच्युत करने का प्रस्ताव प्रस्तावित किया जा सकता है तो केवल राज्यसभा में प्रस्तावित किया जा सकता है। भारत के उपराष्ट्रपति को कौन निकाल सकता है? तो भारत के उपराष्ट्रपति को लोकसभा की सम्मति से राज्यसभा निकाल सकता है। उपराष्ट्रपति को कार्यकाल पूरा कर होने से पूर्व पदच्युत किया जा सकता है तो राज्यसभा के साधारण बहुमत द्वारा पारित प्रस्ताव जिसकी स्वीकृति लोकसभा करे। उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति का कार्यभार संभालता है जबकि जबकि अनुपस्थित हो, जब राष्ट्रपति अनुपस्थित हो, बीमार हो, अपना कार्य करने में अच्छा अक्षम हो, उपयुक्त सभी मामलों में कार्यभार संभालता है। जब उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति का कार्यभार संभालता है तो उसे राष्ट्रपति पद के सभी विशेषाधिकार और भत्ते प्राप्त होते हैं। और जब उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति के कार्यों को संभालता है तो उस दौरान राज्यसभा के सभापति पद पर कौन कार्य करता है? तो कार्य उप उपसभापति कार्य करता है। राष्ट्रपति की मृत्यु पर जब उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति का पद ग्रहण करता है तो अधिकतम छः माह तक पद पर आसीन रह सकता है। राज्यसभा के सभापति के रूप में उपराष्ट्रपति क्या नहीं कर सकता? तो उप राज्यसभा को विघटित नहीं कर सकता है उपराष्ट्रपति। निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? तो असत्य है कि उपराष्ट्रपति के निर्वाचन संबंधी सभी विवादों को निर्वाचित निर्वाचन आयोग देखता है। निम्नलिखित कथनों का अध्ययन कर समुचित उत्तर की पहचान करें। तो भारत का राष्ट्र उपराष्ट्रपति नियुक्त किए जाने के लिए किसी व्यक्ति में राज्यसभा का सदस्य बनने की योग्यता अवश्य होना चाहिए। उपराष्ट्रपति राज्यसभा का पदेन अध्यक्ष होता है। तो दोनों सही हैं, ऑप्शन ए सही हो जाएगा।
भारत के राष्ट्र उपराष्ट्रपति के संबंध में कौन सा कथन असत्य है? तो उप-, उपराष्ट्रपति का चुनाव भारत का राष्ट्रपति करता है, यह कथन असत्य है। उपराष्ट्रपति अपने मत का प्रयोग कब करता है? तो उपराष्ट्रपति अपने मत का प्रयोग मतों के बराबर रहने की स्थिति में करता है। कौन राष्ट्रपति के चुनाव में तो मतदान नहीं करते हैं परंतु उपराष्ट्रपति के चुनाव में मतदान करते हैं? तो संसद के मनोनीत सदस्य करते हैं। भारत के उपराष्ट्रपति को पदच्युत करने का संकल्प निम्नलिखित में से कहाँ प्रस्तावित किया जा सकता है? तो केवल राज्यसभा में प्रस्तावित किया जा सकता है। भारत के प्रथम उपराष्ट्रपति थे? तो भारत के प्रथम उपराष्ट्रपति डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन थे। भारत के राष्ट्रपति निर्वाचित होने से पूर्व निम्न में से कौन उपराष्ट्रपति नहीं था? तो उपराष्ट्रपति ज्ञानी जैल सिंह नहीं थे। किसने दो पूर्ण अवधियों के लिए भारत के उपराष्ट्रपति का पद संभाला था? तो डॉक्टर एस राधाकृष्णन ने संभाला था। निम्नलिखित उपराष्ट्र उपराष्ट्रपतियों में से कौन निर्विरोध चुन नहीं चुने गए थे? तो निर्विरोध के आर नारायण नहीं चुने गए। किस एकमात्र उपराष्ट्रपति की मृत्यु पद पर आसीन रहते हुई है? तो ये थे दोस्तों कृष्णकांत थे, इनकी मृत्यु पद पर आसीन रहते हुए हो गई थी। निम्नलिखित में से किस उपराष्ट्रपति ने राष्ट्रपति पद के लिए निर्वाचन में भाग लेने के लिए अपने पद से त्यागपत्र दिया था? तो वीवी गिरी ने दिया था। निम्नलिखित में से कौन सर्वाधिक समय तक उपराष्ट्रपति पद पर आसीन रहा था? तो सर्वाधिक समय पर रहे डॉक्टर एस राधाकृष्णन। निम्नलिखित में से कौन सबसे कम समय के लिए उपराष्ट्रपति पद पर आसीन रहे? तो यह थे वीवी गिरी थे। उपराष्ट्रपति को प्राप्त होने वाले वेतन भत्ते आदि भत्ते आदि राज्यसभा के सभापति के रूप में कार्य करने के लिए प्राप्त होते हैं। भारत के उपराष्ट्रपति पर अभियोग किसके द्वारा लगाया जा सकता है? तो यह अभियोग लगाया जा सकता है दोस्तों राज्यसभा पर, राज्यसभा के द्वारा। निम्नलिखित में से किस किस ने भारत के उपराष्ट्रपति का पद संभाला है? तो यह संभाला है दोस्तों मोहम्मद हिदायतुल्ला ने और शंकर दयाल शर्मा ने। ऑप्शन बी क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। निम्नलिखित में से कौन सा एक व्यय भारत की संचित निधि पर भारित नहीं है? तो भारत के उपराष्ट्रपति का वेतन एवं भत्ता नहीं है। भारत के उपराष्ट्रपति का चुनाव किया जाता है तो संसद के निर्वाचित सदस्यों के द्वारा किया जाता है। भारत का उपराष्ट्रपति किसका पदेन सभापति होता है? तो यह होता है दोस्तों राज्यसभा का सब पदेन सभापति होता है। भारत के उपराष्ट्रपति के पद पर लगातार दो बार कौन रहा था? तो डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन रहे थे। उपराष्ट्रपति का निर्वाचन किसके द्वारा होता है? तो होता है दोस्तों संसद के द्वारा उपराष्ट्रपति का निर्वाचन। अपनी पदावधि समाप्त होने से पूर्व उपराष्ट्रपति को उसके पद से हटाने का अधिकार किसे है? तो यह अधिकार है संसद को।
चलिए दोस्तों राज्यसभा से क्वेश्चंस देखते हैं। भारतीय भारतीय संसद के ऊपरी सदन को भारतीय संसद के ऊपरी सदन को राज्यसभा के रूप में भी जाना जाता है। राज्यसभा को स्थायी सदन कहते हैं क्योंकि इसे विघटित नहीं किया जा सकता है। राज्यसभा में सीटों की अधिकतम संख्या कितनी हो सकती है? तो अधिकतम संख्या हो सकती है 250। वर्तमान समय में राज्यसभा में सदस्यों की प्रभावी संख्या कितनी है? तो 245 है। राज्यसभा के लिए राष्ट्रपति द्वारा कितने सदस्य नामित किए जाते हैं? तो 12 नामित किए जाते हैं। राज्यसभा में प्रतिनिधित्व होता है तो उपयुक्त राज्यों का होता है और संघ शासित क्षेत्रों का होता है, उपयुक्त दोनों का होता है। जिन संघ शासित क्षेत्रों में विधानसभाएं नहीं होती हैं उनके प्रतिनिधित्व किस प्रकार चुने जाते हैं? तो विशेष निर्वाचक मंडल के द्वारा चुने जाते हैं। राज्यसभा में सदस्यों का निर्वाचन होता है तो अनुपातिक प्रतिनिधित्व के अनुसार एकल संक्रमणीय मत पद्धति के द्वारा होता है। राज्यसभा के लिए प्रत्येक राज्य के प्रतिनिधियों को का निर्वाचन कौन करता है? तो यह करता है विधानसभा के निर्वाचित सदस्य। राज्यसभा के राज्यों का प्रतिनिधित्व किस बात पर निर्भर करता है? तो निर्भर करता है राज्य की जनसंख्या पर। राज्य में किस प्रदेश किस राज्यसभा में किस राज्य के प्रतिनिधियों ने की संख्या सर्वाधिक है? तो है उत्तर प्रदेश से। उत्तर प्रदेश से राज्यसभा के लिए कितने सदस्य चुने जाते हैं? तो इकतीस सदस्य चुने जाते हैं। निम्नलिखित में से राज्यों के युग्मों में से किसको राज्यसभा में समान प्रतिनिधित्व मिला है? तो मिला है आंध्र प्रदेश एवं मध्य प्रदेश, बिहार, पश्चिम बंगाल, ओडिशा और राजस्थान को, उपयुक्त सभी को मिला है। निम्नलिखित में से किस संघ शासित क्षेत्र का राज्यसभा में प्रतिनिधित्व है? तो यह है दिल्ली और पुडुचेरी का। निम्नलिखित राज्य निम्नलिखित राज्य युग्मों में से किसे राज्यसभा में समान प्रतिनिधित्व प्राप्त है? तो यह प्राप्त है दोस्तों मध्य प्रदेश और गुजरात को। बिहार में लोकसभा की 40 सीटें हैं, राज्यसभा की कितनी सीटें बिहार में हैं? तो राज्यसभा की बिहार में हैं 16 सीटें। राज्यसभा का सर्वाधिक प्रतिनिधित्व के आधार पर राज्यों का सही अवरोही क्रम है। तो राज्यों का सही अवरोही क्रम है उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र और फिर तमिलनाडु। राज्यों राज्यसभा के चुनाव हेतु एक अभ्यर्थी की आयु निम्नलिखित में से कम से कम होनी चाहिए, तो कम से कम तीस वर्ष की होनी चाहिए। राज्यसभा के सदस्यों के लिए न्यूनतम आयु है तो तीस वर्ष है। राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? तो होता है छः वर्ष का। राज्यसभा के सदस्य चुने जाते हैं तो छः वर्ष के लिए चुने जाते हैं। राज्यसभा के एक तिहाई सदस्य प्रत्येक कितने वर्ष के पश्चात सेवानिवृत्त होते हैं और नए एक तिहाई सदस्य उनका स्थान लेते हैं? तो दो वर्ष के बाद, प्रत्येक दो वर्ष के बाद एक तिहाई सदस्य सेवानिवृत्त होते हैं। क्या राष्ट्रपति लोकसभा की भांति राज्यसभा को भंग कर सकता है? तो नहीं कर सकता है, याद रखिएगा, राज्यसभा को भंग नहीं कर सकता है राष्ट्रपति। क्या राज्यसभा के सभी सदस्यों का निर्वाचन एक साथ होता है? तो नहीं होता है, एक साथ निर्वाचन नहीं होता। लोकसभा की भांति राज्यसभा कभी भंग नहीं होती है, किंतु किंतु प्रत्येक दो वर्ष बाद उसके एक तिहाई सदस्यों की सदस्यता समाप्त हो जाती है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो सही कथन नहीं है दोस्तों। राज्यसभा के दो तिहाई सदस्य प्रत्येक दूसरे वर्ष की समाप्ति पर पदमुक्त हो जाते हैं, जबकि यह कथन सही है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो लोकसभा और राज्यसभा में एक बात में अंतर एक बात में अंतर है कि लोकसभा का निर्वाचन कोई भी प्रत्याशी भारत के किसी भी राज्य से लड़ सकता है, परंतु राज्यसभा का प्रत्याशी समानता वहीं का होना चाहिए जहां से वह प्रत्याशी बन रहा है। भारत सॉरी लोकसभा और राज्यसभा में गणपूर्ति कोरम संख्या है, तो यह है दोस्तों कुल सदस्य का संख्या का एक बटा दस भाग। राज्यसभा में गणपूर्ति के लिए निर्धारित संख्या है तो है पच्चीस है। राज्यसभा को भंग करने का अधिकार किसको प्राप्त है? तो किसी को, इनमें से किसी को नहीं प्राप्त है, इनमें से किसी को नहीं प्राप्त है। राज्यसभा का सभापति कौन होता है? तो राज्यसभा का सभापति उपराष्ट्रपति होता है। किस सदन में अध्यक्ष उस पद उस सदन का सदस्य नहीं होता है? तो राज्यसभा का सदस्य नहीं होता है। राज्यसभा के सभापति का चुनाव कौन करता है? तो लोकसभा एवं राज्यसभा के सभी सदस्य करते हैं। राज्यसभा का सभापति राज्यसभा के सभापति लोकसभा एवं राज्यसभा के सदस्यों द्वारा संयुक्त रूप से चुना जाता है। निम्नलिखित में से किसकी अध्यक्षता असदस्य द्वारा की जाती है? तो राज्यसभा की अध्यक्षता असदस्य के द्वारा की जाती है। राज्यसभा के सभापति की अनुपस्थिति में राज्यसभा का कार्य संचालन कौन करता है? तो उपसभापति करता है। राज्यसभा के उपसभापति का निर्वाचन कौन करता है? तो राज्यसभा के सदस्य करते हैं। क्या राज्यसभा का सभापति संसद के दोनों सदनों के में के संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता कर सकता है? तो नहीं कर सकता है। राज्यसभा के निर्वाचन द्विवार्षिक चुनाव की अधिसूचना कौन जारी करता है? तो यह जारी करता है दोस्तों निर्वाचन आयोग। राज्यसभा के सदस्यों का निर्वाचन होता है तो राज्यसभा के सदस्यों का निर्वाचन राज्य के विधानसभा के निर्वाचित सदस्यों के द्वारा होता है। स्वतंत्र भारत में राज्यसभा के प्रथम सभापति कौन थे? तो प्रथम सभापति डॉक्टर एस राधाकृष्णन थे। राज्यसभा के संदर्भ में निम्नांकित में से कौन सा कथन सही है? तो सही है कि इसके एक तिहाई सदस्य प्रति दो वर्ष में अवकाश प्राप्त करते हैं। निम्नांकित में से कौन राज्यसभा की एकांकित एकांतिक शक्ति के अंतर्गत आता है? तो अखिल भारतीय सेवाओं का सृजन आता है एकांतिक शक्ति के अंतर्गत। निम्नलिखित में से किसके संबंध में राज्यसभा को लोकसभा के अपेक्षाकृत अधिकार अधिक अधिकार प्राप्त हैं? तो प्राप्त हैं नई अखिल भारतीय सेवाओं का गठन करना। राज्यसभा को कौन ऐसे अनन्य अधिकार प्राप्त हैं जो लोकसभा को प्राप्त नहीं हैं? तो हैं राज्य सूची के किसी विषय को राष्ट्रीय महत्व की घोषित करना, अखिल भारतीय सेवा स्थापित करने का अधिकार संघ सरकार को देना, उपयुक्त दोनों हैं। नई अखिल भारतीय सेवाएं स्थापित करने की दृष्टि से विशेष महत्व है, तो विशेष महत्व है दोस्तों राज्यसभा के प्रस्ताव का।
संविधान का अनुच्छेद 312 राज्यसभा को निम्नलिखित में से किसका अधिकार प्राप्त कर प्रदान करता है? तो यह प्रदान करता है एक या अधिक अखिल भारतीय सेवा सृजित करने का। संसद केंद्रीय संसद राष्ट्रीय हित में राज्य सूची के विषय विषयों पर कानून बना सकती है यदि राज्यसभा उपस्थित सदस्यों के दो तिहाई विशेष बहुमत से एक प्रस्ताव पारित करे। राज्यसभा धन विधेयक पर अपनी सहमति कितने दिनों तक रोक सकती है? तो यह रोक सकती है चौदह दिनों तक। लोकसभा द्वारा पारित धन विधेयक राज्यसभा द्वारा भी पारित मान लिया जाता है यदि उच्च सदन उच्च सदन उस पर किसी समय तक में कार्य संपादन न कर सके तो चौदह दिन में कार्य समय सीमा में कार्य संपादन न कर सके तब। राज्यसभा द्वारा लोकसभा को धन विधेयक कितने समय में लौटा दिए जाने चाहिए? तो चौदह दिन में लौटा दिए जाने चाहिए। राज्यसभा को भंग करने की भंग करने में कौन सक्षम है? तो इनमें से कोई सक्षम नहीं है, उपयुक्त में से कोई नहीं है। निम्न में से किस परिस्थिति के अंतर्गत राज्यसभा को भंग किया जा सकता है? तो राज्यसभा को इनमें से इनमें से कोई नहीं भंग कर सकता है। राज्यसभा को इनमें से कोई नहीं भंग कर सकता। राज्यसभा एक स्थायी सदन होने के कारण है इसके एक तिहाई सदस्य प्रति दो वर्ष सेवानिवृत्त होते हैं। राज्यसभा के सदस्यों को नामित करने का अधिकार निम्नलिखित में से किसको है? तो यह है राष्ट्रपति को। राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा के लिए कला, साहित्य, विज्ञान आदि क्षेत्रों से बारह सदस्यों को मनोनीत करने की व्यवस्था भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत आता है? तो यह आता है अनुच्छेद अस्सी के अंतर्गत। निम्नलिखित में से किसमें राज्यसभा की कोई भूमिका नहीं होती? तो अध्यक्ष के निर्वाचन में राज्यसभा की कोई भूमिका नहीं होती है। राज्यसभा भंग नहीं हो सकती है, याद रखिएगा राज्यसभा भंग नहीं हो सकती। राज्यसभा है एक स्थायी सदन है, राज्यसभा एक स्थायी सदन है। धन विधेयक पारित करने के लिए राज्यसभा को कितना समय दिया जाता है? तो राज्यसभा को चौदह दिन का समय दिया जाता है। राज्यसभा सामान्य विधेयक को अधिकतम कितनी अवधि के लिए रोक सकती है? तो वह छः माह की अवधि के लिए रोक सकती है। सर्वप्रथम किस फिल्म अभिनेता को राज्यसभा का सदस्य मनोनीत किया गया था? तो पृथ्वीराज कपूर को सर्वप्रथम किया गया था। राज्यसभा के लिए नामित प्रथम फिल्म अभिनेत्री कौन थी? तो थी नरगिस दत्त थी फिल्म अभिनेत्री पहली। निम्नलिखित में से कौन कौन सा हिंदी साहित्यकार राज्यसभा का सदस्य था? कौन सा हिंदी साहित्यकार राज्यसभा का सदस्य था? तो रामधारी सिंह दिनकर थे। प्रधानमंत्री पद पर नियुक्त होते समय निम्नलिखित में से कौन राज्यसभा का सदस्य था? तो राज्यसभा का सदस्य थे इंदिरा गांधी और इंद्र कुमार गुजराल और मनमोहन सिंह, उपयुक्त सभी थे।
राज्यसभा की प्रथम महिला महासचिव कौन थी? तो महिला महासचिव थी वी एस रामादेवी थी। राज्यसभा का सर्वप्रथम गठन कब हुआ था? तो सर राज्यसभा का सर्वप्रथम गठन हुआ था तीन अप्रैल उन्नीस सौ बावन को। राज्यसभा की प्रथम बैठक कब हुई थी? तो तेरह मई उन्नीस सौ बावन को हुई थी। राज्यसभा से के पहले समूह की सेवानिवृत्ति कब हुई? तो पहले सभा की सेवानिवृत्ति हुई थी दो अप्रैल उन्नीस सौ चौवन को। राज्यसभा कब भंग भंग की जाती है? तो राज्यसभा भंग राज्यसभा भंग की जाती है दोस्तों। राज्यसभा कभी भी भंग नहीं की जाती है। राज्यसभा के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो सही कथन है कि राज्यसभा की अधिकतम अनुज्ञेय संख्या ढाई सौ है, दो सौ पचास है। और राज्यसभा में दो सौ अड़तीस सदस्य राज्यों और संघ शासित क्षेत्रों के अप्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित होते हैं। ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। हमारे संविधान के अनुसार राज्यसभा का कार्यकाल हमारे संविधान के हिसाब से राज्यसभा का कार्यकाल समाप्त होने का विषय नहीं है। राज्यसभा के सदस्य बनने हेतु अर्हताओं के संदर्भ में निम्नलिखित अभिकथनों पर विचार कीजिए तथा उसके नीचे दिए गए कोड से सही उत्तर चुनिए। तो हो जाएगा दोस्तों, कम उम्र कम से कम तीस वर्ष होनी चाहिए और जहां से अभ्यर्थी को निर्वाचित किया जाना है उस राज्य की मतदाता सूची में मतदाता के रूप में पंजीकृत होना चाहिए। ऑप्शन ए क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। केवल राज्यसभा में ही शक्ति निहित है कि वह यह घोषणा करे कि राज्य सूची में है किसी विषय के संबंध में राष्ट्रीय हित में संसद विधि बना सकती है। दूसरा, अध्यापात की उद्घोषणा का अनुमोदन करने वाले संकल्प केवल लोकसभा द्वारा पारित किए जाते हैं। ना तो पहला सही है और ना तो दूसरा सही है। चलिए दोस्तों लोकसभा से क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन जनता द्वारा प्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित सदन है? तो प्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित सदन है दोस्तों लोकसभा है। प्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित सदन लोकसभा है। भारत में लोकसभा किसका प्रतिनिधित्व करता है? तो भारत में लोकसभा भारतीय जनता का लोक प्रतिनिधित्व करता है। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में लोकसभा के गठन के संबंध में प्रावधान किया गया है? तो अनुच्छेद इक्यासी और अनुच्छेद तीन सौ इकतीस उपयुक्त दोनों में किया गया है। मूल संविधान में लोकसभा सदस्यों की संख्या कितनी निर्धारित की गई थी? तो यह निर्धारित की गई थी दोस्तों पाँच सौ पच्चीस। इकतीसवें संवैधानिक संशोधन अधिनियम द्वारा लोकसभा की अधिकतम सदस्य संख्या कितनी निर्धारित की गई है? तो यह की गई है पाँच सौ पैंतालीस। लोकसभा की अधिकतम सदस्य संख्या कितनी हो सकती है? तो यह हो सकती है दोस्तों पाँच सौ बावन हो सकती है। वर्तमान में लोकसभा के कितने सदस्यों को राज्य की जनता सीधे निर्वाचित करती है? तो करती है पाँच सौ तीस को जनता सीधे निर्वाचित करती है। वर्तमान में संघ शासित क्षेत्रों की जनता लोकसभा में अपने कितने प्रतिनिधित्व को निर्वाचित कर भेजती है? तो भेजती है उन्नीस उन्नीस सदस्यों को। राष्ट्रपति आंग्ल भारतीय समुदाय के कितने प्रतिनिधियों को लोकसभा में मनोनीत करता है? तो दो करता है, याद रखिएगा दो करता है।
वर्तमान में लोकसभा सदस्यों की प्रभावी संख्या कितनी है? तो प्रभावी संख्या है 545। राष्ट्रपति द्वारा लोकसभा में आंग्ल भारतीय समुदाय के दो सदस्यों को किस अनुच्छेद के तहत मनोनीत करता है? तो करता है अनुच्छेद 331 के तहत। लोकसभा में आंग्ल भारतीय समुदाय से दो सदस्यों को मनोनीत करने की शक्ति किसके पास है? तो यह है भारत के राष्ट्रपति के पास। लोकसभा में राज्यों को किस आधार पर सीटें आवंटित होती हैं? तो यह होती हैं दोस्तों जनसंख्या के आधार पर। वर्तमान लोकसभा में प्रत्येक राज्य के लिए स्थानों का आवंटन निर्धारित है, तो यह निर्धारित है उन्नीस सौ इकहत्तर की जनगणना पर। लोकसभा के निर्वाचन क्षेत्रों का सीमा निर्धारण पहली बार निम्नलिखित में से किस ईस्वी सन में किया गया था? तो यह किया गया था दोस्तों उन्नीस सौ बहत्तर में। लोकसभा के राज्यवार सीटों का आवंटन उन्नीस सौ इकहत्तर की जनगणना पर आधारित है। यह निर्धारण किस वर्ष तक यथावत रहेगा? तो यह रहेगा दो हज़ार छब्बीस तक रहेगा। लोकसभा के सभी निर्वाचन क्षेत्र निम्न क्षेत्र निम्न में से किस प्रकार के होते हैं? तो एकल सदस्यीय निर्वाचन क्षेत्र के आधार पर होते हैं। लोकसभा के एक निर्वाचन क्षेत्र कम से कम कितनी जनसंख्या का प्रतिनिधित्व करती है? तो साढ़े सात लाख जनसंख्या का प्रतिनिधित्व करती है। अनुसूचित जाति जनजाति अनुसूचित जनजातियों के प्रतिनिधियों के लिए लोकसभा में कितने सुरक्षित निर्वाचन क्षेत्रों की व्याख्या की गई है, सॉरी व्यवस्था की गई है? तो एक सौ इकतीस कर की गई है। याद रखिएगा लोकसभा में एक सौ इकतीस निर्वाचन क्षेत्रों की व्यवस्था की गई है। भारत में स्वतंत्रता के बाद प्रथम आम चुनाव कब सम, कम संपन्न कराए गए थे? तो आम चुनाव संपन्न कराए गए थे दोस्तों उन्नीस सौ बावन में संपन्न कराए गए थे। क्षेत्रफल की दृष्टि से देश का सबसे छोटा लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र कौन सा है? तो सबसे छोटा लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र चांदनी चौक है। भारत में क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा संसदीय निर्वाचन क्षेत्र कौन सा है? सबसे बड़ा संसदीय निर्वाचन क्षेत्र लद्दाख है। कौन सा संवैधानिक संशोधन राज्यों से चुने जाने वाले लोकसभा के सदस्यों की संख्या बढ़ाने से संबंधित है? तो सातवां और इकतीसवां है, सातवां और इकतीसवां है। लोकसभा में केंद्र शासित प्रदेशों में के प्रतिनिधित्व चुने जाते हैं या चुने जाते हैं प्रत्यक्ष निर्वाचन के द्वारा। राष्ट्रपति लोकसभा के दो सदस्यों को निम्न का प्रतिनिधित्व देने के लिए नामित कर सकता है, तो नामित कर सकता है एंग्लो इंडियन। लोकसभा में निम्नलिखित में से किसके लिए स्थान आरक्षित हैं? तो इन अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, आंग्ल भारतीय वर्ग तीनों के लिए हैं, इनमें से सभी के लिए हैं। लोकसभा का चुनाव लड़ने के लिए इच्छुक व्यक्ति की न्यूनतम आयु होनी चाहिए, तो 25 वर्ष की होनी चाहिए। कौन सा राज्य सबसे अधिक प्रतिनिधि लोकसभा में भेजता है? तो उत्तर प्रदेश भेजता है, याद रखिएगा उत्तर प्रदेश भेजता है। निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा युग्म सही नहीं है? तो असम, असम, असम में तेरह, लोकसभा में स्थान तेरह है तो गलत है। या किस राज्य, किस राज्य का लोकसभा एवं राज्यसभा में प्रतिनिधित्व सबसे अधिक है? तो उत्तर प्रदेश का सबसे अधिक है।
झारखंड क्षेत्र से लोकसभा के सदस्यों की कुल संख्या है तो कुल संख्या है चौदह है। निम्नलिखित में से राज्यों के किस युग्म को लोकसभा में समान सीटें प्राप्त हैं? तो समान सीटें प्राप्त हैं आंध्र प्रदेश और राजस्थान को। उत्तर प्रदेश के अतिरिक्त लोकसभा में किन दो राज्यों का प्रतिनिधित्व सबसे अधिक है? तो उत्तर प्रदेश के अलावा महाराष्ट्र और पश्चिम बंगाल का है। वर्तमान में कितने राज, किस राज्य का लोकसभा में अधिकतम सदस्यों की संख्या के हिसाब से दूसरा स्थान है? दूसरा स्थान है महाराष्ट्र का। उत्तर प्रदेश के बाद सबसे अधिक संसदीय क्षेत्र किस राज्य में है? तो यह है दोस्तों महाराष्ट्र में। आप देखिएगा, यह है महाराष्ट्र में। बिहार में लोकसभा की सीटों की कुल संख्या कितनी है? तो बिहार में लोकसभा सीटों की कुल संख्या चालीस है। छत्तीसगढ़ राज्य में लोकसभा के कितने निर्वाचन क्षेत्र हैं? छत्तीसगढ़ राज्य में कुल ग्यारह लोकसभा के निर्वाचन क्षेत्र हैं। निम्नलिखित चार राज्यों में से किस राज्य में, किस राज्य से लोकसभा में सबसे कम सदस्य हैं? तो सबसे कम सदस्य हरियाणा में हैं। जहां तक लोकसभा में प्रतिनिधित्व का प्रश्न है, कौन से राज्य दूसरे तथा तीसरे दर्जे पर हैं? तो दूसरे तथा तीसरे दर्जे पर हैं दोस्तों महाराष्ट्र और पश्चिम बंगाल, और पहले पर है उत्तर प्रदेश। लोकसभा में किस संघ शासित क्षेत्र के सर्वाधिक प्रतिनिधित्व निर्वाचित होकर आते हैं? तो दिल्ली से, दिल्ली से सर्वाधिक प्रतिनिधित्व निर्वाचित होकर आते हैं। संघ शासित क्षेत्र दिल्ली कितने प्रतिनिधि निर्वाचित कर लोकसभा में भेजता है? तो यह भेजता है सात प्रतिनिधियों को। लोकसभा में सर्वाधिक प्रतिनिधित्व किसके आधार पर राज्यों का सही आ, सही क्रम है? तो सही क्रम हो जाएगा दोस्तों उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र और पश्चिम बंगाल हो जाएगा। लोकसभा का सामान्यतः काल कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? तो सामान्यतः कार्यकाल होता है लोकसभा का दोस्तों पाँच वर्ष का। आपातकाल के दौरान संसद लोकसभा का कार्यकाल एक बार में कितने समय के लिए बढ़ा सकती है? तो बढ़ा सकती है एक वर्ष के लिए। किसी भी दशा में आपातकाल की उद्घोषणा प्रवृत्त न रहने के बाद उपर्युक्त अवधि कितने समय से आगे बढ़ाई नहीं जा सकती है? तो छः माह के आगे बढ़ाई नहीं जा सकती। लोकसभा में कोरम गणपूर्ति पूरा करने के लिए कम से कम कितने सदस्यों की जरूरत होती है? तो होती है कुल सदस्यों के एक बटा दस भाग, कुल सदस्यों का एक बटा दस भाग होती है। लोकसभा का कार्यकाल पाँच वर्ष से अधिक किस अवस्था में बढ़ाया जा सकता है? तो यह बढ़ाया जा सकता है जब राष्ट्रीय आपात लागू हो। लोकसभा के किसी सदस्य की सदस्यता कितने दिनों तक लगातार अनुपस्थित रहने पर समाप्त हो जाती है? तो यह समाप्त हो जाती है दो माह तक अनुपस्थित रहने पर। संसद सदस्यों को प्रति माह वेतन के रूप में कितना रुपया प्राप्त होता है? तो प्राप्त होता है दोस्तों एक लाख रुपया। संसद के सत्र में उपस्थित रहने और संसदीय समितियों की बैठक बैठकों में भाग लेने के लिए सांसद को कितना दैनिक भत्ता मिलता है? सांसद को दैनिक भत्ता मिलता है दो हज़ार रुपया।
सांसद को सुचारू रूप से अपना कार्यकाल चलाने के लिए प्रत्येक महीने कितना कार्यालय कार्यालय भत्ता मिलता है? तो यह तो दोस्तों यह मिलता है पैंतालीस हज़ार रुपये, याद रखिएगा पैंतालीस हज़ार रुपये महीना मिलता है। लोकसभा सदस्य अपना त्याग पत्र किसको देते हैं? तो लोकसभा सदस्य अपना त्याग पत्र देते हैं लोकसभा अध्यक्ष को, लोकसभा अध्यक्ष को देते हैं। किस वर्ष से भूतपूर्व संसद सदस्यों के लिए पेंशन की व्यवस्था लागू की गई? तो लागू की गई थी उन्नीस सौ छिहत्तर से। लोकसभा के बैठक की अंतिम तिथि तथा दूसरी दूसरी बैठक की प्रथम तिथि के बीच कितने समय से अधिक का अंतराल नहीं होना चाहिए? तो छः माह से अधिक का अंतराल नहीं होना चाहिए। एक वर्ष में लोकसभा के सामान्यतः कितने सत्र आयोजित किए जाते हैं? तो सामान्यतः दोस्तों तीन सत्र आयोजित किए जाते हैं। राष्ट्रपति लोकसभा का कार्यकाल पूरा होने पूरा करने के पूर्व भंग कर सकता है तो प्रधानमंत्री की सलाह पर भंग कर सकता है। लोकसभा को उसके कार्यकाल की समाप्ति के पूर्व भंग पूर्व भी भंग किया जा सकता है तो राष्ट्रपति द्वारा राष्ट्र तो राष्ट्रपति द्वारा मंत्रिपरिषद की सलाह पर लोकसभा सदस्य बनने के लिए योग्यता नहीं है तो योग्यता नहीं है, उम्र तीस वर्ष से कम ना हो। दसवीं अनुसूची के तहत लोकसभा के किस सदस्य की अयोग्यता से संबंधित मुद्दे पर निर्णय कौन देता है? तो यह निर्णय अध्यक्ष देता है। निम्नलिखित में से किसे लोकसभा का अभिरक्षक कहा जाता है? तो लोकसभा का अभिरक्षक लोकसभा अध्यक्ष को कहा जाता है। लोकसभा के अध्यक्ष को कौन चुनता है? तो लोकसभा के सदस्य चुनते हैं। अस्थायी लोकसभा अध्यक्ष को कौन नियुक्त करता है? तो राष्ट्रपति नियुक्त करता है। लोकसभा की बैठक किस प्रकार समाप्त की जाती है? तो इनमें से सभी के द्वारा समाप्त की जाती है, विघटन द्वारा, सत्रावसान द्वारा और स्थगन के द्वारा समाप्त की जाती है। लोकसभा का विघटन कौन कर सकता है? तो लोकसभा का विघटन लोकसभा का विघटन कर सकता है दोस्तों राष्ट्रपति कर सकता है। सामान्यतः पाँच वर्ष की समाप्ति के पहले लोकसभा को निम्नलिखित में से किसके द्वारा विघटित किया जा सकता है? तो यह विघटित किया जा सकता है प्रधानमंत्री की संस्तुति से राष्ट्रपति के द्वारा। लोकसभा के सा, की सामान्य अवधि बढ़ाई जा सकती है तो सामान्य अवधि बढ़ाई जा सकती है दोस्तों संसद द्वारा पारित अधिनियम से। राज्यसभा और लोकसभा की समान शक्तियां किस क्षेत्र में है? तो यह है दोस्तों संविधान संशोधन करने के विषय में। लोकसभा का नेता कौन होता है? तो लोकसभा का नेता होता है प्रधानमंत्री होता है। लोकसभा या विधानसभा के निर्वाचन में एक उम्मीदवार अपनी जमानत की राशि खो देगा अगर उसे कुल वैध मतों का अगर उसे कुल वैध मतों का एक बटा छः से कम मत प्राप्त होता है तब वह अपना कुल जमानत खो देता है। कोई वित्तीय बिल प्रस्तावित हो सकता है, केवल लोकसभा में प्रस्तावित हो सकता है। निम्न श्रेणियों में से किसके विधेयक केवल लोकसभा में ही प्रारंभ किए जा सकते हैं? तो वित्त विधेयक केवल लोकसभा में ही प्रारंभ किए जा सकते हैं। किसी विशेष दिन लोकसभा में अधिकतम कितने तारांकित प्रश्न पूछे जा सकते हैं? तो 20 प्रश्न पूछे जा सकते हैं। लोकसभा में नामित सदस्यों की अधिकतम संख्या कितनी होती है? तो अधिकतम संख्या होती है दो।
लोकसभा व राज्यसभा की शक्तियां समान हैं राष्ट्रपति के निर्वाचन के संबंध में, उपराष्ट्रपति के निर्वाचन के संबंध में, राष्ट्रपति के विरुद्ध महाभियोग के संबंध में। उपयुक्त सभी के संबंध में राज्यसभा व लोकसभा की शक्तियां समान हैं। अविश्वास प्रस्ताव किस सदन में लाया जाता है? तो यह लाया जाता है लोकसभा में। लोकसभा की अनुसूचित जाति व जन अनुसूचित जनजातियों के लिए सीटों का आरक्षण संविधान के किस अनुच्छेद में उपबंधित है? तो अनुच्छेद 330 में उपबंधित है। निम्नलिखित में से कौन सा राज्य लोकसभा में अनुसूचित जनजातियों के सर्वाधिक प्रतिनिधित्व निर्वाचित करता है? तो अनुसूचित जनजातियों का सबसे ज़्यादा करता है दोस्तों मध्य प्रदेश करता है सबसे ज़्यादा। निम्नांकित राज्यों में से किसमें अनुसूचित जनजातियों के लिए लोकसभा में स्थान आरक्षित नहीं है? तो स्थान आरक्षित नहीं है दोस्तों केरल और तमिलनाडु में भी नहीं है, बिहार उत्तराखंड में भी नहीं है, पंजाब और हरियाणा में भी नहीं है। उपयुक्त उपरोक्त सभी में किसी में नहीं है अनुसूचित जनजातियों के लिए लोकसभा में स्थान आरक्षित। चलिए दोस्तों प्रधानमंत्री से क्वेश्चंस देखते हैं। लगातार दूसरी बार प्रधानमंत्री पद पर आसीन होने वाले व्यक्ति हैं तो आसीन होने वाले व्यक्ति जवाहरलाल नेहरू हैं, इंदिरा गांधी हैं, अटल बिहारी वाजपेयी हैं, इनमें से सभी हैं। भारत के प्रधानमंत्री भारत के प्रधानमंत्री नियुक्त होते हैं। भारत के प्रधानमंत्री का पद संविधान द्वारा गठित है। प्रधानमंत्री की नियुक्ति कौन करता है? तो प्रधानमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है। प्रधानमंत्री को उसके पद की गोपनीयता की शपथ कौन दिलवाता है? उसकी शपथ राष्ट्रपति दिलवाता है। सामान्यतः प्रधानमंत्री सामान्यतः प्रधानमंत्री लोकसभा के बहुमत दल का नेता होता है। भारत में एक व्यक्ति अधिक से अधिक कितनी बार प्रधानमंत्री पर नियुक्त हो सकता है? तो कितनी ही बार नियुक्त हो सकता है। भारत में शक्तियों का प्रमुख उभरता केंद्र है तो प्रमुख उभरता केंद्र प्रधानमंत्री है। निम्नलिखित में से कौन लोकसभा का नेतृत्व करता है? तो लोकसभा का नेतृत्व प्रधानमंत्री करता है। संघीय मंत्रिपरिषद का अध्यक्ष कौन होता है? तो प्रधानमंत्री होता है। नीति आयोग का अध्यक्ष होता है तो नीति आयोग का अध्यक्ष प्रधानमंत्री होता है। आमतौर पर भारत के प्रधानमंत्री होते हैं तो भारत के प्रधानमंत्री आमतौर पर लोकसभा का सदस्य होते हैं। भारत के प्रधानमंत्रियों का निम्नलिखित में से कौन का, कौन कालानुक्रम सही है? तो सही है दोस्तों जवाहरलाल नेहरू हैं, फिर इंदिरा गांधी, फिर उसके बाद मोरारजी देसाई, फिर चौधरी चरण सिंह। ऑप्शन सी सही है। संसदीय तंत्र में वह व्यक्ति प्रधानमंत्री चुना जाता है जो निम्न का नेता होता है, तो वह होता है निम्न सदन में बहुमत दल का। मंत्रिमंडल संघीय की बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? तो प्रधानमंत्री करता है। प्रधानमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है। यह किस अनुच्छेद में वर्णित है? तो यह वर्णित है दोस्तों अनुच्छेद 75 में। भारत के प्रधानमंत्री पद के लिए उम्मीदवार की कम से कम कितनी उम्र होनी चाहिए? तो कम से कम 25 वर्ष की उम्र होनी चाहिए। भारत के प्रधानमंत्री लोकसभा में बहुमत दल के नेता होते हैं। प्रधानमंत्री कौन बनता है? तो प्रधानमंत्री बनता है दोस्तों लोक लोकसभा में बहुमत दल का नेता प्रधानमंत्री बनता है। यदि भारत के प्रधानमंत्री संसद के उच्च सदन के सदस्य हैं तो वे अविश्वास प्रस्ताव की स्थिति में अपने पक्ष में वोट नहीं दे सकते हैं। भारत के प्रधानमंत्री का पद है तो भारत के प्रधानमंत्री का पद संविधान द्वारा सृजित है। भारत का प्रधानमंत्री भारत का प्रधानमंत्री सत्ता दल सत्ता दल का अध्यक्ष हो सकता है। निम्नलिखित में से कौन सा वक्तव्य सही है? तो संसद के दोनों सदनों के लिए सदस्यों में से अपने मंत्रियों का चयन करने के लिए स्वतंत्र हैं। किस प्रधानमंत्री ने एक बार पद से हटने के पश्चात दोबारा पद संभाला था? तो यह संभाली थी इंदिरा गांधी ने। नियुक्ति के समय निम्न में से कौन प्रधानमंत्री संसद के किसी भी सदन का सदस्य नहीं था? तो संसद के किसी भी सदस्य का सदन पीवी नरसिंह राव नहीं थे। प्रधानमंत्री का शपथ ग्रहण करने के समय राज्यसभा की सदस्य थी सदस्यता सदस्य थी तो थी यथा तो ये थे दोस्तों श्रीमती इंदिरा गांधी थी। चलिए संघीय मंत्रिपरिषद से क्वेश्चन देखते हैं। यथार्थ में कार्यपालिका की समस्त सत्ता निम्नलिखित में से किसमें निहित होती है? तो मंत्रिपरिषद में निहित होती है। भारत के केंद्रीय मंत्रिपरिषद की बैठक की अध्यक्षता करते हैं तो प्रधानमंत्री करते हैं। मंत्रिपरिषद निम्नलिखित में से किसके प्रसाद पर्यंत पदासीन रहता है? तो लोकसभा लोकसभा के प्रसाद पर्यंत पदासीन रहता है। कौन व्यक्ति प्रधानमंत्री मंत्रिपरिषद का सदस्य हो सकता है? तो संसद का सदस्य मंत्रिपरिषद का सदस्य हो सकता है। क्या राज्यसभा में मनोनीत व्यक्ति मंत्रिपरिषद का सदस्य बन सकता है? तो जी हाँ, बन सकता है। मंत्रिपरिषद के सदस्यों को पद की गोपनीयता की शपथ कौन दिलवाता है? तो इसकी शपथ दिलवाते हैं राष्ट्रपति। कोई व्यक्ति संसद के किसी भी सदन का सदस्य होते हुए बिना केंद्र में कितनी अवधि तक मंत्री रह सकता है? तो यह रह सकता है छः महीने तक। मंत्रिपरिषद में शामिल होते हैं तो मंत्रिपरिषद में प्रधानमंत्री व अन्य मंत्री शामिल होते हैं। मंत्रिपरिषद में मंत्रियों की संख्या मंत्रिमंडल से अधिक होती है। मंत्रिपरिषद में कितने स्तर के मंत्री होते हैं? तो तीन स्तर के मंत्री होते हैं। मंत्रिपरिषद में निम्नलिखित में से कौन शामिल नहीं है? तो शामिल नहीं है दोस्तों, संसदीय सचिव शामिल नहीं है। मंत्रिपरिषद की वरीयता से दृष्टि की दृष्टि से मंत्रियों का सही क्रम है तो मंत्रियों का सही क्रम कैबिनेट मंत्री, फिर राज्य मंत्री, फिर उपमंत्री हैं। मंत्रिपरिषद व्यक्तिगत रूप से उत्तरदायी होता है तो राष्ट्रपति के प्रति उत्तरदायी होता है मंत्रिपरिषद। संघीय मंत्रिपरिषद के मंत्री उत्तरदायी होते हैं तो केवल लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होते हैं। भारत के किसी भी सदन का सदस्य हुए बिना कोई व्यक्ति कब तक मंत्री पद पर आसीन रह सकता है? तो छः माह तक रह सकता है। भारत के वह मंत्री जो संसद के दोनों सदनों में किसी सदन का सदस्य नहीं है उसे मंत्री के पद पर से मुक्त होना पड़ता है तो छः महीने के बाद मुक्त मुक्त होना पड़ता है। भारतीय संविधान के निम्नलिखित प्रावधानों में से कौन सा प्रावधान मंत्रिपरिषद की नियुक्ति तथा पदच्युति को विवेचित करता है? तो यह विवेचित करता है दोस्तों अनुच्छेद पचहत्तर।
भारतीय संविधान के अनुच्छेद चौहत्तर और पचहत्तर किन विषयों पर विचार करते हैं? तो मंत्रिपरिषद पर विचार करते हैं। संघीय मंत्रिपरिषद अपने आचरण के लिए किसके प्रति उत्तरदायी होता है? तो लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होता है। मंत्रिपरिषद है तो मंत्रिपरिषद कैबिनेट से बड़ा निकाय है। भारत में मंत्रिपरिषद के अधिकतर सदस्य लिए जाते हैं तो लोकसभा से लिए जाते हैं। मंत्रिपरिषद का गठन कौन करता है? तो सिर्फ केंद्रीय मंत्रीगण करते हैं। केंद्र सरकार में राज्य मंत्री की स्थिति क्या की क्या स्थिति है? तो वह केंद्र का सरकार का ऐसा मंत्री होता है जो मंत्रिमंडल का सदस्य नहीं होता। स्वतंत्रता के पश्चात मंत्रिपरिषद के खिलाफ पहला अविश्वास प्रस्ताव कब लाया गया था? तो लाया गया था उन्नीस सौ तिरसठ में। सामूहिक रूप से मंत्रिपरिषद किसके प्रति उत्तरदायी होता है? तो उत्तरदायी होता है लोकसभा के प्रति। यथार्थतः मंत्रिपरिषद तब तक पद पर बना रहेगा जब तक उसे उसे किसका विश्वास प्राप्त हो? जब तक उसे लोकसभा का विश्वास प्राप्त हो। मंत्रिपरिषद के वित्तीय कार्यों में शामिल हैं तो वित्तीय कार्यों में शामिल हैं बजट तैयार कर संसद में पेश करना। यदि कोई मंत्री राज्यसभा का सदस्य है तो क्या वह लोकसभा में अपना वक्तव्य दे सकता है? तो जी हाँ, दे सकता है। निम्नलिखित में से किस परिस्थिति में मंत्रिपरिषद विघटित नहीं हो सकती है? तो यह विघटित किसी मंत्री के परित्याग पदत्याग से नहीं हो सकती। मंत्रिपरिषद से पदत्याग करने के लिए मंत्री किसे अपना पदत्याग संबोधित करता है? तो राष्ट्रपति को संबोधित करता है। भारत के संघीय मंत्रिपरिषद के सदस्यों की कुल संख्या किससे अधिक नहीं हो सकती है? तो लोकसभा के सदस्यों की कुल संख्या का पंद्रह प्रतिशत से अधिक नहीं हो सकती है। राजनीतिक शब्दावली में शून्यकाल का अर्थ है, शून्यकाल का अर्थ है प्रश्न उत्तर सत्र। भारतीय गणराज्य में वास्तविक कार्यकारी प्राधिकार प्राधिकार निम्नलिखित में से किसके पास होता है? तो यह होता है दोस्तों मंत्री परिषद के पास। जो व्यक्ति सांसद ना हो क्या उसे मंत्री नियुक्त किया जा सकता है? तो हाँ, पर उसे छः महीनों के भीतर संसद सदस्य बनना होगा। भारत के संविधान के अनुच्छेद पचहत्तर तीन के अनुसार मंत्रिपरिषद निम्नलिखित में किसके प्रति सामूहिक रूप से जिम्मेदार होता है? तो सामूहिक रूप से जिम्मेदार लोकसभा का होता है। संसदीय तंत्र में निम्नलिखित में से वास्तविक कार्यपालिका कौन है? तो वास्तविक कार्यपालिका है दोस्तों मंत्रिपरिषद। मंत्रिपरिषद किस सिद्धांत पर कार्य करती है? मंत्रिपरिषद कार्य करती है निजी उत्तरदायित्व सिद्धांत पर, सामूहिक उत्तरदायी सिद्धांत पर, उपयुक्त दोनों पर कार्य करती है। स्वतंत्र भारत की प्रथम मंत्रिपरिषद में प्रधानमंत्री सहित कुल कितने सदस्य थे? तो कुल 36 सदस्य थे। स्वतंत्र भारत की प्रथम मंत्रिपरिषद में शामिल एकमात्र महिला मंत्री कौन थी? तो एकमात्र महिला मंत्री राजकुमारी अमृत कौर थी। चलिए दोस्तों प्रमुख पदाधिकारीगण से उप प्रधानमंत्री से क्वेश्चंस देखते हैं। भारतीय संविधान में निम्नलिखित में से किस पद का उल्लेख नहीं है? तो दोस्तों याद रखिएगा उप प्रधानमंत्री पद का उल्लेख नहीं है भारतीय संविधान में। उप प्रधानमंत्री पद की व्यवस्था, उप प्रधानमंत्री पद की व्यवस्था राजनीतिक व्यवस्था को कमजोर करती है। भारतीय परिस्थितियों में उप प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री का, उप प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री का प्रतियोगी होता है। उप प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री का प्रतियोगी होता है। भारत के प्रथम उप प्रधानमंत्री कौन थे? तो सरदार वल्लभ भाई पटेल थे। सरदार वल्लभ भाई पटेल भारत के पहले उप प्रधानमंत्री थे। किस प्रधानमंत्री के कार्यकाल के दौरान दो दो उप प्रधानमंत्री एक साथ नियुक्त हुए थे? तो यह हुए थे मोरारजी देसाई के कार्यकाल के दौरान। उन्नीस सौ सड़सठ से उन्नीस सौ उनहत्तर के दौरान भारत के उप प्रधानमंत्री रहे हैं तो रहे हैं चौधरी चरण सिंह और बाबू जगजीवन राम रहे हैं। संवैधानिक दृष्टि से यदि देखा जाए तो उप प्रधानमंत्री निम्न में से किसका समकक्ष होता है? तो उप प्रधानमंत्री समकक्ष होता है कैबिनेट मंत्री के। अब तक कितने व्यक्ति भारत के उप प्रधानमंत्री पद पर नियुक्त हुए हैं? तो अब तक सात व्यक्ति भारत के उप प्रधानमंत्री पद पर नियुक्त हुए हैं। उप प्रधानमंत्री पद के के पद बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन पूर्णतः सत्य है? तो पूर्णतः सत्य है कि संविधान में उप प्रधानमंत्री के पद का प्रावधान नहीं है और न ही संवैधानिक मान्यता है। निम्नलिखित में से कौन भारत के उप प्रधानमंत्री नहीं रहे हैं? तो बी डी जत्ती भारत के उप प्रधानमंत्री नहीं रहे हैं। चलिए दोस्तों, लोकसभा अध्यक्ष से क्वेश्चन देखते हैं। लोकसभा अध्यक्ष का चुनाव कौन करता है? तो लोकसभा अध्यक्ष का चुनाव लोकसभा के सदस्य करते हैं। लोकसभा के स्पीकर का निर्वाचन होता है तो लोकसभा के स्पीकर का निर्वाचन लोकसभा के सभी सदस्यों के द्वारा होता है। लोकसभा का अस्थायी अध्यक्ष किसके द्वारा नियुक्त किया जाता है? तो नियुक्त किया जाता है राष्ट्रपति के द्वारा। लोकसभा अध्यक्ष निम्नांकित में से किस रूप में शपथ लेता है? तो शपथ लेता है दोस्तों लोकसभा के आम सदस्य के रूप में। लोकसभा अध्यक्ष को पद की शपथ ग्रहण कौन कराता है? तो कराता है शपथ ग्रहण की आवश्यकता इनको होती ही नहीं है। आम चुनाव के बाद अल्पकालीन अध्यक्ष, आम चुनाव के बाद अल्पकालीन अध्यक्ष लोकसभा का ज्येष्ठतम अध्यक्ष सदस्य होता है। जो सदस्य लोकसभा अध्यक्ष का चुनाव करते हैं वे होते हैं तो लोकसभा के होते हैं। लोकसभा अध्यक्ष अपना पद कब खाली करता है? तो खाली करता है अगली लोकसभा के गठन के बाद। लोकसभा अध्यक्ष अपना त्याग पत्र किसको देता है? तो अपना त्याग पत्र लोकसभा उपाध्यक्ष को देता है। लोकसभा के अध्यक्ष को किस प्रकार पद से हटाया जा सकता है? तो लोकसभा के सदस्यों द्वारा साधारण बहुमत से संकल्प पारित कर हटाया जा सकता है। लोकसभा अध्यक्ष को प्रति माह वेतन के रूप में कितना रुपया मिलता है? तो मिलता है चार लाख रुपया प्रति माह। लोकसभा अध्यक्ष के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सही है? तो सही कथन है कि यदि वह त्याग पत्र देना चाहे तो उसे अपना त्याग पत्र लोकसभा उपाध्यक्ष को देना होगा। निर्णायक मत देने का अधिकार है तो निर्णायक मत देने का अधिकार लोकसभा अध्यक्ष को है। लोकसभा के अध्यक्ष को केवल टाई रहने पर मत देने का अधिकार है। लोकसभा का अध्यक्ष किसको संबोधित लेख द्वारा अपना पद त्याग त्याग सकेगा?
तो लोकसभा उपाध्यक्ष को। यदि लोकसभा के उपाध्यक्ष और उपाध्यक्ष दोनों के पद निरिक्त होते हैं तो सदन के बैठकों की अध्यक्षता कौन करता है? तो वह सदन की अध्यक्षता सदन द्वारा अनुमोदित चेयरपर्सन के पैनल से प्रथम सदस्य करेगा। लोकसभा सचिवालय प्रत्यक्ष पर्यवेक्षण के अधीन है, तो यह अधीन है दोस्तों लोकसभा अध्यक्ष के। लोकसभा और लोकसभा और राज्यसभा की संयुक्त बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? तो लोकसभा अध्यक्ष करता है। लोकसभा में किसी विधेयक को धन विधेयक के रूप में कौन प्रमाणित करता है? तो प्रमाणित करता है दोस्तों लोकसभा अध्यक्ष। निम्नलिखित में से किस समिति का पदेन अध्यक्ष लोकसभा अध्यक्ष होता है? तो नियम समिति के पदेन अध्यक्ष लोकसभा अध्यक्ष होता है। लोकसभा में गणपूर्ति पूरा नहीं होने पर होने की स्थिति में लोकसभा अध्यक्ष क्या कर सकता है? तो उपर्युक्त में से कुछ भी कर सकता है, स्थान का स्थगन और स्थान का निलंबन कर सकता है। ऑप्शन सी राइट होगा। लोकसभा के महासचिव की नियुक्ति कौन करता है? तो यह करता है दोस्तों अध्यक्ष करता है। संसद के संयुक्त अधिवेशन में किसी विधेयक पर निर्णायक मत देने का अधिकार किसे है? लोकसभा अध्यक्ष को है। इसका निर्णय कौन करता है कि कोई विधेयक वित्त विधेयक है अथवा नहीं है? तो इसका निर्णय लोकसभा के स्पीकर करते हैं। किसी भी विधेयक को धन विधेयक होने का अंतिम निर्णय कौन देता है? तो यह देते हैं दोस्तों लोकसभा अध्यक्ष देते हैं। लोकसभा अध्यक्ष देते हैं। लोकसभा का सचिवालय किसके प्रत्यक्ष पर्यवेक्षण एवं नियंत्रण में कार्य करता है? तो कार्य करता है लोकसभा अध्यक्ष के। निम्नलिखित में से कौन सा लोकसभा अध्यक्ष के अधिकारियों अधिकारों में नहीं है? तो वाद विवाद एवं मतदान में भाग लेना। संसद में कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, इस पर अंतिम निर्णय कौन लेता है? तो अंतिम निर्णय अध्यक्ष लेता है। भारत में लोकसभा का अध्यक्ष निर्वाचित किया जाता है। लोकसभा के अध्यक्ष को कैसे हटाया जा सकता है? तो हटाया जा सकता है लोकसभा के सभी सदस्यों के बहुमत पारित संकल्प के द्वारा। संसद के दोनों सदनों के संयुक्त अधिवेशन को कौन बुलाता है? तो राष्ट्रपति बुलाता है। प्रथम लोकसभा के स्पीकर कौन थे? प्रथम लोकसभा के स्पीकर जी वी मावलंकर थे। जी वी मावलंकर थे, याद रखिएगा। स्वतंत्र भारत के प्रथम लोकसभा अध्यक्ष कौन थे? तो स्वतंत्र भारत के प्रथम लोकसभा अध्यक्ष जी वी मावलंकर थे। भारत के किस राष्ट्रपति ने पूर्व में लोकसभा अध्यक्ष का पद भी संभाला था? तो संभाले थे नीलम संजीव रेड्डी ने संभाले थे। प्रथम स्पीकर जिसके खिलाफ लोकसभा में अविश्वास प्रस्ताव लाया गया था कौन थे वो? तो वे थे जी वी मावलंकर। निम्नलिखित में से कौन लोकसभा के अध्यक्ष के पद पर दो अवधियों के लिए निर्वाचित नहीं हुए हैं? तो बलिराम भगत दो बार निर्वाचित नहीं हुए हैं। लोकसभा के पिता के रूप में जाने जाते हैं, तो लोकसभा के पिता के रूप में जी वी मावलंकर जाने जाते हैं। ब्रिटिश परंपराओं के अनुरूप किस लोकसभा अध्यक्ष ने सर्वप्रथम अपने दल की सदस्यता त्याग दी थी त्याग दी थी? तो नीलम संजीव रेड्डी ने त्याग दी थी।
लोकसभा के प्रथम उपाध्यक्ष कौन थे? प्रथम उपाध्यक्ष अनंत शयनम अयंगर थे। निम्नलिखित में से कौन लोकसभा के अध्यक्ष कभी नहीं रहे हैं? तो के बी के बी के सुंदरम कभी नहीं रहे हैं लोकसभा अध्यक्ष। निम्नलिखित लोकसभा अध्यक्षों में से किसका कार्यकाल सबसे लंबा रहा है? तो नीलम संजीव रेड्डी का कार्यकाल सबसे लंबा रहा है। अपने पद पर रहते हुए दिवंगत होने वाले प्रथम लोकसभा अध्यक्ष थे तो थे जी जी एम सी बालयोगी थे। यदि लोकसभा में मत विभाजन के दौरान पक्ष और विपक्ष में बराबर मत पड़ने हैं तो इस स्थिति में कैसे निर्णय निर्णय किया जाता है? तो इस स्थिति में लोकसभा अध्यक्ष इस स्थिति में निर्णायक मत देता है। लोकसभा का अध्यक्ष सदन में विधेयक या संकल्प पारित होने की प्रक्रिया के दौरान क्या मतदान करता है? तो किसी प्रश्न पर पक्ष एवं विपक्ष के समान मतों की स्थिति में निर्णायक मत देता है। अध्यक्ष तथा उपाध्यक्ष की अनुपस्थिति में सदन का कार्य सुचारू रूप से चलाने के लिए अध्यक्ष द्वारा कितने सभापतियों की एक नामावली तैयार की जाती है? तो तैयार की जाती है छः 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 सभापतियों की एक नामावली तैयार की जाती है। भारत में लोकसभा अध्यक्ष के पद पर स्थिति, पद की स्थिति निम्न में से किसके समान है? तो समान है इंग्लैंड के हाउस ऑफ कॉमन्स के अध्यक्ष की तरह। लोकसभा में विपक्ष की किसी दल के नेता के रूप में मान्यता किसके द्वारा दी जाती है? तो लोकसभा अध्यक्ष के द्वारा दी जाती है। राष्ट्रमंडल अध्यक्षों के सम्मेलन का पदेन सचिव कौन होता है? तो पदेन सचिव दोस्तों लोकसभा महासचिव होता है। लोकसभा अपने अपना इस्तीफा भेज सकता है तो उपाध्यक्ष को भेज सकता है। लोकसभा अध्यक्ष अपना इस्तीफा उपाध्यक्ष को भेज सकता है। निम्नलिखित में से कौन प्रथम जनजातीय लोकसभा अध्यक्ष थे? तो प्रथम जनजातीय लोकसभा अध्यक्ष पी ए संगमा थे। भारतीय संसद की लोक समिति के अध्यक्ष की कौन कौन मनोनीत करता है? तो इसको मनोनीत करता है लोकसभा अध्यक्ष। लोकसभा अध्यक्ष को उसके कार्यकाल के समय समाप्ति के पूर्व पद से हटाया जा सकता है। तो यदि लोकसभा इस आशय का प्रस्ताव पारित कर दे तो हटाया जा सकता है। लोकसभा में वोटिंग के दौरान पहले चरण में कौन मत नहीं डाल सकता? तो अध्यक्ष मत डाल नहीं सकता। निम्नलिखित में से कौन लोकसभा की पहली महिला स्पीकर थी? तो थी दोस्तों मीरा कुमार थी। संविधान का निम्न अनुच्छेद में से कौन एक अबंधित करता है कि मत बराबर होने की दशा में लोकसभा के अध्यक्ष का मत निर्णायक होगा और उसका प्रयोग करेगा? तो अनुच्छेद सौ करता है। लोकसभा की अध्यक्षता कौन करेगा करता है? तो स्पीकर करता है लोकसभा की अध्यक्षता। लोकसभा का अध्यक्ष, लोकसभा का अध्यक्ष राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत किया जाता है? जी नहीं। प्रधानमंत्री द्वारा नहीं, उपराष्ट्रपति द्वारा नहीं। ऑप्शन डी क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं है। चलिए दोस्तों महान्यायवादी से क्वेश्चंस देखते हैं। भारत सरकार का प्रथम विधि अधिकारी कौन है? तो प्रथम विधि अधिकारी भारत का महान्यायवादी है। भारत के अटॉर्नी जनरल की नियुक्ति कौन करता है? तो भारत का राष्ट्रपति करता है। भारत सरकार को कानूनी विषयों पर परामर्श कौन देता है? तो कानूनी विषयों पर अटॉर्नी जनरल परामर्श देता है। भारत सरकार का मुख्य विधि परामर्शदाता है? तो मुख्य विधि परामर्शदाता अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया है, भारत का महान्यायवादी है।
निम्नलिखित में से वह व्यक्ति कौन है जो संसद सदस्य नहीं होता लेकिन जिसे सम, जिसे संसद को संबोधित करने का अधिकार है? तो वह है भारत का अटॉर्नी जनरल है। संसद के प्रत्येक सदन की कार्यवाही में संसद का सदस्य न होते हुए भी कौन भाग ले सकता है? तो महान्यायवादी भाग ले सकता है। निम्नलिखित में से कौन लोकसभा की कार्यवाहियों में भाग तो ले सकता है किंतु मतदान नहीं कर सकता? तो अटॉर्नी जनरल महान्यायवादी मतदान नहीं कर सकता परंतु भाग ले सकता है। निम्नलिखित में से किस संसद किसे संसद के दोनों सदनों में बोलने, अन्य कार्यवाहियों में सम्मिलित होने तथा किसी भी संसदीय कमेटी का सदस्य होने का अधिकार तो है परंतु उसे वोट देने का अधिकार नहीं है? तो अटॉर्नी जनरल को, भारत के अटॉर्नी जनरल को है। क्या भारत का महान्यायवादी संसद के किसी भी सदन या उस उनकी समिति बैठकर अपना वक्तव्य रख सकता है? तो जी हाँ, बिल्कुल रख सकता है, परंतु वोट नहीं दे सकता बस। निम्नलिखित में से किसको हटाने का अधिकार संसद को नहीं है? तो संसद को नहीं है, भारत को, भारत के महान्यायवादी को हटाने का अधिकार संसद को नहीं है। भारत का महान्यायवादी कब तक पद धारण करता है? तो करता है दोस्तों राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत तक। भारत के महान्यायवादी के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो उसे संसद की कार्यवाही में भाग लेते समय मतदान का अधिकार प्राप्त है, जबकि मतदान का अधिकार प्राप्त नहीं है। महाभारत के महान्यायवादी के विषय में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो है दोस्तों इसमें से सही हो जाएगा, वह भारत के राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त किया जाता है, बिल्कुल है, और उसमें वही योग्यताएं होनी चाहिए जो सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश की होती हैं, ये भी सही है। ऑप्शन ए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। महान्यायवादी को प्रति माह कितना रुपया वेतन मिलता है? तो महान्यायवादी को मिलता है ढाई लाख रुपया प्रति माह। संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत राष्ट्रपति द्वारा भारत के महान्यायवादी की नियुक्ति की जाती है? तो अनुच्छेद छिहत्तर के अंतर्गत की जाती है। एक गैर सदस्य के रूप में संसद के किसी एक सदन की कार्यवाही में भाग ले सकता है तो महान्यायवादी भाग ले सकता है। निम्नलिखित में से किस पदाधिकारी को संसद के सदस्य नहीं होने पर भी उसे संबोधित करने का अधिकार है? तो है अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया को। निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत अपना पद धारण करता है? तो भारत का महान्यायवादी अटॉर्नी जनरल करता है। भारत सरकार का प्रमुख विधि अधिकारी कौन है? तो प्रमुख विधि अधिकारी है दोस्तों भारत के महान्यायवादी। सदस्य न होते हुए निम्नलिखित में से कौन संसद के किसी भी सदन की कार्यवाही में हिस्सा ले सकता है मत देने का अधिकार के बिना? तो महान्यायवादी है। चलिए सॉलिसिटर जनरल, एडवोकेट जनरल और मुख्य सतर्कता आयुक्त से क्वेश्चंस देखते हैं दोस्तों। भारत का सॉलिसिटर जनरल होता है तो होता है एक प्रशासनिक अधिकारी होता है भारत का सॉलिसिटर जनरल। कानूनी विषयों पर राज्य सरकार को कौन परामर्श देता है? तो एडवोकेट जनरल सलाह देता है, एडवोकेट परामर्श देता है। और प्रत्येक राज्य में महाधिवक्ता की नियुक्ति निम्नलिखित में से किसके द्वारा की जाती है? तो राज्यपाल की द्वारा की जाती है। किसी राज्य का उच्चतम विधि अधिकारी होता है तो यह होता है दोस्तों एडवोकेट जनरल। निम्नलिखित में से किसे राज्य विधानमंडल के सदनों की कार्यवाहियों में भाग लेने और बोलने का अधिकार है किंतु मतदान का अधिकार नहीं है? तो यह है दोस्तों महाधिवक्ता को।
मुख्य सतर्कता आयुक्त की नियुक्ति कौन करता है? तो राष्ट्रपति करता है। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो इसमें हो जाएगा दोस्तों, न तो भारत में भारत के महाधिवक्ता की नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति द्वारा संबंधित राज्य के राज्यपाल की अनुशंसा पर की जाती है, गलत है। और सिविल प्रक्रिया संहिता के उपबंधों के अनुसार राज्य स्तर पर उच्च न्यायालयों की मूल अपीलीय तथा सलाहकारी अधिकारिता होती है, यह भी गलत है। ना तो ना तो पहला सही है, ना तो दूसरा सही है। जिला कलेक्टर किस अधिकारी के अधीनस्थ कार्य करते हैं? तो कार्य करते हैं संभागायुक्त अधिकारी के अधीनस्थ कार्य करते हैं जिला कलेक्टर। भारत सरकार के सर्वोच्च शासकीय अधिकारी कौन हैं? तो यह है दोस्तों भारत के मंत्रिमंडल सचिव हैं। राज्य का उच्चतम विधि अधिकारी निम्नलिखित में से कौन होता है? तो एडवोकेट जनरल होता है। चलिए दोस्तों नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक से क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से वह कौन सा अधिकारी है जो भारत सरकार के वित्तीय लेन लेन देनों में लेखाकरण के लिए जिम्मेदार होता है? तो नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक होता है। भारत का नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक सी ए जी कैग किसके लिए मुख्य लेखा लेखाकार तथा लेखा परीक्षक के रूप में कार्य करता है? तो संघ तथा राज्य सरकार के लिए करता है। लेखा परीक्षण का मुख्य उद्देश्य किसके व्यय पर नियंत्रण करना होता है? तो यह कार्यपालिका के व्यय पर नियंत्रण करना होता है। भारत के केंद्रीय स्तर पर लेखांकन तथा लेखा परीक्षण किसके अधिकार क्षेत्र में आता है? तो नियंत्रण एवं महालेखा परीक्षक के अंतराल अंतर्गत आता है। भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक की नियुक्ति कौन करता है? तो राष्ट्रपति करता है। निम्नलिखित में से किसके द्वारा भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक के पद का सृजन किया गया था? तो यह किया गया था संविधान के द्वारा। कंप्ट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल सेवानिवृत्त निवृत्त होते हैं तो यह सेवानिवृत्त होते हैं नियुक्ति के छः वर्ष बाद या पैंसठ वर्ष की आयु पूरी होने पर। भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की नियुक्ति संविधान के किस अनुच्छेद के तहत की जाती है? तो अनुच्छेद 148 के तहत की जाती है। भारत भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक के पद को के पद से केवल किसके द्वारा हटाया जा सकता है? तो भारत के संसद के दोनों सदनों के संबोधन के उपरांत राष्ट्रपति के द्वारा हटाया जा सकता है। नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक को पदमुक्त की, किया जा सकता है तो उसी प्रकार जिस प्रकार उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश को हटाया जाता है। किन आधारों पर दोष सिद्ध करने के बाद संसद के दोनों सदनों में दो तिहाई बहुमत के प्रस्ताव पारित कर भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक को पद से हटाया जा सकता है? तो कदाचार और अक्षम अक्षमता के कारण उपयुक्त दोनों के का, का हटाया जा सकता है। निम्न में से किस सेवानिवृत्त पदाधिकारी को सरकार के अधीन किसी पद पर नियुक्त करने का पर वर्जना है? तो कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल को है।
चलिए दोस्तों, संसदीय समितियां से क्वेश्चन देखते हैं। भारत में नई संसदीय समिति प्रणाली की शुरुआत कब हुई थी? तो यह हुई थी दोस्तों उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी में। भारत में संसदीय समिति प्रणाली की शुरुआत निम्नलिखित में से किसकी सिफारिश पर किया गया था? तो किया गया था दोस्तों संसद की नियम समिति के सिफारिश पर। संसदीय समिति प्रणाली के तहत 12 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे से कितने समितियों ने कार्य करना शुरू किया? तो सत्रह समितियों ने कार्य करना शुरू किया था। संसद के कित, की कितने प्रकार की समितियां होती हैं? तो संसद की होती हैं स्थायी समिति और तदर्थ समिति, उपयुक्त दोनों समिति होती हैं। निम्नलिखित में से कौन स्थायी समिति है? तो प्राकलन समिति, लोकसभा लेखा समिति और नियम समिति तीनों है, याद रखिएगा तीनों स्थायी समिति हैं। उपयुक्त सभी राइट आंसर होगा। निम्नलिखित में से कौन तदर्थ समिति है? तदर्थ समिति है दोस्तों प्रवर समिति एक तदर्थ समिति है। किस समिति को स्थायी मितव्ययिता समिति भी कहा जाता है? तो प्राकलन समिति को मितव्ययिता समिति भी कहा जाता है। प्राकलन समिति में कितने सदस्य होते हैं? तो प्राकलन समिति में तीस सदस्य होते हैं। तीस सदस्यीय प्राकलन समिति संसद के किस सदन की समिति है? तो संसद की लोकसभा की समिति है। निम्नलिखित में से कौन सी एक सबसे बड़ी संसदीय समिति है? तो सबसे बड़ी संसदीय समिति है दोस्तों प्राकलन समिति। प्राकलन समिति का क्या कार्य है? तो प्राकलन समिति का कार्य है दोस्तों अर्थव्यवस्था के संगठनात्मक एवं प्रशासनिक सुधारों के तरीकों पर प्रतिवेदन प्रस्तुत करना, देश की आर्थिक स्थिति पर संसद के आर्थिक सर्वेक्षण प्रस्तुत करना और संसद के प्राकलनों के प्रस्तुत करने के प्रारूप के विषय पर सिफारिश करना। तो दोस्तों बी और सी दोनों राइट हो जाएगा, जबकि पहला गलत हो जाएगा। प्राकलन समिति के सदस्य हैं तो प्राकलन समिति के सदस्य दोस्तों लोकसभा के सदस्यों में से ही चुने जाते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी संसदीय समिति में राज्यसभा का कोई सदस्य नहीं होता? तो राज्यसभा का सदस्य प्राकलन समिति में नहीं होता। निम्नलिखित में से संसद की वह स्थायी समिति कौन सी है जिसमें राज्यसभा के सदस्य शामिल नहीं होते? तो प्राकलन समिति में राज्यसभा के सदस्य शामिल नहीं होते। लोक लेखा समिति में कितने सदस्य हैं? तो लोक लेखा समिति में दोस्तों बाईस सदस्य हैं। लोक लेखा समिति में लोक लोकसभा और राज्यसभा के क्रमशः कितने कितने सदस्य होते हैं? तो पाँच और सात सदस्य होते हैं। लोकसभा के पंद्रह और राज्यसभा से सात सदस्य होते हैं। लोक लेखा समिति के सदस्य लोक लेखा समिति के सदस्य संसद के दोनों सदनों में से चुने जाते हैं। लोक लेखा समिति में लोक लेखा समिति में पंद्रह सदस्य लोकसभा से तथा सात सदस्य राज्यसभा से से लिए जाते हैं। भारत में संसदीय समितियों में से निम्न में से कौन सी एक विभागीय व्यय और अनियमितताओं पर निगरानी रखने के लिए रखवाले कुत्ते का कार्य करती है? तो रखवाले कुत्ते का कार्य लोक लेखा समिति कार्य करती है। सार्वजनिक लोक लेखा समिति में राज्यसभा के कितने सदस्य होते हैं? तो दोस्तों सात सदस्य होते हैं।
भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक द्वारा प्रस्तुत प्रतिवेदन के आधार पर कौन समिति का कार्य करती है? तो लोक लेखा समिति का कार्य करती है। परंपरा के अनुसार निम्न में से किस समिति के अध्यक्ष पर विरोधी दल के संसद सदस्य को नियुक्त किया जाता है? तो किया जाता है लोक लेखा समिति में। किस संसदीय समिति का को प्राकलन समिति की जुड़वा बहन कहा जाता है? तो जुड़वा बहन कहा जाता है दोस्तों लोक लेखा समिति को। निम्नलिखित में से वह प्राधिकारी कौन सा है जो भारत की समेकित निधि से राज्यों के राजस्व सहायता अनुदान पर लागू होने वाले सिद्धांतों की सिफारिश करता है? तो है लोक लेखा समिति। संसद की कौन सी समिति नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की रिपोर्टों की समीक्षा करती है? तो यह करती है दोस्तों लोक लेखा समिति करती है। निम्नलिखित में से कौन विषय विषयगत समिति है? तो विषयगत समिति है दोस्तों कृषि समिति, पर्यावरण एवं वन समिति, विज्ञान और प्रौद्योगिकी समिति, उपयुक्त समिति विषयगत समिति है। चलिए दोस्तों सर्वोच्च न्यायालय से क्वेश्चंस देखते हैं। भारतीय संविधान की व्याख्या करने का मुख्य अधिकारी है, मुख्य अधिकारी कौन है? तो मुख्य अधिकारी है सर्वोच्च न्यायालय। निम्नलिखित में से किसके अंतर्गत भारत में सर्वप्रथम सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना हुई थी? तो रेगुलेटिंग अधिनियम सत्रह सौ तिहत्तर में हुई थी। भारत के सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना हुई थी तो यह हुई थी भारत सरकार अधिनियम 1935 के अधीन हुई थी। मूल रूप से संविधान में सर्वोच्च न्यायालय में मुख्य न्यायाधीश के अतिरिक्त कितने न्यायाधीश की व्यवस्था है? तो सात न्यायाधीश की व्यवस्था है। वर्तमान में सर्वोच्च न्यायालय में मुख्य न्यायाधीश के अतिरिक्त कितने न्यायाधीश का प्रावधान किया गया है? तो तैंतीस अतिरिक्त न्यायाधीशों का प्रावधान किया गया है। उच्चतम उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों की संख्या में वृद्धि करने की शक्ति किसके पास है? तो यह है दोस्तों संसद के पास। सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की निम्न में से कौन सी अर्हता होनी चाहिए? तो अर्हता होनी चाहिए दोस्तों, वह किसी एक या अधिक उच्च न्यायालयों में लगातार कम से कम पाँच वर्ष तक न्यायाधीश के रूप में कार्य कर चुका हो, ये भी होनी चाहिए। वह किसी एक या अधिक उच्च न्यायालयों में लगातार दस वर्षों तक अधिवक्ता रहा हो, ये भी हो सकता है। वह एक पारंग पारंगत विधिवक्ता हो, यह भी हो सकता है। उपयुक्त में से कोई भी अर्हता होनी चाहिए। उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? तो करता है दोस्तों राष्ट्रपति करता है। भारतीय उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति कौन करता है? तो यह करते हैं दोस्तों राष्ट्रपति, राष्ट्रपति करते हैं। भारत के कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? तो करते हैं राष्ट्रपति करते हैं। राष्ट्रपति सर्वोच्च न्यायालय के अन्य न्यायाधीशों की नियुक्ति में किससे परामर्श करते हैं? तो परामर्श करते हैं सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश से। सर्वोच्च न्यायालय और में तदर्थ न्यायाधीशों की नियुक्ति किस देश की न्याय प्रणाली से प्रेरित है? तो प्रेरित है फ्रांस की न्याय प्रणाली से। भारतीय संविधान में तदर्थ न्यायाधीशों की नियुक्ति का प्रावधान है तो दोस्तों सर्वोच्च न्यायालय में है, उच्च न्यायालय में है, जनपद एवं सत्र न्यायालय में है। ऑप्शन डी क्वेश्चन का राइट हो जाएगा, इनमें से सभी में है। सर्वोच्च न्यायालय में तदर्थ न्यायाधीश की नियुक्ति होती है जब जब न्यायालय के किसी सत्र के न्यायाधीशों का कोरम गणपूर्ति नहीं होता है तब होती है। सर्वोच्च न्यायालय में तदर्थ न्यायाधीशों की न्यायाधीशों की नियुक्ति कौन करता है? तो न्यायाधीशों की नियुक्ति राष्ट्रपति की अनुमति प्राप्त कर सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश करता है। सर्वोच्च न्यायालय में न्यायाधीश नियुक्त होने के लिए व्यक्ति को कम से कम कितने वर्ष उच्च न्यायालय का एडवोकेट होना चाहिए? तो कम से कम दस वर्ष का उच्च न्यायालय का एडवोकेट होना चाहिए। उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश कितने वर्ष की आयु तक पता पदाधिकारी पद पदधारी रहते हैं? पदधारी रहते हैं तो पैंसठ वर्ष तक पदधारी रहते हैं। उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों की सेवानिवृत्ति की आयु है, सेवानिवृत्ति की आयु पैंसठ वर्ष है। सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश कितनी आयु तक कार्यरत कार्यरत रहता है? तो यार कार्यरत रहते हैं दोस्तों ना तो छप्पन वर्ष तक रहते हैं, ना अट्ठावन, ना तो पैंसठ, इनमें से कोई नहीं रहता, जबकि पैंसठ वर्ष तक ही रहते हैं। सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को उसके पद से केवल किन प्रमा, प्रमाणित आधारों पर हटाया जा सकता है? तो केवल दोस्तों कदाचार और असमर्थता के हटाया जा सकता है, उपयुक्त दोनों से हटाया जा सकता है, दोनों आधारों पर हटाया जा सकता है। सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश को कदाचार और असमर्थता से के प्रमाणित आधारों पर संसद की किस तरह महाभियोग का प्रस्ताव पारित कर सकती है? तो संसद के दोनों सदनों द्वारा अलग अलग अपने कुल सदस्यों की संख्या के बहुमत तथा उपस्थिति एवं मतदान करने वाले सदस्यों के दो तिहाई बहुमत प्रस्ताव के द्वारा। सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश के विरुद्ध महाभियोग का प्रस्ताव पारित हो जाने पर पदच्युत का आदेश कौन जारी कर सकता है? तो आदेश जारी कर सकता है राष्ट्रपति आदेश जारी कर सकता है। उच्चतम न्यायालय के पहले न्यायाधीश का नाम बताइए जिनके खिलाफ स्वतंत्र भारत में संसद में महाभियोग का प्रस्ताव पेश किया गया था। तो वो हैं दोस्तों जस्टिस रामास्वामी हैं। सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश को प्रति माह कितना वेतन मिलता है? तो प्रति माह दो लाख अस्सी हज़ार रुपया मिलता है। सर्वोच्च न्यायालय के अन्य न्यायाधीशों को प्रति माह कितना वेतन मिलता है? तो सर्वोच्च न्यायालय के अन्य न्यायाधीशों को ढाई लाख रुपए प्रति माह मिलता है। राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति की अनुपस्थिति में राष्ट्रपति के कार्यों का निर्वहन कौन करता है? तो भारत के मुख्य न्यायाधीश करते हैं। चलिए दोस्तों उच्च न्यायालय से क्वेश्चंस देखते हैं। भारत के, भारत में कुल कितने उच्च न्यायालय हैं? भारत में कुल 25 उच्च न्यायालय हैं। भारत में कुल 25 उच्च न्यायालय हैं। देश के 25 उच्च न्यायालयों में न्यायाधीशों की कुल स्वीकृत संख्या कितनी है? तो कुल स्वीकृत संख्या एक हज़ार उन्यासी है। भारत के किस उच्च न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या सबसे कम है? तो सबसे कम है सिक्किम उच्च न्यायालय में। भारत के किस उच्च न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या सबसे अधिक है? तो सबसे अधिक है इलाहाबाद उच्च न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या। भारत के उच्च, भारत के 25 उच्च न्यायालयों में किसकी स्थापना सबसे बाद में हुई है? तो सबसे बाद में हुई है आंध्र प्रदेश उच्च न्यायालय की स्थापना। बम्बई उच्च न्यायालय, कलकत्ता उच्च न्यायालय, मद्रास उच्च न्यायालय की स्थापना एक साथ हुई थी। इन उच्च न्यायालयों की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो इन उच्च न्यायालयों की स्थापना हुई थी दोस्तों अठारह सौ बासठ ईस्वी में हुई थी।
किस उच्च न्यायालय के सर्वाधिक स्थायी या अस्थायी खंडपीठ हैं? तो यह है दोस्तों सबसे ज़्यादा गुवाहाटी उच्च न्यायालय के। भारत भारत के किस संघ शासित क्षेत्र का अपना उच्च न्यायालय है? तो यह है दोस्तों दिल्ली का। निम्नलिखित में से किस राज्य का अपना स्वयं का उच्च न्यायालय नहीं है? तो यह है दोस्तों नागालैंड का अपना स्वयं का उच्च न्यायालय नहीं है। निम्नलिखित में से कौन सा उच्च न्यायालय एक से अधिक राज्यों का उच्च न्यायालय है? तो वह है दोस्तों गुवाहाटी उच्च न्यायालय। पटना एवं न्यायालय की स्थापना कब हुई? पटना उच्च पट, पटना उच्च न्यायालय की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ सोलह में। भारत का सबसे बड़ा उच्च न्यायालय है तो भारत का सबसे बड़ा उच्च न्यायालय है इलाहाबाद उच्च न्यायालय भारत का सबसे बड़ा उच्च न्यायालय है। भारत के किन दो संघ शासित क्षेत्रों का अपना उच्च न्यायालय है? तो यह है दोस्तों दिल्ली और जम्मू कश्मीर, जम्मू और कश्मीर में। किन राज्यों में साझा उच्च न्यायालय है? किन राज्यों में साझा उच्च न्यायालय है? तो महाराष्ट्र और गोवा में साझा उच्च न्यायालय है। भारत में उच्च न्यायालय सर्वप्रथम आरंभ हुआ तो सर्वप्रथम आरंभ हुआ था बम्बई, मद्रास व कलकत्ता में। किसके अंतर्गत कलकत्ता, मद्रास और बम्बई के उच्च न्यायालय स्थापित किए गए थे? तो यह किए गए थे दोस्तों भारतीय उच्च न्यायालय अधिनियम अठारह सौ इकसठ के तहत। गोवा राज्य किस उच्च न्यायालय के क्षेत्राधिकार में आता है? तो गोवा राज्य आता है दोस्तों बम्बई उच्च न्यायालय के क्षेत्राधिकार में। दादरा, नागर हवेली एवं दमन दीव किस उच्च न्यायालय के क्षेत्राधिकार में आता है? तो बम्बई उच्च न्यायालय के क्षेत्राधिकार में आता है। अंडमान व निकोबार पर निम्नलिखित में से उच्च न्यायालयों में से किस एक का क्षेत्राधिकार है? तो यह है दोस्तों कलकत्ता उच्च न्यायालय का। लक्षद्वीप संघ शासित प्रदेश किस उच्च न्यायालय के क्षेत्राधिकार के अंतर्गत आता है? तो आता है दोस्तों केरल उच्च न्यायालय के अंतर्गत। छत्तीसगढ़ उच्च न्यायालय कहाँ स्थित है? छत्तीसगढ़ उच्च न्यायालय स्थित है बिलासपुर में। उत्तराखंड उच्च न्यायालय की स्थापना कहाँ की गई थी? उत्तराखंड उच्च न्यायालय की स्थापना की गई थी नैनीताल में। झारखंड उच्च न्यायालय की स्थापना कहाँ की गई? झारखंड झारखंड उच्च न्यायालय की स्थापना की गई रांची में। मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय कहाँ स्थित है? मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय स्थित है दोस्तों जबलपुर में स्थित है। केरल का उच्च न्यायालय कहाँ स्थित है? तो एर्नाकुलम में स्थित है। ओडिशा का उच्च न्यायालय, ओडिशा का उच्च न्यायालय कहाँ स्थित है? तो ओडिशा का उच्च न्यायालय कटक में स्थित है। चलिए दोस्तों सूची वन में उच्च न्यायालय दिए हैं और सूची टू में उसके मूल स्थान सही सम्मिलित करना है इसको। तो इसका सही सम्मिलन हो जाएगा दोस्तों राजस्थान उच्च न्यायालय जोधपुर में है। राजस्थान उच्च न्यायालय, राजस्थान उच्च न्यायालय जोधपुर और ओडिशा उच्च न्यायालय, ओडिशा उच्च न्यायालय कटक और गुजरात उच्च न्यायालय अहमदाबाद, केरल उच्च न्यायालय एर्नाकुलम में है। दो या अधिक राज्यों का संघीय प्रदेश के लिए एक सामान्य उच्च न्यायालय की स्थापना की जा सकती है। तो की जा सकती है दोस्तों संसद द्वारा कानून बनाकर उच्च न्यायालय के क्षेत्राधिकार को घटाने या बढ़ाने का अधिकार किसे है? तो यह है दोस्तों संसद को। उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति कौन करता है? तो राष्ट्रपति करता है।
उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति के लिए राष्ट्रपति निम्न में से किससे परामर्श करता है? तो राष्ट्रपति परामर्श करता है सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश से, संबंधित राज्य के उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश से, संबंधित राज्य के राज्यपाल से करता है, उपयुक्त सभी से करता है। ऑप्शन डी क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। उच्च न्यायालय में बकाया कार्य को निपटाने के लिए राष्ट्रपति अपर न्यायाधीश की नियुक्ति अधिक से अधिक कितने समय के लिए कर सकता है? तो दो वर्ष के लिए कर सकता है। उच्च न्यायालय में न्यायाधीश के पद पर नियुक्त होने के लिए क्या अर्हताएं होनी चाहिए? तो वह भारत का नागरिक हो एवं उसकी आयु बासठ वर्ष से कम हो, वह उस भारत क्षेत्र में कोई न्यायिक पद धारण किए हो, वह किसी उच्च न्यायालय या दो या अधिक ऐसे न्यायालय में लगातार अधिवक्ता रहा हो। तो उपयुक्त सभी इसका राइट आंसर हो जाएगा। उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों का उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों का राष्ट्रपति के द्वारा नियुक्ति होती है। उच्च न्यायालय का न्यायाधीश किसके समक्ष अपने पद और गोपनीयता की शपथ लेता है? तो यह राज्यपाल के समक्ष अपने पद और गोपनीयता की शपथ लेता है। उच्च न्यायालय का न्यायाधीश अपना त्याग पत्र किसको देता है? तो अपना त्याग पत्र राष्ट्रपति को देता है। उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों के आचरण पर बहस कहाँ की जा सकती है? तो बहस की जा सकती है संसद में भी नहीं की जा सकती, विधानसभा में भी नहीं, लोकसभा में नहीं, इनमें से कहीं नहीं की जा सकती। किसी न्यायाधीश को एक उच्च न्यायालय से दूसरे में स्थानांतरित करने का अधिकार निम्नलिखित में से किसको है? तो यह भारत के राष्ट्रपति को है। उच्च न्यायालय के न्यायाधीश को कौन हटा सकता है? विशेष बहुमत से पारित संसद के प्रस्ताव पर पारित पर प्रस्ताव पर राष्ट्रपति हटा सकते हैं। उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को उसके पद से केवल किन प्रमाणित आधारों पर हटाया जा सकता है? तो हटाया जा सकता है कदाचार और असमर्थता के आधारों पर, उपयुक्त दोनों के आधारों पर। उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की सेवानिवृत्ति की अधिकतम उम्र सीमा क्या है? तो अधिकतम उम्र सीमा बासठ वर्ष है। उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश तथा अन्य न्यायाधीश को प्रति माह क्रमशः कितना वेतन मिलता है? तो प्रति माह ढाई लाख से ढाई लाख या फिर दो लाख पच्चीस हज़ार मिलता है, दो लाख पच्चीस हज़ार। किसी राज्य के उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों के वेतन तथा भत्ते निम्नलिखित में से कौन सी निधि पर भारित होते हैं? तो यह भारित होते हैं संबंधित राज्य की संचित निधि पर। उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायमूर्ति और अन्य न्यायाधीश कितनी आयु तक पद पर बने रह सकते हैं? तो बने रह सकते हैं बासठ वर्ष तक अपने पद पर बने रह सकते हैं। चलिए दोस्तों राज्यपाल से क्वेश्चंस देखते हैं। राज्य की कार्यपालिका शक्ति किसमें निहित होती है? तो राज्यपाल में निहित होती है। राज्य सरकार का कार्यकारी अध्यक्ष कौन है? तो राज्यपाल है। भारतीय राज्यों में राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है? तो राज्यपाल की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है। राज्यपाल अपना त्यागपत्र किसे देता है? तो राज्यपाल अपना त्यागपत्र राष्ट्रपति को देता है।
निम्न में से किसको हटाने का प्रावधान संविधान में नहीं है? तो गवर्नर को हटाने का प्रावधान संविधान में नहीं है। निम्नलिखित में से किसको महाभियोग के बिना हटाया जा सकता है? तो महाभियोग के बिना किसी राज्य के राज्यपाल को हटाया जा सकता है। भारतीय संविधान के अनुसार राज्य का अधिशासी प्रधान कौन होता है? तो राज्यपाल होता है। राष्ट्रपति किसकी सलाह पर किसी राज्य के राज्यपाल की नियुक्ति करते हैं? तो प्रधानमंत्री करते हैं। राज्य सरकार का संवैधानिक प्रमुख होता है तो होता है राज्यपाल होता है। सामान्य रूप से राज्यपाल का कार्यकाल होता है, सामान्य रूप से राज्यपाल का कार्यकाल पाँच वर्ष का होता है। राज्यपाल राज्य में किसका प्रतिनिधि होता है? तो यह होता है राष्ट्रपति का प्रतिनिधि। जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल को कौन नियुक्त करता है? तो यह करते हैं भारत के राष्ट्रपति। उपराज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है? तो उपराज्यपाल की नियुक्ति करते हैं राष्ट्रपति। राज्यपाल पद पर बना रहता है तो राज्यपाल पद पर राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत बने रह सकते हैं। राज्यपाल पद, राज्यपाल अपने पद पर। राज्यपाल को प्रति माह कितना वेतन प्राप्त होता है? तो साढ़े तीन लाख रुपया प्राप्त होता है प्रति माह। चलिए दोस्तों, मुख्यमंत्री से क्वेश्चंस देखते हैं। मुख्यमंत्री की नियुक्ति संविधान के किस अनुच्छेद के तहत की जाती है? तो की जाती है दोस्तों अनुच्छेद एक के तहत। सामान्यतः राज्यों के मुख्यमंत्री विधानसभा में बहुमत दल का नेता होता है। राज्य के शासन का वास्तविक अध्यक्ष कौन होता है? तो राज्य के शासन का वास्तविक नेता मुख्यमंत्री होता है। राज्य मंत्री परिषद का निर्माता, संहारक तथा प्राणदाता होता है तो यह होता है दोस्तों मुख्यमंत्री होता है। राज्य मंत्री परिषद रूपी जहाज के निर्देशन चक्र का चालक होता है तो मुख्यमंत्री होता है। राज्यपाल तथा मंत्री परिषद के बीच की कड़ी होता है तो मुख्यमंत्री होता है। किसी राज्य के मंत्री परिषद की बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? तो अध्यक्षता मुख्यमंत्री करता है। राष्ट्रीय विकास परिषद की बैठक में राज्य का प्रतिनिधित्व कौन करता है? राज्य का प्रतिनिधित्व मुख्यमंत्री करता है। राज्य का मुख्यमंत्री किसके प्रति उत्तरदायी होता है? तो विधानसभा के प्रति उत्तरदायी होता है। राज्य का मुख्यमंत्री राज्य का मुख्यमंत्री राज्य विधानसभा द्वारा चुना जाता है। केवल पहला ही सही होगा दोस्तों, ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। भारत के किस राज्य में सर्वप्रथम कोई महिला मुख्यमंत्री नियुक्त हुई? तो सर्वप्रथम नियुक्त हुई थी उत्तर प्रदेश में। याद रखिएगा, उत्तर प्रदेश में हुई थी। स्वतंत्रता सेनानी सुचेता कृपलानी किस राज्य की पहली मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री बनी? तो उत्तर प्रदेश की पहली मुख्यमंत्री बनी थी सुचेता कृपलानी। किसी भारतीय राज्य की प्रथम महिला मुख्यमंत्री बनी थी तो सुचेता कृपलानी बनी थी। मध्य प्रदेश के प्रथम मुख्यमंत्री थे तो रविशंकर शुक्ल थे मध्य प्रदेश के प्रथम मुख्यमंत्री। अप्रैल 2019 तक प्राप्त जानकारी के अनुसार भारत में किसी राज्य के मुख्यमंत्री पद पर सर्वाधिक समय तक रहने वाले व्यक्ति का नाम बताइए। तो वह है पवन चामलिंग हैं, पवन चामलिंग। बिहार के प्रथम मुख्यमंत्री थे तो बिहार के प्रथम मुख्यमंत्री डॉक्टर श्री कृष्ण सिंह थे।
सूची वन में राज्य है और सूची टू में प्रथम महिला मुख्यमंत्री हैं। तो पहला दिया है उत्तर प्रदेश, तो उत्तर प्रदेश है दोस्तों सुचेता कृपलानी, और दूसरा दिया है बिहार, तो बिहार में दोस्तों है राबड़ी देवी। मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश में है दोस्तों उमा उमा भारती मध्य प्रदेश की पहली महिला मुख्यमंत्री। राजस्थान की पहली मुख्यमंत्री महिला मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे सिंधिया हैं। ये दोस्तों ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। ओडिशा की प्रथम महिला मुख्यमंत्री बनी तो बनी थी नंदिनी सतपथी। भारत के किसी राज्य के मुख्यमंत्री पद पर नियुक्त होने वाली पहली दलित महिला हैं तो सुश्री मायावती हैं। तो सुश्री मायावती हैं। भारत के किस राज्य में महिला मुख्यमंत्री कभी नहीं बनी? तो बन महाराष्ट्र में महिला मुख्यमंत्री कभी नहीं बनी है। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में मुख्यमंत्री के कार्यों को परिभाषित किया गया है? तो परिभाषित किया गया है दोस्तों अनुच्छेद एक सौ सड़सठ में। निम्नलिखित में से किसे राज्यों में विधानमंडल का भाग नहीं माना जाता है? तो विधानमंडल में भाग मुख्यमंत्री को नहीं माना जाता है। निम्नलिखित में से कौन केरल के पहले मुख्यमंत्री थे? तो केरल के पहले मुख्यमंत्री ई एम एस नंबूदरीपाद थे। चलिए दोस्तों विधान परिषद से क्वेश्चंस देखते हैं। निम्नलिखित में से किस राज्य में द्विसदनात्मक विधानमंडल है? तो द्विसदनात्मक विधानमंडल है दोस्तों महाराष्ट्र में। निम्नलिखित में से किस राज्य में विधानमंडल का ऊपरी सदन या विधान परिषद नहीं है? तो पश्चिम बंगाल में नहीं है। निम्नलिखित राज्यों में कहाँ विधान परिषद है? तो विधान परिषद दोस्तों बिहार में, बिहार में है केवल। निम्नलिखित में से सामान्यतया विधानमंडल के ऊपरी सदन के सदस्य की कुल संख्या निचले सदन की कुल संख्या की निचले सदन की कुल संख्या की एक तिहाई होनी चाहिए। विधान परिषद की सदस्य संख्या कम से कम कितनी होनी चाहिए? कम से कम चालीस होनी चाहिए। किस राज्य में विधान परिषद की सदस्य संख्या सर्वाधिक है? तो सदस्य संख्या सर्वाधिक उत्तर प्रदेश की है। किस राज्य में विधान परिषद की सदस्य संख्या सबसे कम है? तो सदस्य संख्या सबसे कम दोस्तों तेलंगाना की है विधान परिषद की। तेलंगाना में विधान परिषद में सदस्यों की संख्या है तो सदस्यों की संख्या दोस्तों अठहत्तर है, सॉरी सॉरी चालीस है, चार चालीस है। बिहार विधान परिषद में सदस्यों की संख्या कितनी है? तो बिहार में है पचहत्तर। सूची वन में राज्य है और सूची टू में विधान परिषद सदस्य की संख्या है। इसको सही सुमेलित करना है। तो तेलंगाना, तेलंगाना दोस्तों है चालीस सदस्य विधान परिषद के, बिहार में है पचहत्तर सदस्य विधान परिषद के सदस्य हैं पचहत्तर, कर्नाटक में हैं पचहत्तर सदस्य विधान परिषद के, महाराष्ट्र में अठहत्तर सदस्य हैं विधान परिषद के और उत्तर प्रदेश में निन्यानवे विधान परिषद की सदस्य संख्या है। ऑप्शन ए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। भारत के निम्नलिखित राज्यों में से किस में विधान परिषद अस्तित्व में है? तो विधान परिषद अस्तित्व में है दोस्तों तेलंगाना में। भारतीय संविधान के निम्नलिखित अनु अनुच्छेदों में से किस अनु, किस एक के अंतर्गत विधान परिषद की स्थापना या समाप्ति की व्यवस्था की गई है? तो यह की गई है अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर उनहत्तर में। भारत के निम्नलिखित राज्यों में से किसमें अब तक विधान परिषद नहीं है, यद्यपि संविधान अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन में उसके लिए उपबंध है? तो उसके लिए उपबंध मध्य प्रदेश में है।
किसको समाप्त किया जा सकता है पर भंग नहीं किया जा सकता? तो दोस्तों विधान परिषद को समाप्त किया जा सकता है और भंग नहीं किया जा सकता। विधान परिषद को समाप्त करने वाला आखिरी राज्य कौन है? तो आखिरी राज्य तमिलनाडु है। उन्नीस सौ सत्तावन में विधान परिषद का सृजन और उन्नीस सौ पचासी में उत्सादन किया गया, तो किया गया था आंध्र प्रदेश में। क्या किसी राज्य के विधान परिषद के उत्सादन की प्रक्रिया में परिषद की कोई भूमिका होती है? तो नहीं होती है। क्या किसी राज्य में विधान परिषद के सृजन अथवा उत्सादन के लिए संवैधानिक संशोधन की आवश्यकता होती है? तो नहीं होती है। किसी राज्य में विधान परिषद सृजन के अथवा उत्सादन हेतु उस राज्य की विधान पर सभा एवं एक संकल्प पारित करती है जिसके अनुसरण में संसद अधिनियम बनाती है। विधानसभा यह संकल्प किस प्रकार पारित करती है? तो यह पारित करती है दोस्तों कुल सदस्य संख्या के बहुमत द्वारा तथा उपस्थित एवं मतदान करने वाले सदस्यों के दो तिहाई बहुमत के द्वारा। विधान परिषद, विधान परिषद के सदस्य संघ कितने वर्ष के लिए निर्वाचित होते हैं? तो छः वर्ष के लिए निर्वाचित होते हैं। विधान परिषद का सदस्य होने के लिए कम से कम कितनी आयु सीमा होनी चाहिए? कम से कम तीस वर्ष की आयु होनी चाहिए। विधान परिषद के सदस्य कितने सदस्य प्रत्येक दूसरे वर्ष अवकाश ग्रहण करते हैं? तो एक, एक तिहाई सदस्य प्रत्येक दूसरे वर्ष अवकाश ग्रहण करते हैं। विधान परिषद की गणपूर्ति कुल संख्या, कुल सदस्य संख्या का कितना भाग होता है? तो एक बटा दस भाग होता है। विधान परिषद की बैठक की अंतिम तिथि तथा दूसरी बैठक की प्रथम तिथि के बीच कितने समय से अधिक का अंतर नहीं होना चाहिए? तो छः माह से अधिक का अंतर नहीं होना चाहिए। विधान परिषद की एक वर्ष में कम से कम कितनी बैठकें होना अनिवार्य है? कम से कम दो बैठकें होना अनिवार्य हैं। किसी राज्य में विधान परिषद की संरचना अथवा विघटन किया जा सकता है तो संसद द्वारा राज्यपाल की अनुशंसा पर किया जा सकता है। किसी राज्य में विधान परिषद का सृजन अथवा समाप्ति की जा सकती है तो राज्य विधानसभा की तत्संबंधी संकल्प को पारित करने पर संसद द्वारा की जा सकती है। राज्य विधान परिषद के निर्वाचन क्षेत्रों की का परिसीमन किसके द्वारा किया जाता है? परिसीमन किया जाता है परिसीमन आयोग के द्वारा। राज्य के विधान परिषद कितने सदस्य विधानसभा द्वारा चुने जाते हैं? तो एक तिहाई सदस्य विधानसभा द्वारा चुने जाते हैं। भारत में राज्य विधान परिषद के सदस्यों का कितना हिस्सा स्थानीय निकायों द्वारा चुना जाता है? स्थानीय निकाय द्वारा एक तिहाई हिस्सा चुना जाता है। विधान परिषद के कितने सदस्य राज्य के राज्यपाल द्वारा मनोनीत किए जाते हैं? तो एक, एक बटे छः भाग मनोनीत किए जाते हैं। राज्यपाल अधिक से अधिक कितने सदस्यों को विधान परिषद में मनोनीत कर सकता है? तो अधिक से अधिक कोई निश्चित संख्या नहीं है। चलिए दोस्तों विधानसभा से क्वेश्चन देखते हैं। राज्य विधानसभा का गठन संविधान के किस अनुच्छेद के तहत किया जाता है? तो अनुच्छेद 170 के तहत किया जाता है। भारतीय संविधान के निम्नलिखित अनुच्छेदों में कौन राज्य की विधानसभाओं के निर्वाचन का प्रावधान करता है?
करती है? तो अनुच्छेद 170 करती है। भारत के किसी राज्य की विधानसभा में अधिकतम कितने सदस्य हो सकते हैं? अधिकतम 500 सदस्य हो सकते हैं। किसी राज्य विधानसभा के सदस्यों की न्यूनतम संख्या कितनी हो सकती है? न्यूनतम संख्या 60 हो सकती है। भारतीय संविधान का यह प्रावधान करता है कि किसी भी राज्य विधानसभा में कम से कम 60 से कम सदस्य नहीं हो सकते। निम्नलिखित में से कौन सा राज्य इसका अपवाद है? इसका अपवाद सिक्किम राज्य है। निम्नलिखित में से कहाँ विधानसभा अस्तित्व में नहीं है? तो विधानसभा अस्तित्व में नहीं है। लक्षद्वीप में विधानसभा अस्तित्व में नहीं है। उस संघ राज्य का नाम बताइए जहाँ निर्वाचित विधानसभा एवं मंत्री परिषद हैं। तो है पुडुचेरी है। भारत के किन किन संघ शासित क्षेत्रों में विधानसभा अस्तित्व में है? तो यह है दोस्तों दिल्ली व पुडुचेरी में। किस राज्य विधानसभा में सदस्यों की अधिकतम संख्या है? तो अधिकतम संख्या पश्चिम बंगाल में है। किन दो राज्यों के जोड़ों में विधानसभा सीटों की संख्या बराबर है? तो विधानसभा सीटों की संख्या हरियाणा व छत्तीसगढ़ में बराबर है। उत्तर प्रदेश की विधानसभा में सदस्यों की संख्या कितनी है? तो सदस्यों की संख्या है 403 है, याद रखिएगा 403 है उत्तर प्रदेश में। असम विधानसभा में कितने सदस्य हैं? असम विधानसभा में 126 सदस्य हैं। बिहार विधानसभा में सीटों की संख्या कुल कितनी है? तो कुल है दोस्तों दो सौ तिरालीस सीट हैं। विधानसभा के प्रत्येक सदस्य कम से कम कितने जनसंख्या का प्रतिनिधित्व करते हैं? तो पचहत्तर हजार जनसंख्या का प्रतिनिधित्व करते हैं। सामान्यतः विधानसभा का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? तो यह होता है पाँच वर्ष का। केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर की विधानसभा का कार्यकाल है तो है दोस्तों पाँच वर्ष का। राष्ट्रीय आपातकाल की उद्घोषणा के प्रवर्तन रहने की स्थिति में विधानसभा की अवधि को कितने समय के लिए बढ़ाया जा सकता है? तो बढ़ाया जा सकता है एक वर्ष के लिए। सर्वप्रथम किस राज्य की विधानसभा का विघटन उसकी प्रथम बैठक होने से पहले ही कर दिया गया था? तो केरल का, केरल विधानसभा का विघटन उसकी प्रथम बैठक होने से पहले ही कर दिया गया था। विधानसभा का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? न्यूनतम आयु 25 साल होनी चाहिए। विधानसभा की गणपूर्ति कुल संख्या कितना हिस्सा है? तो कुल संख्या का एक बटा दस हिस्सा है। विधानसभा का सत्र वर्ष में कम से कम कितनी बार आहूत किया जाना आवश्यक है? कम से कम दो बार आहूत किया जाना आवश्यक है। विधानसभा की बैठक की अंतिम तिथि तथा दूसरी बैठक की प्रथम तिथि के बीच कितने समय के अधि से अधिक का अंतर नहीं होना चाहिए? तो छः माह से अधिक का अंतर नहीं होना चाहिए। विधानसभा अध्यक्ष का चुनाव कौन करता है? तो विधानसभा के अध्यक्ष सदस्य करते हैं। अस्थायी विधानसभा विधानसभा अध्यक्ष की नियुक्ति कौन करता है? अस्थायी विधानसभा की नियुक्ति राज्यपाल करता है। विधानसभा अध्यक्ष को उसके पद की शपथ कौन दिलाता है? उसके पद की शपथ शपथ ग्रहण की आवश्यकता नहीं होती है। विधानसभा के निर्वाचन क्षेत्रों में अनुसूचित जाति और जनजातियों के प्रतिनिधियों के लिए सुरक्षित निर्वाचन क्षेत्रों की व्यवस्था है। ऐसे निर्वाचन क्षेत्रों की कुल संख्या कितनी है? तो कुल संख्या है दोस्तों एक हज़ार एक सौ बयालीस है।
विधानसभा अध्यक्ष अपना त्याग पत्र किसको देता है? अपना त्याग पत्र विधानसभा उपाध्यक्ष को देता है। विधानसभा अध्यक्ष को किस प्रकार पद से हटाया जा सकता है? तो विधानसभा के सदस्यों द्वारा साधारण बहुमत से पारित संकल्प के द्वारा। विधानसभा अध्यक्ष या उपाध्यक्ष को हटाने से संबंधित प्रस्ताव पेश करने के लिए कितने दिन पूर्व इसकी सूचना अध्यक्ष या उपाध्यक्ष को देना चाहिए? तो चौदह दिन पूर्व देनी चाहिए। राज्य मंत्री परिषद सामूहिक रूप से किसके प्रति उत्तरदायी होता है? तो मैं विधानसभा के प्रति उत्तरदायी होता है। राज्य विधानमंडल का कोई सदस्य अपने सदन की आज्ञा के बिना कि सदन के सत्र से लगातार कितने दिनों तक अनुपस्थित रहता है तो सदन उसे निष्कासित करके उसके स्थान को रिक्त घोषित कर सकती है, तो साठ दिन तक कर सकती है। राज्य विधानसभा के सदन की बैठक के लिए गणपूर्ति है तो राज्य विधानसभा के लिए है दस सदस्य अथवा कुल सदस्य संख्या का दसवां भाग जो भी अधिक हो। राज्य की विधानसभा के सत्रावसान के आदेश किसके द्वारा दिए जाते हैं? तो राज्यपाल के द्वारा दिए जाते हैं। विधानसभा का सदस्य रहे बिना कोई भी व्यक्ति कितने दिनों तक मंत्री पद पर आसीन रह सकता है? तो छः माह तक आसीन रह सकता है। विधानसभा सदस्यों का निर्वाचन किसकी देखरेख में होता है? तो यह होता है निर्वाचन आयोग की देखरेख में। किस या राज्य किस राज्य या संघ शासित प्रदेश की विधानसभा में दो महिलाओं की नियुक्ति राज्यपाल कर सकते हैं? तो जम्मू कश्मीर में कर सकते हैं। उत्तराखंड विधानसभा में एक सदस्य नामित किया जाता है तो एक सदस्य एंग्लो इंडियन समुदाय से नामित किया जाता है। भारतीय निम्नलिखित में से कौन सत्य है? निम्नलिखित में से कौन सा सत्य है? तो राज्यों की विधानसभाओं की अवधि पाँच वर्ष है। हाँ, ये भी सत्य है। राष्ट्रीय आपातकाल की उद्घोषणा के प्रवर्तन की स्थिति में विधानसभा की अवधि को एक वर्ष के लिए बढ़ाया जा सकता है। बिल्कुल, ये भी सत्य है। राज्य विधानसभा का विघटन उसके गठन के बाद किसी भी समय किया जा सकता है। इसके लिए यह आवश्यक नहीं है कि राज्य विधानसभा की बैठक हुई हो। ये भी सत्य है। उपयुक्त तो सभी राइट आंसर होगा। कोई विधेयक धन विधेयक है अथवा नहीं, इसका निर्णय राज्य में कौन करता है? तो इसका निर्णय राज्य में करता है दोस्तों, विधानसभा अध्यक्ष करता है। चलिए दोस्तों, आयोग व परिषदें से क्वेश्चंस देखते हैं। क्षेत्रीय परिषदों का गठन किसके द्वारा किया जाता है? क्षेत्रीय परिषदों का गठन राष्ट्रपति के द्वारा किया जाता है। सामान्यतः किसी क्षेत्रीय परिषद की अध्यक्षता कौन करता है? तो करता है केंद्रीय गृह मंत्री। क्षेत्रीय परिषदों का सृजन हुआ हुआ था तो संसदीय कानून द्वारा हुआ। क्षेत्रीय परिषदें क्षेत्रीय परिषदें परामर्शदात्री इकाइयाँ हैं। क्षेत्रीय परिषदों के गठन के संबंध में किस वर्ष प्रावधान किया गया? तो यह किया गया उन्नीस सौ छप्पन में। राज्य पुनर्गठन अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन के भाग तीन के जरिए कितनी आंचलिक परिषदें स्थापित की गई? तो की गई थी दोस्तों पांच आंचलिक परिषदें। वर्तमान समय में भारत में कितने क्षेत्रीय परिषदें कार्यरत हैं? तो वर्तमान में पांच क्षेत्रीय परिषदें कार्यरत हैं। चलिए सूची वन में क्षेत्रीय परिषदें हैं और सूची टू में उसके मुख्यालय हैं। चलिए सम्मिलित करते हैं।
तो उत्तर क्षेत्रीय परिषद नई दिल्ली में है मुख्यालय, मध्य क्षेत्रीय परिषद मुख्यालय इलाहाबाद में, पूर्व क्षेत्रीय परिषद मुख्यालय कोलकाता में, पश्चिमी क्षेत्रीय परिषद मुख्यालय मुंबई में, दक्षिणी क्षेत्रीय परिषद मुख्यालय चेन्नई में है। अंतर्राज्यीय परिषद इंटर स्टेट काउंसिल का गठन संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत किया गया है? तो किया गया है दोस्तों अनुच्छेद दो सौ तिरसठ के अंतर्गत अंतर्राज्यीय परिषद का निर्माण होता है तो संवैधानिक प्रावधान के द्वारा होता है। वर्ष 1990 में अंतर्राज्यीय परिषद का प्रतिष्ठापन किस समिति की संस्तुति पर किया गया? तो मुंगेरी लाल आयोग के द्वारा किया गया था। मुंगेरी लाल आयोग की संस्तुति पर किया गया था। सरकारिया कमीशन द्वारा संस्तुति की गई अंतर्राज्यीय परिषद का गठन संविधान की किस धारा के अंतर्गत किया गया? तो अनुच्छेद दो सौ तिरसठ के अंतर्गत किया गया। अंतर्राष्ट्र अंतर्राज्यीय परिषद की स्थापना कब हुई थी? तो 28 मई 1990 को हुई थी। किस प्रधानमंत्री के कार्यकाल में अंतर्राज्यीय परिषद का प्रथम बार गठन किया गया था? तो वीपी सिंह के कार्यकाल में किया गया था। अंतर्राज्यीय परिषद की सातवीं बैठक में महत्वपूर्ण निर्णय लिया गया। राज्यपाल सक्रिय राजनीति में न लौटें। एक अंतर्राज्यीय परिषद की स्थापना की जा सकती है तो राष्ट्रपति द्वारा की जा सकती है। राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त अंतर्राज्यीय परिषद का प्रमुख कार्य का है क्या है? तो राज्यों के मध्य उत्पन्न विवादों की जांच करना और उन पर परामर्श देना। राज्य या सभी राज्यों के अथवा एक से अधिक राज्यों के सम्मान हित से संबंधित विषयों का जांच कर विचार विमर्श करना। उपयुक्त विषयों विशेषकर इनसे संबंधित नीति और कार्य के बेहतर समन्वय की सिफारिश करना। उपयुक्त सभी राइट आंसर हो जाएगा। योजना आयोग की स्थापना किस वर्ष की गई? तो 1950 में की गई थी योजना आयोग की स्थापना। 1950 में की गई योजना आयोग की स्थापना। 1950 में भारत में योजना आयोग की स्थापना की गई थी। तो केंद्रीय मंत्रिमंडल के एक प्रस्ताव द्वारा 1950 में योजना आयोग का गठन निम्न में से किसके संकल्प द्वारा किया गया? तो यह किया गया था दोस्तों संघीय मंत्री परिषद के संकल्प के द्वारा। योजना आयोग में सर्वाधिक से सर्वाधिक प्रभावित हुआ तो सर्वाधिक प्रभावित हुआ था दोस्तों वित्त आयोग सर्वाधिक प्रभावित हुआ था। योजना आयोग ने संघवाद को निरस्त कर दिया है, यह किसका विचार है? दिया विचार है दोस्तों अशोक चंदा का। भारत सरकार ने नीति आयोग का गठन निम्न में से किसके स्थान पर किया? तो योजना आयोग के स्थान पर किया। पूर्ववर्ती योजना आयोग को आर्थिक मंत्रिमंडल किसने बताया था? तो बताया था दोस्तों अशोक चंदा ने। पूर्ववर्ती योजना आयोग का गठन निम्नलिखित में से किसकी अनुशंसा में हुआ था? तो हुआ था दोस्तों योजना सलाहकार बोर्ड के अनुशंसा से। पूर्ववर्ती योजना आयोग को निम्न में से किसने कहा था कि यह न केवल केंद्र बल्कि राज्यों के लिए आर्थिक मंत्रिमंडल है? तो यह कहा था दोस्तों अशोक चंद्रा ने। पूर्ववर्ती योजना आयोग के पदेन सदस्य निम्न में से कौन थे? तो इसमें इसमें थे दोस्तों वित्त मंत्री और कृषि, वित्त मंत्री और योजना मंत्री थे।
चलिए दोस्तों निर्वाचन आयोग से क्वेश्चन देखते हैं। उन्नीस सौ बावन का वर्ष भारतीय इतिहास में क्यों महत्वपूर्ण है? उन्नीस सौ बावन का वर्ष इसलिए महत्वपूर्ण है दोस्तों क्योंकि लोकसभा का प्रथम आम निर्वाचन हुआ था। भारत की निर्वाचन पद्धति निम्न में से किस देश के निर्वाचन पद्धति के अनुरूप है? तो यह ब्रिटेन के निर्वाचन पद्धति के अनुरूप है। प्रत्यक्ष निर्वाचन किसे कहते हैं? प्रत्यक्ष निर्वाचन कहते हैं दोस्तों जनता द्वारा प्रतिनिधि चुनने को प्रत्यक्ष निर्वाचन कहते हैं। रिटर्निंग अधिकारी कौन होता है? रिटर्निंग अधिकारी होता है दोस्तों वह अधिकारी जो किसी निर्वाचन क्षेत्र में चुनाव के लिए उत्तरदायी होता है और परिणाम की घोषणा करता है। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में निर्वाचन आयोग के लिए प्रावधान है? निर्वाचन आयोग के लिए प्रावधान अनुच्छेद तीन सौ चौबीस में है। भारत की निर्वाचन सूची तैयार करने की जिम्मेदारी किसकी है? तो जिम्मेदारी निर्वाचन आयोग की है। निर्वाचन आयोग, सर्वोच्च न्यायालय, संघ लोक सेवा आयोग, नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक का कार्यकाल जैसी संस्थाओं में से कौन सा एक लक्षण समान है? तो इसमें समान है, वे संवैधानिक संस्थाएं हैं। निर्वाचन आयोग का चेयरमैन कौन होता है? इसका चेयरमैन मुख्य निर्वाचन आयुक्त होता है। भारत के मुख्य निर्वाचन आयोग की नियुक्ति कौन करता है? तो यह नियुक्ति करते हैं दोस्तों राष्ट्रपति। निर्वाचन आयोग का प्रमुख होता है। निर्वाचन आयोग का प्रमुख मुख्य निर्वाचन आयुक्त होता है। परिसीमन आयोग का अध्यक्ष होता है तो परिसीमन आयोग का अध्यक्ष मुख्य चुनाव आयुक्त होता है। संसद द्वारा मुख्य निर्वाचन आयुक्त तथा अन्य निर्वाचन आयुक्तों की सेवा शर्तों से संबंधित अधिनियम कब पारित हुआ था? पारित हुआ था दोस्तों उन्नीस सौ चौरानबे में। संविधान लागू होने के बाद राष्ट्रपति ने पहली बार कब दो व्यक्तियों को मुख्य निर्वाचन आयुक्त की सहायता के लिए निर्वाचन आयुक्त के पद पर नियुक्त किया था? तो किया था उन्नीस सौ नवासी में। निर्वाचन आयोग की सहायता के लिए लोकसभा या राज्यसभा विधानमंडल के साधारण निर्वाचन के पहले प्रादेशिक निर्वाचन आयुक्त की नियुक्ति करने का अधिकार किसे प्राप्त है? तो राष्ट्रपति को प्राप्त है। निम्नलिखित में से कौन मतदाता सूची को अद्यतन बनाकर तैयार कर रखता है? तो निर्वाचन आयोग बनाकर रखता है। भारत के विभिन्न राजनीतिक दलों को राष्ट्रीय या क्षेत्रीय राष्ट्रीय या क्षेत्रीय दल का दर्जा, राष्ट्रीय क्षेत्रीय दल का दर्जा देने का अधिकार किसको है? तो यह अधिकार है दोस्तों चुनाव आयोग को। निर्वाचन आयोग निम्न में से किन निर्वाचनों के लिए अधीक्षण, निर्देशन और नियंत्रण का कार्य करता है? तो यह कार्य करता है दोस्तों राष्ट्रपति का चुनाव और उपराष्ट्रपति का चुनाव, लोकसभा का चुनाव, इनमें से सभी पर कार्य करती है। भारत के निर्वाचन आयोग के कार्य हैं, तो भारत के निर्वाचन आयोग के कार्य हैं दोस्तों संसद एवं राज्य विधानमंडलों के सभी चुनावों कराना और राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के लिए चुनाव कराना, निर्वाचन सूचियां तैयार कराने का कार्य, कार्य का निरीक्षण एवं निर्देशन एवं नियंत्रण करना। ऑप्शन बी क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। उपचुनाव कराया जाता है तो कभी भी कराया जा सकता है, उपचुनाव कभी भी कराया जाता है। मध्यावधि चुनाव कब कराया जाता है? मध्यावधि चुनाव कब कराया जाता है तो आ, समय के पूर्ण होने से पहले ही जब लोकसभा भंग हो जाए। भारत में स्वतंत्रता के बाद प्रथम आम चुनाव कब संपन्न हुए? तो प्रथम आम चुनाव दोस्तों संपन्न हुए थे उन्नीस सौ बावन में।
निम्नलिखित में से किस वर्ष भारतीय चुनाव आयोग में पहली बार दो अतिरिक्त आयुक्त नियुक्त किए गए थे? तो यह किए गए थे उन्नीस सौ सैंतालीस में। निम्नलिखित में से किस वर्ष भारतीय चुनाव आयोग में पहली बार दो अतिरिक्त आयुक्त नियुक्त किए गए थे? तो यह किए गए थे दोस्तों उन्नीस सौ नवासी में, सॉरी उन्नीस सौ नवासी में किए गए थे। पहले भारत में पहली बार महिलाओं को मताधिकार कब प्राप्त हुआ? भारत में, में पहली बार महिलाओं को मताधिकार प्राप्त हुआ था दोस्तों उन्नीस सौ छब्बीस में। पार्लियामेंट द्वारा दिसंबर उन्नीस सौ नवासी में निर्मित कानून के अनुसार एक नागरिक के वयस्क होने की कानूनी आयु है, तो कानूनी आयु 18 वर्ष है। भारत में मतदान की आयु सीमा को 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कब किया गया था? तो किया गया था दोस्तों याद रखिएगा उन्नीस सौ उन्नीस सौ नवासी में किया गया था, उन्नीस सौ नवासी में किया गया था। भारत में मतदाता की न्यूनतम आयु क्या है? तो 18 वर्ष है। भारत का मुख्य मुख्य प्रथम मुख्य चुनाव आयुक्त कौन था? तो प्रथम मुख्य चुनाव आयुक्त प्रथम मुख्य चुनाव आयुक्त थे सुकुमार सेन थे। चुनाव के समय किसी चुनाव क्षेत्र में चुनाव प्रचार कब बंद करना होता है? तो यह बंद करना होता है दोस्तों मतदान समाप्त होने के 48 घंटे पहले बंद होता बंद करना होता है। चलिए दोस्तों केंद्र व राज्य संबंध से क्वेश्चन देखते हैं। केंद्र राज्य संबंध से क्वेश्चन देखते हैं। संघ सूची, राज्य सूची तथा समवर्ती सूची का विस्तृत उल्लेख संविधान की किस अनुसूची में किया गया है? तो किया गया है सातवीं अनुसूची में। भारतीय संविधान में तीनों सूचियों से संबंधित व्यवस्था निम्नलिखित में से कहाँ से ली गई है? तो यह यह ली गई है दोस्तों ऑस्ट्रेलिया के संविधान से। सरकारिया आयोग की सिफारिशों का संबंध है। सरकारिया आयोग की सिफारिशों का संबंध केंद्र और राज्य के बीच बीच के संबंधों से है। केंद्र राज्य संबंध पर उन्नीस सौ इकहत्तर में राज्य मन्नार समिति किस राज्य के द्वारा गठित की गई थी? तो गठित की गई थी दोस्तों तमिलनाडु राज्य के द्वारा। सरकारिया आयोग संबंधित है। सरकारिया आयोग केंद्र राज्य संबंधों से संबंधित है। भारतीय संविधान में राज्य की शक्तियां एवं कार्य किस प्रकार से विभाजित किए गए हैं? विभाजित किए गए हैं तीन सूचियों में विभाजित किए गए हैं। केंद्र तथा राज्य के मध्य शक्तियों के वितरण के लिए भारत का संविधान तीन सूचियों को प्रस्तुत करता है। निम्न में से कौन से दो अनुच्छेद शक्तियों के वितरण को विनियमित करते हैं? तो अनुच्छेद 245 और 246 करते हैं। संघ और राज्यों के स्थायी संबंधों का संचालन किन सूचियों के आधार पर किया जाता है? तो इनमें से सभी में किया जाता है। संघ सूची में, राज्य सूची में और समवर्ती सूची में किया जाता है। ऑप्शन डी राइट हो जाएगा। भारतीय संविधान में अवशिष्ट अधिकार हैं, तो भारतीय संविधान में अवशिष्ट अधिकार केंद्र के पास हैं। भारतीय संविधान के अनुसार अवशिष्ट शक्तियां किसको सौंपी गई? सौंपी गई थी दोस्तों संघीय संसद को। भारतीय संविधान के केंद्र व राज्य सरकारों के कार्य क्षेत्र को संघ सूची, राज्य सूची तथा समवर्ती सूची द्वारा स्पष्ट किया गया है। जो कार्य इन सूचियों में वर्णित नहीं है वह किसके अधिकार क्षेत्र में आते हैं? तो दोस्तों वह आते हैं संघ के अधिकार में आते हैं। अवशिष्ट विषयों पर विधि निर्माण का अधिकार किसे प्राप्त है? विधि निर्माण का अधिकार संघ को प्राप्त है।
निम्न में से कौन सा कथन सही है? संघ सूची के विषयों पर विधि निर्माण का अनन्य अधिकार संघ संसद को प्राप्त है। राज्य सूची के विषयों पर विधि निर्माण का अनन्य अधिकार राज्य को विधानमंडल राज्य विधानमंडल को प्राप्त है। समवर्ती सूची के विषयों पर संसद तथा राज्य विधानमंडल दोनों को ही विधि निर्माण का अधिकार प्राप्त है। उपयुक्त सभी कथन सही हैं। यदि समवर्ती सूची के किसी विषय पर राज्य विधानमंडल द्वारा निर्मित अधिनियम उसी विषय पर संसदीय अधिनियम परस्पर विरोधी हो तो संसदीय अधिनियम राज्यीय अधिनियम पर अभिभाषी होगा। किन स्थितियों में संसद राज्य सूची के विषयों पर विधि निर्माण कर सकती है? तो आपातकाल की स्थिति में दो या अधिक राज्यों की सहमति से अंतर्राष्ट्रीय संधि व समझौते लागू करने के हेतु राज्य में संवैधानिक तंत्र की असफलता की स्थिति में उपयुक्त सभी में कर सकती है। क्या भारतीय संघ का कोई राज्य किसी विदेशी राष्ट्र या अंतर्राष्ट्रीय संगठन से ऋण ले सकता है? तो नहीं ले सकता है। सरकारिया आयोग की स्थापना निम्नलिखित में से किससे किसके संबंध में जांच के लिए हुई थी? केंद्र राज्य संबंध के जांच के लिए हुई थी। केंद्र राज्य संबंधों पर विचार करने का करने के लिए सरकारिया आयोग का गठन कब हुआ था? तो हुआ था उन्नीस सौ तिरासी में। भारतीय संविधान में अवशिष्ट अधिकारों को अवशिष्ट अधिकारों को संघीय सरकार को दिया गया है। समवर्ती सूची में लिखे विषयों पर अधिनियम बनाने का अधिकार किसके पास है? तो राज्य और संघ के पास है। निम्नलिखित में से किसके अंतर्गत आने वाले विषयों पर नियमन बना नियमन नियमन बना सकने का संसद को एकमात्र अधिकार है? तो संघीय सूची को है, संघीय सूची में है। इन अवशिष्ट मामलों पर जिनका केंद्रीय या राज्य समवर्ती सूचियों में उल्लेख न हो, कौन विधि निर्माण कर सकता है? तो केवल संसद निर्माण कर सकता है। मूल संविधान में संघ सूची में संतानवे विषय थे, उन अब उनकी संख्या कितनी है? अब उनकी संख्या निन्यानवे है। मूल संविधान में क्षेत्रीय महत्व के छाछठ विषय राज्य सूची में थे, अब उनकी संख्या कितनी है? तो अब उनकी संख्या इकसठ है। मूल संविधान में समवर्ती सूची के अंतर्गत विषयों की संख्या सैंतालीस थी, अब वह अब यह संख्या कितनी है? तो अब यह संख्या है दोस्तों बावन, अब यह संख्या बावन है। पंच पंचायती राज विषय है, पंचायती राज विषय है राज्य सूची का। आर्थिक नियोजन विषय है तो समवर्ती सूची का विषय है आर्थिक नियोजन। निम्नलिखित में से कौन सा विषय समवर्ती सूची में है? तो समवर्ती सूची में है दोस्तों शिक्षा समवर्ती सूची में है। भारतीय संविधान की सातवीं अनुसूची के अंतर्गत संघ सूची में निम्नलिखित में से किसका उल्लेख नहीं है? गैस का उल्लेख नहीं है। भारतीय संविधान की सातवीं अनुसूची के अंतर्गत राज्य सूची में निम्नलिखित में से किसका उल्लेख है? तो निम्नलिखित में से उल्लेख है रेलवे पुलिस का। निम्नलिखित में से कौन सा विषय संघ सूची के अंतर्गत समाविष्ट है? तो संघ सूची के अंदर समाविष्ट है जनगणना। निम्नलिखित सूचियों में से किसके अंतर्गत शिक्षा आती है? तो शिक्षा आती है दोस्तों समवर्ती सूची के अंतर्गत। निम्नलिखित में से कौन राज्य सूची में नहीं है? तो राज्य सूची में नहीं है सुरक्षा, राज्य सूची में नहीं है। सामाजिक सुरक्षा एवं सामाजिक बीमा विषय है तो समवर्ती सूची में विषय है।
शिक्षा को किस संविधान संशोधन द्वारा राज्य सूची से हटाकर समवर्ती सूची में शामिल किया गया था? या शामिल या शामिल किया गया बयालीसवें सूची में। भारतीय संविधान के संबंध में निम्न में से कौन से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? तो दोस्तों सुमेलित नहीं है स्टॉक एक्सचेंज और समवर्ती सूची। समवर्ती सूची का विषय नहीं है तो सम, समवर्ती सूची का विषय लोक स्वास्थ्य नहीं है। निम्नलिखित में से कौन राज्य सूची में है? राज्य सूची में राज्य सूची में है दोस्तों रेलवे पुलिस राज्य सूची में है। रेलवे पुलिस राज्य सूची में है। चलिए दोस्तों राजभाषा से क्वेश्चन देखते हैं। संविधान की कौन सी अनुसूची में क्षेत्रीय भाषाओं का उल्लेख है? तो याद रखिएगा दोस्तों आठवीं अनुसूची में है। भारत के संविधान की आठवीं अनुसूची में कितनी भाषाएं हैं? तो याद रखिएगा बाईस भाषाएं हैं। भारतीय संविधान में किस किन अनुच्छेदों में राजभाषा संबंधी प्रावधानों का उल्लेख है? तो याद रखिएगा तीन सौ तैंतालीस से तीन सौ इक्यावन तक है। भारत की राजभाषा हिंदी है। भारतीय संघ की आधिकारिक भाषा के रूप में संविधान द्वारा किसे मान्यता प्राप्त है? तो संविधान द्वारा हिंदी को मान्यता प्राप्त है। संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत हिंदी को राजभाषा के रूप में दर्जा प्रदान किया गया है? तो याद रखिएगा अनुच्छेद तीन सौ तैंतालीस वन के तहत प्रदान किया गया। हिंदी देश की राष्ट्रभाषा है, लेकिन शासकीय प्रयोजनों के लिए अंग्रेजी भाषा को प्रयोग को कब तक करने की अनुमति प्रदान की गई है? तो यह प्रदान की गई है दोस्तों अनिश्चित काल के लिए। किसी भाषा को किसी राज्य की भाषा राजभाषा के रूप में अंगीकार करने का अधिकार किसे है? तो यह अधिकार यह अधिकार राज्य विधानमंडल को है। संविधान की आठवीं अनुसूची में सम्मिलित भाषाओं में निम्नांकित में से कौन सी भाषा बोलने वाले सर्वाधिक हैं? तो सर्वाधिक बोलने वाली भाषा बांग्ला है, बांग्ला वाले हैं। संविधान की आठवीं अनुसूची में सूचीबद्ध निम्नोक्त में से कौन सी एक किसी राज्य की राजभाषा है? तो किसी एक की राजभाषा उर्दू है। निम्नलिखित में से किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश ने उर्दू को राज का राजकाज की भाषा के रूप में अंगीकार किया है? तो यह किया है जम्मू और कश्मीर ने। निम्नलिखित में से कौन सी भाषा संविधान की आठवीं अनुसूची में नहीं है? आठवीं अनुसूची में भोजपुरी नहीं है। डोंगरी भाषा किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में बोली जाती है? तो जम्मू कश्मीर में बोली जाती है। सिंधु सिंधी को किस संवैधानिक संशोधन द्वारा संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल किया गया या शामिल किया गया इक्कीसवें संविधान संशोधन के द्वारा। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 344 के तहत प्रथम राजकीय भाषा आयोग का गठन हुआ था हुआ था दोस्तों 1955 में बी जी खेर की अध्यक्षता में। 1955 में गठित राजभाषा आयोग के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? या थे बी जी खेर थे। संविधान के किस अनुच्छेद में यह व्यवस्था किया गया कि प्रत्येक राज्य शिक्षा के प्राथमिक स्तर पर मातृभाषा में शिक्षा की पर्याप्त सुविधाओं को उपलब्ध कराने का प्रयास करेगा? तो यह किया गया था अनुच्छेद 350 ए में।
भारतीय राज्य नागालैंड की आधिकारिक भाषा है तो आधिकारिक आधिकारिक भाषा है दोस्तों अंग्रेजी। किस संवैधानिक संशोधन के द्वारा संविधान भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में बोडो, डोगरी, संथाली और मैथिली भाषाओं का समावेश किया गया था? या किया गया था दोस्तों, याद रखिएगा। बावनवें बानबेवां संविधान संशोधन से। कौन सी भाषा हमारे संविधान की आठवीं अनुसूची में सम्मिलित नहीं है? आठवीं अनुसूची में राजस्थानी भाषा सम्मिलित नहीं है। निम्नलिखित में से किस भाषा को संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल नहीं किया गया जबकि वह एक राज्य की राजकीय भाषा है? तो अंग्रेजी को सम्मिलित नहीं किया गया है। संविधान की आठवीं अनुसूची में इक्कीसवें संवैधानिक संशोधन द्वारा निम्न में से कौन सी भाषा जोड़ी गई है? तो जोड़ी गई है सिंधी को। भारत के किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में उर्दू को प्रथम राजभाषा का दर्जा दिया गया? उर्दू को प्रथम राजभाषा का दर्जा जम्मू कश्मीर में दिया गया। आठवें परिशिष्ट का संबंध है, आठवें परिशिष्ट का संबंध भाषा से है। भारतीय संविधान में कितनी भाषाएं क्षेत्रीय भाषाओं के रूप में मान्यता प्राप्त हैं? तो 22 भाषाओं को मान्यता प्राप्त है। भारतीय संविधान के आठवीं अनुसूची में कौन सी भाषा वर्ष 2003 में जोड़ी गई? वर्ष 2003 में जोड़ी गई थी दोस्तों संथाली भाषा। निम्नलिखित में से आ, कौन सी भाषा भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में उल्लिखित नहीं है? तो अंग्रेजी उल्लिखित नहीं है। चलिए दोस्तों आपात उपबंध से क्वेश्चंस देखते हैं। भारतीय संविधान के अंतर्गत कितने व, कितने प्रकार का आपातकाल होता है? तो याद रखिएगा दोस्तों तीन प्रकार का आपातकाल होता है। भारत भारत का राष्ट्रपति किस प्रकार के आपातकाल की उद्घोषणा कर सकता है? तो राष्ट्रीय आपातकाल, राजकीय संवैधानिक आपातकाल, वित्तीय आपातकाल, तीन तीनों प्रकार के आपातकाल की उद्घोषणा कर सकता है। इनमें से सभी राइट आंसर हो जाएगा। संविधान के किस अनुच्छेद के तहत राष्ट्रीय आपातकाल की उद्घोषणा राष्ट्रपति करता है? तो यह करता है अनुच्छेद तीन सौ बावन के तहत। अब तक राष्ट्र कितनी बार राष्ट्रीय आपातकाल की उद्घोषणा राष्ट्रपति द्वारा की जा चुकी है? तो तीन बार की जा चुकी है अब तक। राष्ट्रीय राष्ट्रपति राष्ट्रीय आपातकाल की उद्घोषणा किन परिस्थितियों में कर सकता है? तो युद्ध के दौरान, युद्ध के समय, बाह्य आक्रमण के समय, सशस्त्र विद्रोह के समय। ऑप्शन डी राइट आंसर होगा। इनमें से सभी समय परिस्थितियों में कर सकता है। बाह्य आक्रमण के आधार पर अब तक राष्ट्रपति ने कितनी बार राष्ट्रीय आपातकाल की उद्घोषणा की है? तो दो बार की है। आंतरिक अशांति के आधार पर अब तक कितनी बार राष्ट्रपति आपातकाल की उद्घोषणा राष्ट्रपति द्वारा की जा चुकी है? तो एक बार की जा चुकी है। देश में पहली बार राष्ट्रीय आपातकाल की उद्घोषणा कब की गई? तो यह की गई थी 26 अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ को की गई थी। देश में दूसरी बार राष्ट्रीय आपातकाल की उद्घोषणा कब की गई? तो दूसरी बार की गई थी दोस्तों तीन दिसंबर उन्नीस सौ इकहत्तर में। राष्ट्रपति ने तीसरी बार राष्ट्रीय आपातकाल की उद्घोषणा कब की? तो यह की गई छब्बीस जून छब्बीस जून उन्नीस सौ पचहत्तर को। तीसरी बार राष्ट्रीय आपातकाल की उद्घोषणा राष्ट्रपति ने किस आधार पर की थी? तो यह की थी आंतरिक अशांति के आधार पर। प्रथम राष्ट्रीय आपातकाल की उद्घोषणा के समय देश के राष्ट्रपति कौन थे? देश के राष्ट्रपति थे डॉक्टर एस राधाकृष्णन थे।
1975 में तीसरे राष्ट्रीय आपातकाल की उद्घोषणा किसने की थी? तो फखरुद्दीन अली अहमद ने की थी। 1975 के राष्ट्रीय आपातकाल की उद्घोषणा के संबंध में कौन सा कथन सही है? मंत्रिमंडल के अनुमोदन के पूर्व ही प्रधानमंत्री की सिफारिश पर राष्ट्रपति ने यह उद्घोषणा की थी। चौवालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ अठहत्तर ने अनुच्छेद तीन सौ बावन में किस शब्द के स्थान पर सशस्त्र विद्रोह शब्द बनाए थे? तो आंतरिक अशांति के शब्द पर शब्द पर स्थान पर सशस्त्र शब्द विद्रोह शब्द बनाए शब्द रखे गए थे। राष्ट्रीय आपातकाल की उद्घोषणा को संसद के समक्ष उसकी स्वीकृति हेतु रखा जाना आवश्यक है। एक माह के अंदर रखा जाना आवश्यक है। राष्ट्रीय आपातकाल की अधिकतम अवधि सीमा है तो अधिकतम अवधि सीमा कोई समय सीमा नहीं है। राष्ट्रपति अपन राष्ट्रीय आपात की उद्घोषणा कर सकते हैं तब जब उन्हें ऐसा करने के लिए केंद्रीय कैबिनेट का लिखित निर्णय प्राप्त हो। राष्ट्रीय आपात की उद्घोषणा का स्वतः प्रभाव होता है। अनुच्छेद 20 व 21 के अंतर्गत प्राप्त मूल अधिकारों को छोड़कर शेष सभी मूल अधिकारों का निलंबन। राष्ट्रीय आपातकाल में संविधान की संघीय प्रकृति का क्या होता है? तो वैसी ही बनी रहती है। चौवालीसवें संविधान संशोधन के पश्चात राष्ट्रपति को निम्नलिखित परिस्थितियों में राष्ट्रीय आपातकाल घोषित करने का अधिकार प्राप्त है। तो युद्ध, बाह्य आक्रमण या सशस्त्र विद्रोह के उत्पन्न परिस्थिति के अंतर्गत प्राप्त है। राष्ट्रपति राष्ट्रीय आपात की घोषणा कर सकते हैं तो ऊपर वर्णित सभी आधारों के आधार पर कर सकते हैं। हथियारबंद विद्रोह के आधार पर, बाहरी आक्रमण के आधार पर, युद्ध के आधार पर कर सकते हैं। भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन सौ बावन के अनुसार राष्ट्रीय आपात की घोषणा निम्नलिखित में से किन परिस्थितियों में की जा सकती है? तो युद्ध, बाह्य आक्रमण, सशस्त्र विद्रोह के आधार पर की जा सकती है। संसद के दोनों सदनों को कितने दिनों के अंदर युद्ध अथवा बाहरी आक्रमण के कारण उत्पन्न आपातकालीन स्थिति की घोषणा करने की मंजूरी देनी चाहिए? तो एक महीने में देनी चाहिए। युद्ध या बाह्य आक्रमण के कारण की गई आपातकाल की घोषणा का घोषणा का संसद द्वारा अनुमोदन होना चाहिए। तो एक महीने में अनुमोदन होना चाहिए। संविधान के किस अनुच्छेद के तहत राज्यों में संवैधानिक तंत्र में विफल होने पर राष्ट्रपति शासन लागू किया जाता है? तो अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के तहत लागू किया जाता है। किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन की उद्घोषणा किस व्यक्ति के प्रतिवेदन मिलने पर राष्ट्रपति करता है? राष्ट्रपति शासन की उद्घोषणा करने पर राज्य के राज्यपाल के प्रतिवेदन मिलने पर राष्ट्रपति करता है। राज्य में राष्ट्रपति शासन से तात्पर्य है राज्य में किसके शासन से है? तो राज्य में दोस्तों राज्य के राज्यपाल के शासन से है। राष्ट्रपति द्वारा राज्यों में राष्ट्रपति शासन उद्घोषणा के कितने दिनों के भीतर संसद की स्वीकृति आवश्यक है? तो संसद की स्वीकृति आवश्यक है दोस्तों दो माह में, दो माह के भीतर संसद की स्वीकृति आवश्यक है। किसी राज्य के, किसी राज्य में सामान्यतः किसके परामर्श से राष्ट्रपति शासन लागू किया जाता है? तो याद रखिएगा राज्यपाल के परामर्श से राष्ट्रपति शासन लागू किया जाता है। किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन की प्रारंभिक अवधि कितनी होती है? तो प्रारंभिक अवधि होती है दोस्तों छः माह की। राष्ट्रपति शासन किसी भी परिस्थिति में एक वर्ष से अधिक समय समय तक लागू नहीं हो सकता, परंतु यह अवधि तीन वर्ष तक बढ़ाई जा सकती है।
यदि चुनाव आयोग घोषणा करे कि परिस्थिति चुनाव योग्य नहीं है। किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन के लागू हो जाने पर निम्न में से किस कृत्यों के अलावा राज्य प्रशासन के सभी कृत्य संघीय नियंत्रण में आ जाते हैं? तो दोस्तों न्यायिक न्यायिक कृत्य संघीय नियंत्रण में आ जाते हैं। संसद द्वारा प्रस्ताव पारित होने पर किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन एक बार में कितने समय के लिए लागू होता है? तो एक बार में दोस्तों छः माह के लिए लागू होता है। किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन किसी परिस्थिति में अधिकतम कितनी अवधि तक लागू की जा सकती है? तो अधिकतम तीन वर्षों तक लागू की जा सकती है। बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर द्वारा राष्ट्रपति शासन की छः माह की अवधि को बढ़ाकर कितना कर दिया गया है? तो यह कर दिया गया है बारह माह। प्रथम बार राष्ट्रपति शासन कब लागू किया गया था? तो यह लागू किया गया था बीस जून उन्नीस सौ इक्यावन को। प्रथम बार राष्ट्रपति शासन किस राज्य में लागू किया गया? तो यह लागू किया गया था पंजाब पेप्सू में। अब तक किस राज्य में सर्वाधिक लंबी अवधि तक राष्ट्रपति शासन लागू रहा है? तो जम्मू और कश्मीर में लागू रहा है। राष्ट्रपति शासन राष्ट्रपति शासन की सर्वाधिक सर्वाधिक बार घोषणा की गई। सर्वाधिक बार घोषणा इंदिरा गांधी के दूसरे का शासनकाल में की गई। अनुच्छेद तीन सौ छप्पन की व्यवस्थाओं का प्रयोग करते समय राष्ट्रपति किन शक्तियों को अपने हाथ में ले सकता है? तो वह ले सकता है कार्यपालिका शक्तियाँ और विधायी शक्तियाँ। ऑप्शन सी राइट होगा। संविधान के किस अनुच्छेद के आधार पर राष्ट्रपति देश में वित्तीय आपात की घोषणा करता है? वित्तीय आपात की घोषणा अनुच्छेद तीन सौ पैंसठ करता आ, करता है के आधार पर करता है। अब तक भारत में कितनी बार वित्तीय आपात की उद्घोषणा राष्ट्रपति द्वारा की गई है? तो अब तक अभी तक नहीं की गई है। निम्नलिखित में से कौन सी ऐसी आपात स्थिति है जिसकी घोषणा अभी तक भारत में नहीं की गई? तो अभी तक वित्तीय आपात की स्थिति की घोषणा नहीं की गई है। वित्तीय आपात स्थिति के दौरान राज्य विधानमंडलों द्वारा पारित सभी वित्तीय विधेयकों को निम्नलिखित में से किसके विचारार्थ आरक्षित रखा जाता है? तो यह राष्ट्रपति के विचारार्थ आरक्षित रखा जाता है। वित्तीय आपात के दौरान राष्ट्रपति राज्य के किस प्रकार के विधेयकों की स्वीकृति के लिए प्रस्तुत किए जाने के लिए बाध्य कर सकता है? तो वित्तीय विधेयक बाध्य कर सकता है। भारत के संविधान के अनुच्छेद 360 के अधीन वित्तीय आपात से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो वित्तीय आपातकाल की उद्घोषणा दो माह की समाप्ति पर प्रवर्तन में नहीं रहेगी यदि उस अवधि की समाप्ति से पहले संसद के दोनों सदनों के संकल्पनों द्वारा उसका अनुमोदन नहीं कर दिया गया। तो केवल पहला ही सही रहेगा दोस्तों, ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। राज्य में आपातकाल के समय राज्य का शासन किसके हाथ में रहता है? तो राज्य का शासन राष्ट्रपति के साथ में रहता है आपातकाल के समय। निम्नांकित में से कौन सी तारीख को भारत के राष्ट्रपति ने अपनी शक्तियों का प्रयोग करते हुए उद्घोषणा द्वारा यह घोषणा की कि गंभीर आपात विद्यमान है, जिसके कारण आंतरिक अशांति से भारत की सुरक्षा को गंभीर खतरा है? तो यह किए थे दोस्तों 26 जून उन्नीस सौ पचहत्तर को। निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद का समर्थन डॉक्टर भीमराव अंबेडकर द्वारा इस तर्क पर किया गया था कि इसका प्रयोग अंतिम उपाय के रूप में किया जाएगा? तो यह किया गया था दोस्तों अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के तहत।
संशोधन से क्वेश्चंस देखते हैं। संविधान के किस भाग एवं अनुच्छेद में संविधान संशोधन प्रक्रिया का उल्लेख है? तो भाग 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 20 और अनुक्रमांक तीन सौ अड़सठ में है। संविधान भारतीय संविधान में संशोधन होता है तो भारतीय संविधान में संशोधन धारा तीन सौ अड़सठ के अनुसार होता है। भारतीय संविधान की कौन सी विशेष व्यवस्था दक्षिण अफ्रीका के संविधान से ली गई है? तो यह ली गई है संविधान संशोधन की व्यवस्था। संविधान संशोधन कितने प्रकार से किया जा सकता है? तो संविधान संशोधन तीन प्रकार से किया जा सकता है। संविधान संशोधन हेतु विधेयक सर्वप्रथम कहाँ प्रस्तुत किया जाता है? तो संसद में प्रस्तुत किया जाता है। संविधान में संशोधन की पहल की जा सकती है तो संसद के किसी एक सदन में की जा सकती है। संविधान के अधिकांश अनुच्छेदों को संशोधित करने के लिए कौन सी प्रक्रिया अपनाई जाती है? तो साधारण बहुमत प्रक्रिया अपनाई जाती है। भारतीय संविधान की अधिकांश भाग संशोधित किया जा सकता है तो अकेले संसद के द्वारा संशोधित किया जा सकता है। क्या राज्य विधानमंडल संविधान संशोधन प्रक्रिया को प्रारंभ कर सकता है? तो नहीं कर सकता है। संविधान में संशोधन नहीं किए जा सकते हैं तो जनमत संग्रह से नहीं किए जा सकते हैं। भारत के संविधान में जिस किस किस वर्ष पहली बार संशोधन किया गया? तो उन्नीस सौ इक्यावन में किया गया। प्रथम संवैधानिक संशोधन अधिनियम कब बना? तो बना था उन्नीस सौ पचपन में। प्रथम संवैधानिक सॉरी बना था दोस्तों उन्नीस सौ इक्यावन में बना था, उन्नीस सौ इक्यावन में बना था। प्रथम संवैधानिक संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन में बना था। प्रथम संवैधानिक संशोधन अधिनियम किससे संबंधित था? तो संबंधित था दोस्तों कुछ राज्यों के कृषि भूमि सुधार से। भूतकालिक प्रभाव से लागू होने वाला अपनी तरह का पहला संविधान संशोधन अधिनियम कौन सा है? तो यह दसवां दसवीं दसवां संविधान संशोधन है। किस संविधान संशोधन द्वारा यह व्यवस्था की गई कि राष्ट्रपति या उपराष्ट्रपति के चुनाव को इस आधार पर चुनौती नहीं दी जा सकती है कि निर्वाचक मंडल अपूर्ण है? तो दस ग्यारहवें संविधान संशोधन के द्वारा यह चुनौती दी जाती है। आ, किस संविधान संशोधन द्वारा यह व्यवस्था की गई कि उपराष्ट्रपति के चुनाव के लिए संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक बुलाना आवश्यक नहीं है? तो ग्यारहवें संविधान संशोधन के द्वारा की गई है। किस संशोधन द्वारा नागालैंड को राज्य का दर्जा प्रदान किया गया था? तो तेरहवें संविधान संशोधन से नागालैंड को राज्य का दर्जा प्रदान किया गया। किस संविधान संशोधन द्वारा पंजाब राज्य को पुनर्गठित करके पंजाब तथा हरियाणा राज्य एवं चंडीगढ़ केंद्र शासित प्रदेश की स्थापना की गई थी? तो अट्ठारहवें संविधान संशोधन के द्वारा की गई थी। संविधान की आठवीं अनुसूची में सिंधी भाषा को किस संवैधानिक संशोधन द्वारा शामिल किया गया था? तो इक्कीसवें संवैधानिक संशोधन के द्वारा किया गया था। ये किस संवैधानिक संशोधन अधिनियम द्वारा मेघालय राज्य की स्थापना की गई? मेघालय राज्य की स्थापना बाईसवें संविधान संशोधन अधिनियम के द्वारा की गई। संसद को मौलिक अधिकारों में संशोधन करने का अधिकार संविधान के किस संशोधन द्वारा दिया गया? तो चौबीसवें संविधान संशोधन के द्वारा दिया गया।
देशी नरेशों के प्रीवर्स प्रीवर प्रिवी पर्सों और विशेषाधिकारों को किस संवैधानिक संशोधन अधिनियम द्वारा समाप्त किया गया? तो छब्बीसवें संविधान संशोधन द्वारा समाप्त किया गया। आ, किस संवैधानिक संशोधन अधिनियम द्वारा लोकसभा सीटों की अधिकतम संख्या 545 निर्धारित की गई? तो यह निर्धारित की गई थी दोस्तों इकतीसवें संवैधानिक संशोधन द्वारा। सिक्किम को भारतीय सह संघ के सह राज्य का दर्जा किस संशोधन द्वारा प्रदान किया गया? पैंतीसवें संशोधन के द्वारा प्रदान किया गया था। सिक्किम को पूर्णतः राज्य का दर्जा किस संशोधन अधिनियम द्वारा दिया गया था? यह दिया गया था दोस्तों छत्तीसवें संविधान संशोधन के द्वारा। किस संविधान संशोधन द्वारा अधिनियम द्वारा राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष एवं सदस्यों की सेवानिवृत्ति की आयु साठ वर्ष से बढ़ाकर बासठ वर्ष कर दी गई? तो इकतालीसवें संविधान संशोधन वर्ष के द्वारा कर दी गई थी। निम्न में से कौन सा संशोधन अधिनियम मिनी संविधान माना जाता है? तो मिनी संविधान बयालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर माना जाता है। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में समाजवादी और धर्मनिरपेक्ष शब्द किस संविधान संशोधन के द्वारा जोड़े गए? तो बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा जोड़े गए। शिक्षा को किस संविधान संशोधन के द्वारा राज्य सूची से समवर्ती सूची में लाया गया? तो यह लाया गया था दोस्तों छत्तीसवें संविधान संशोधन से, छत्तीसवें संविधान संशोधन से लाया गया था। भारतीय संविधान में किस संशोधन द्वारा नागरिकों के मौलिक कर्तव्यों को सम्मिलित किया गया? बयालीसवें संविधान संशोधन से मौलिक कर्तव्यों को सम्मिलित किया गया था। किस संविधान संशोधन द्वारा किन्हीं विशेष परिस्थितियों में नीति निर्देशक सिद्धांतों को मूल अधिकारों के ऊपर अधिक महत्व देने का प्रावधान है? तो बयालीसवें संविधान संशोधन में है। संविधान की प्रस्तावना को निम्नलिखित में से किस संवैधानिक संशोधन के अंतर्गत संशोधित किया गया? तो किया गया था बयालीसवें संविधान संशोधन के अंतर्गत। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में धर्मनिरपेक्ष, समाजवादी तथा राष्ट्र की एकता और अखंडता वाक्यांश किस संशोधन द्वारा समाविष्ट किए गए? तो किए गए बयालीसवें संविधान संशोधन में। बयालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर निम्नलिखित में से किस समिति की रिपोर्ट के आधार तैयार किया गया? यह तैयार किया गया था स्वर्ण सिंह समिति के आधार पर। सब भारतीय संविधान के किस संशोधन द्वारा राष्ट्रपति को कोई मामला मंत्रिपरिषद के द्वारा पुनर्विचार किए जाने के लिए वापस भेजने का अधिकार दिया गया? तो यह दिया गया था बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा। निम्नलिखित में से संविधान के किस संशोधन के द्वारा यह स्पष्ट रूप से बताया गया कि भारत का राष्ट्रपति मंत्रिपरिषद द्वारा दिए गए परामर्श को मानने हेतु बाध्य है? तो यह है दोस्तों बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा। किस संवैधानिक संशोधन अधिनियम ने राज्य के नीति निर्देशक तत्वों को मौलिक अधिकारों की अपेक्षा अधिक प्रभावशाली बनाया है? तो बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा बनाया है। किस संवैधानिक संशोधन अधिनियम द्वारा वन को राज्य सूची से समवर्ती सूची में अंतः स्थापित किया गया? तो यह अंतः स्थापित किया गया बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा। बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर से भारतीय संविधान में एक नया अध्याय जोड़ा गया, तो एक नया अध्याय मौलिक कर्तव्य जोड़ा गया। संविधान के किस संशोधन को भारत का मिनी संविधान कहा जाता है और इसे उन्नीस सौ छिहत्तर राष्ट्रीय आपात के दौरान लाया गया? तो बयालीसवां संविधान संशोधन को कहा जाता है मिनी संविधान भारत का। किस संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा भारत स्वतंत्रता के मौलिक अधिकारों की संख्या को सात से घटाकर छः किया गया? तो यह किया गया था दोस्तों चौवालीसवें संविधान संशोधन में। निम्नलिखित में से किस संवैधानिक संशोधन अधिनियम ने मौलिक अधिकारों की सूची से संपत्ति के अधिकार को हटाया था? तो चौवालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ अठहत्तर में घटाया था। भारतीय न्यायपालिका की शक्ति सर्वाधिक क्षति बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा पहुंचाई गई थी। न्यायपालिका की गरिमा को पुनर्स्थापित करने की दृष्टि से कौन सा संविधान संशोधन अधिनियम पारित किया गया? तो किया गया तिरालीसवां व चौवालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम। राष्ट्रपति मंत्रिपरिषद से उसके द्वारा दी गई सलाह पर पुनर्विचार करने की अपेक्षा कर सकेगा और राष्ट्रपति ऐसे पुनर्विचार के बाद ही बाद दी गई सलाह के अनुसार कार्य करेगा। यह उपबंध निम्नलिखित में से किसके द्वारा भारतीय संविधान में अंतः स्थापित किया गया है? तो यह किया गया है दोस्तों चौवालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा। किस संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा लोकसभा के कार्यकाल को छः वर्ष से घटाकर पाँच वर्ष कर दिया गया? तो चौवालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा किया गया। बयालीसवें संविधान संशोधन संशोधन अधिनियम के अनेक आपत्तिजनक अंशों को रद्द करने के लिए कौन सा संवैधानिक संशोधन अधिनियम पारित किया गया? तो पारित किया गया था चौवालीसवां संविधान संशोधन। किस संविधान संशोधन के माध्यम से राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, लोकसभा अध्यक्ष तथा प्रधानमंत्री के निर्वाचन सर्वोच्च न्यायालय तथा उच्च न्यायालय में चुनौती देने का अधिकार को समाप्त किया गया था? तो यह किया गया था दोस्तों उनतालीसवें संविधान संशोधन में। दल बदल निरोधक कानून की संवैधानिक संविधान संशोधन विधेयक से संबंधित है? तो यह दोस्तों संबंधित है बावनवें संविधान संशोधन से। चलिए दोस्तों पंचायती राज व्यवस्था से क्वेश्चंस देखते हैं। भारतीय संविधान के किस भाग में पंचायती राज से संबंधित प्रावधान है? तो भाग नौ में है। भारतीय संविधान के किस भाग में नगर पालिकाओं से संबंधित प्रावधान है? तो भाग नौ का में है। संविधान के किस भाग में ग्राम पंचायतों की स्थापना की बात कही गई है? तो यह कही गई है भाग चार में। भारतीय संविधान के निम्नलिखित अनुच्छेदों में से कौन सा अनुच्छेद राज्य सरकारों को ग्राम पंचायतों को संगठित करने का निर्देश देता है? तो यह देता है अनुच्छेद चालीस। संविधान की ग्यारहवीं अनुसूची में निम्नलिखित में से क्या सम्मिलित है? तो सम्मिलित है दोस्तों पंचायतों का कार्यक्रम। पंचायती राज्य प्रणाली किस आधार किस पर आधारित है? तो आधारित है सत्ता के विकेंद्रीयकरण पर। पंचायती राज प्रदान करता है तो पंचायती राज प्रदान करता है दोस्तों स्थानीय स्तर पर लोकतांत्रिक प्रशासन। पंचायती राज का प्रधान लक्ष्य है तो पंचायती राज का प्रधान लक्ष्य ग्रामवासियों में शक्ति का विकेंद्रीकरण है। पंचायती राज का मुख्य उद्देश्य है पंचायती राज का मुख्य उद्देश्य जनता को विकास मूलक प्रशासन में भागीदारी योग्य बनाना है। तिहत्तरवां संवैधानिक संशोधन का संबंध किससे है? तो यह है दोस्तों पंचायती राज से। तिहत्तरवां संविधान संशोधन संबंधित है तिहत्तरवां संविधान संशोधन संबंधित है पंचायती राज प्रणाली से। भारत में निम्नलिखित में से किसके अंतर्गत पंचायती राज प्रणाली की व्यवस्था की गई है? तो यह व्यवस्था की गई है दोस्तों नीति निर्देशक सिद्धांत पर।
किस संवैधानिक संशोधन द्वारा पंचायती राज संस्थाओं को संवैधानिक दर्जा प्रदान किया गया? संवैधानिक दर्जा तिहत्तरवें संविधान संशोधन के द्वारा प्रदान किया गया। तिहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा संविधान में कौन सी अनुसूची जोड़ी गई? तो जोड़ी गई थी ग्यारहवीं अनुसूची। भारत के संविधान की ग्यारहवीं अनुसूची में कितने विषय हैं? तो इसमें कुल उनतीस विषय हैं। तिहत्तरवें संविधान संशोधन के अनुसार पंचायती राज संस्थाओं में अध्यक्ष के कम से कम कितने पद महिलाओं के लिए आरक्षित किए गए? तो किए गए एक तिहाई पद किए गए। तिहत्तरवीं संविधान संशोधन के प्रावधानों को समाज के किस वर्ग को सत्ता हस्तांतरण की दृष्टि से ऐतिहासिक कदम माना जाता है? तो माना जाता है महिला वर्ग को। तिहत्तरवें संविधान संशोधन की विशेषता नहीं है, तो विशेषता महिलाओं के लिए दो तिहाई आरक्षण है। तिहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा पंचायती राज संस्थाओं के लिए किस तरह के चुनाव का प्रावधान किया गया? तो प्रत्यक्ष एवं गुप्त मतदान का प्रावधान किया गया। भारत के किसके चुनाव में आरक्षित स्थानों की चक्रानुक्रम से भरे जाने का प्रावधान किया गया? तो यह किया गया पंचायती राज संस्थाओं के चुनाव में। पंचायत के विघटन के उपरांत निम्नलिखित में से कौन सी समय अवधि नए चुनाव कराने हेतु सही है? तो यह सही है छः माह के अंदर ही। पंचायती राज संस्थाओं के निर्वाचन के लिए उत्तरदायी है तो राज्य निर्वाचन आयोग उत्तरदायी है। तिहत्तरवें संविधान संशोधन के अनुसार पंचायती राज संस्था का कार्यकाल कितने वर्ष रखा गया? तो रखा गया दोस्तों पाँच वर्ष का रखा गया पंचायती राज संस्था का कार्यकाल। भारत के पंचायती राज के प्रबल समर्थक थे तो प्रबल समर्थक थे दोस्तों राजीव गांधी। राजीव गांधी प्रबल समर्थक थे। भारत में महिलाओं के लिए स्थान आरक्षित है तो पंचायती राज संस्थाओं में है। तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम किस तिथि से लागू हुआ? लागू हुआ था चौबीस अप्रैल उन्नीस सौ तिरानबे से। भारत में पंचायती राज अधिनियम कब लागू हुआ था? तो भारत में पंचायती राज अधिनियम 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे में लागू हुआ। पंचायत के, के चुनाव कराने हेतु तो निर्णय किसके द्वारा लिया जाता है? यह निर्णय लिया जाता है राज्य सरकार के द्वारा। भारत में पंचायती राज का प्रारंभ किया गया तो पंचायती राज का आरंभ उन्नीस सौ उनसठ में किया गया। पंचायती राज प्रथम प्रवर्तित किया गया तो पंचायती राज प्रथम प्रवर्तित किया गया था दोस्तों राजस्थान में। तो दोस्तों ये थे लूसेंट बुक से भारतीय राजव्यवस्था POLITY से सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। आशा करता हूं दोस्तों वीडियो आप सभी ने पूरी देखी होगी और वीडियो आप सभी को पसंद आई होगी। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करके अपने दोस्तों को जरूर शेयर करिएगा। चैनल पर नए हों तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल दबाना ना भूलिएगा ताकि आगे आने वाली इंपॉर्टेंट वीडियोस आपसे मिस ना हो। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।